Hello students, welcome to Magnet Brains. This is Anamika Singh. कैसे हैं आप सभी? मैं आशा करती हूँ आप सभी बिल्कुल अच्छे होंगे और बहुत ही स्वस्थ होंगे। सो भाई, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ये वाला जो हमारा चैप्टर है क्लास नाइन्थ का पांचवा चैप्टर, जिसका नाम है जीवन की मौलिक इकाई। सो भाई, इसका हर एक पार्ट में बहुत ही डिटेल में पूरा अच्छे से कंप्लीट करवा चुकी हूँ। आप सभी ने लाइव सेशंस में तो इसे अटेंड किया ही होगा, है ना? लेकिन आज की क्लास में आप देख ही चुके होंगे, मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एग्जाम जब बिल्कुल पास में होगा तो अगर हम ये चैप्टर पढ़ना चाहते हैं तो मैम ने पूरा पूरा चैप्टर एक ही वीडियो में आपको एक्सप्लेन किया है। सो, आज की क्लास में मैं लेकर आई हूँ कंप्लीट चैप्टर रिवीजन। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना है। जैसा कि आप जानते हैं कि किसी भी चैप्टर की अगर मैं बात करूं, किसी भी चैप्टर की अगर मैं बात करूं, सो उसका हम क्या देखते हैं, पहले तो हम उसको उसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं, है ना। तो इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन एनसीईआरटी के बेस पे मैं बहुत ही अच्छे से पूरा ऑलरेडी करवा चुकी हूँ। इसी के साथ मैंने इसके साथ करवाए हैं भाई क्या, तो मैंने आपको करवाए हैं पाठ्यगत प्रश्न। कौन से प्रश्न? पाठ्यगत प्रश्न। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना है। और मैं आपको बता दूं कि एक्सप्लेनेशन के साथ, पाठ्यगत प्रश्न के साथ मैं आपके एनसीईआरटी सॉल्यूशंस भी करवा चुकी हूँ। क्या करवा चुकी हूँ? एनसीईआरटी सॉल्यूशंस भी करवा चुकी हूँ। सो एक्सप्लेनेशन हो जाएगा, पाठ्यगत प्रश्न, एनसीईआरटी सॉल्यूशंस है, और मैम ने आपको एमसीक्यूज और इसी के साथ मैम आपको एमआईक्यूज भी करवा चुकी हैं। ये सारी चीजें मैम ने बहुत ही अच्छे से कंप्लीट करवा दी है, कवर करवा दी है। अब बात आती है कि मैम अगर ये इतना कुछ हो चुका है तो क्या हम यही आज पढ़ेंगे? ना जी ना। आज के इस पूरे इतने बड़े वाला जो पार्ट है ना, इसमें हम केवल और केवल डिस्कस करेंगे हमारे पूरे चैप्टर को। अब ये मत कहना कि मैम इतना लंबा समय तक हमें पूरा पढ़ना है। हाँ जी, पूरा पढ़ना है। मैं आपके एनसीईआरटी के हर एक सेक्शन को यहाँ कवर कराने जा रही हूँ। तो क्या बोलते हो, तैयार हो सभी? सो अगर तैयार हो तो भाई वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर देना, और जिन्होंने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है वो लाइक भी कर देना। इसी के साथ एक और इन्फॉर्मेशन कि Magnet Brains Hindi medium channel आप सभी को प्रोवाइड कराता है क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको किसी भी क्लास को देखने के लिए कोई भी पैकेज परचेस करने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। सो इसी अच्छी सी बात से हम स्टार्ट करते हैं हमारे धमाकेदार सेशन को। और सबसे पहले तो मैं आपको बता देती हूँ कि इस चैप्टर में मैं आपको क्या और किस तरीके से पढ़ाने वाली हूँ। सो बात कुछ ऐसी है कि जीवन की मौलिक इकाई के बारे में जानना है, और आपको बहुत ही अच्छे से पता होगा कि जीवन की मौलिक इकाई क्या है भाई, कोशिका ही होती है।
जीवन की मौलिक इकाई क्या होती है? कोशिका होती है। सो, अगर मैं एक कोशिका या एक सेल की बात करूं, देखो कितनी सारी चीजें आपको दिख रही होंगी। आपको माइटोकॉन्ड्रिया दिख रहा है, आपको केंद्रक दिख रहा है, केंद्रक के अंदर केंद्रिका दिख रही है, बहुत सारे पार्ट्स होते हैं। अब हो सकता है कि जब आप पढ़ने गए होंगे तो कुछ चीजें तो आपको अच्छे से क्लियर हो गई होंगी, लेकिन हर चीज क्लियर हुई होगी ऐसा नहीं होगा, और अगर नहीं क्लियर होगी तो अब इस सेशन के बाद हो जाएगी, ठीक है। सो बात ऐसी है, सबसे पहले एक छोटू सा इंट्रोडक्शन दे देती हूँ, आपको बता देती हूँ कि भाई हम क्या-क्या पढ़ने जा रहे हैं। सो बात ऐसी है कि आपके एनसीईआरटी में सबसे पहले डिस्कशन का पॉइंट ही यही है कि सजीव किससे बने होते हैं। सो भाई हम यहाँ पर जानेंगे सजीवों के बारे में कि जितने भी सजीव होते हैं, लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं, या मैं कहूँ सजीव होते हैं, वो एक्चुअली में किससे बने होते हैं? तो भाई कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं। अब हम यहाँ कोशिकाओं शब्द का प्रयोग कर रहे हैं, मैं कोशिका भी तो बोल सकती थी, तो जी हाँ, सजीव में भी अलग-अलग सजीव आते हैं और हर एक जीव, हम ऐसा बोलते हैं हर एक सजीव किससे मिलकर बने? कोशिकाओं से मिलकर बने हैं। पर मैम कुछ जीव ऐसे भी हैं, कुछ सजीव ऐसे भी हैं जो केवल एक सिंगल सेल से मिलकर बने हैं। यस, बिल्कुल सही बोला है। और कुछ ऐसे भी हैं जो बहुत सारी कोशिकाओं से, बहुत सारी सेल से मिलकर बने। हाँ जी, ये भी बिल्कुल सही है। सो, हमने क्या जाना कि सजीव किससे बने हैं, अभी हम केवल सुन रहे हैं, है ना। हम जानेंगे और वहीं हम पढ़ेंगे प्लाज्मा झिल्ली को, वहीं हम पढ़ेंगे कोशिका झिल्ली। आप में से कई सारे लोग कह रहे होंगे कि मैम ये तो गलत लिखा है, तो मेरी बात ध्यान से सुनिए बेटा, हम एनसीईआरटी फॉलो करते हैं और आपकी एनसीईआरटी में ये ऐसा ही लिखा था, बट एक्चुअल में उसे हमें ऐसे लिखना होता है। सो मैम आपको उन वर्ड्स के बारे में भी बताएंगे जो आपके एनसीईआरटी में थोड़ा सा अलग मिलेंगे, है ना, और एक्चुअल में सही क्या है वो भी मैम आपको बीच-बीच में बताते चलेंगी। सो, सबसे पहला डिस्कशन का पॉइंट हमारा यही होगा, सजीव किससे बने होते हैं, है ना। तो मैंने बोला ना कि कुछ एक कोशिका से भी मिलकर बने होते हैं और कुछ बहुत सारी कोशिकाओं से भी मिलकर बने होते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको यूनिसेलुलर मल्टीसेलुलर के बारे में भी पढ़ाऊंगी, यानी कि मैं एक कोशिकीय बहु कोशिकीय जीवों के बारे में भी बताऊंगी कि दोनों में क्या अंतर होता है। भाई अंतर भी तो पता होना चाहिए। सो यस, हम एक कोशिकीय बहुकोशिकीय में अंतर भी जानेंगे। नेक्स्ट आइएगा प्लाज्मा झिल्ली अथवा कोशिका झिल्ली। जी हाँ, फिर हम जानेंगे इसके पहले की भी थोड़ी सी कहानी कि ठीक है मैम, हमें समझ में आ गया कि कुछ जीव जो है वो एक कोशिका से मिलकर बने और कुछ बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं। हाँ जी बिल्कुल, हम कोशिका का आकार देखेंगे, उसका साइज देखेंगे और उससे रिलेटेड जितनी बेसिक चीजें हैं वो जानेंगे। लेकिन मैं आपको बताऊं, मैं इतनी देर से कोशिका कोशिका कर रही हूँ और बुक में भी आप जब पढ़ने गए होंगे, स्कूल में आपके टेस्ट हुआ होगा, अभी आपके एग्जाम्स भी निकले हैं, तो आपने नोटिस किया होगा कि कुछ नाम जो है वो बार बार घूमते फिरते आ रहे हैं। अब वो नाम क्या क्या है? तो आपने नाम सुना होगा, कोशिका झिल्ली होती है, कोशिका भित्ति होती है। सुना है कि नहीं सुना है? कुछ नाम, अरे ये लिखा तो है, कोशिका झिल्ली होती है, कोशिका भित्ति होती है, केंद्रक होता है, केंद्र कोशिका द्रव्य होता है, कोशिका अंगक होता है। मैम ये है क्या सारे के सारे? तो भाई वही तो हम पढ़ेंगे, यही सारी चीजें तो हमें डिस्कस करना है। सो बहुत ध्यान से सुनिएगा, इस चैप्टर में हम कोशिका को अलग-अलग प्रकार से पढ़ने वाले हैं। मैं कोशिका के हर एक भाग को बनाकर भी सिखाऊंगी आपको कि हर एक भाग हम कैसे ड्रॉ कर सकते हैं, हम कैसे बना सकते हैं। सो, हमारा ये डिस्कशन का पॉइंट ही यही होगा। सबसे पहले हम सजीवों के बारे में जानेंगे, हम जानेंगे कोशिकीय बहुकोशिकीय क्या होते हैं, हम जानेंगे प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक क्या होते हैं, शरीर की सबसे छोटी कोशिका कौन सी है, सबसे बड़ी कोशिका कौन सी होती है, सबसे लंबी कोशिका कौन सी होती है, और फिर और फिर मैं आपको हमारे शरीर की कोशिका के स्ट्रक्चर के बारे में बताऊंगी कि भाई ये सब जो इधर उधर तुम्हें तैरते हुए से दिख रहे हैं, ये जो तुम्हें ऐसे तैरते हुए से ये माइटोकॉन्ड्रिया दिख रहा है, ये अंदर के साइड ये ईआर जो फैला हुआ है, भाई ये है क्या, सब हम एक एक करके जानेंगे। ओके ना। सो प्लाज्मा झिल्ली यानी कि प्लाज्मा झिल्ली, कोशिका झिल्ली, या मैं कहूँ कोशिका भित्ति पढ़ेंगे, केंद्रक पढ़ेंगे, कोशिका द्रव्य पढ़ेंगे, ये हम पढ़ेंगे। हम कोशिका अंगक को अलग से पढ़ेंगे, जैसे हम जानेंगे अंतर्द्रव्यीय जालिका। हम क्या पढ़ेंगे? अंतर्द्रव्यीय जालिका, यानी कि अंतःप्रद्रव जालिका हम इसे बोलते हैं। बिल्कुल सही है, ये ऐसे लिखा है ना, ये आपको ऐसे भी मिलेगा। कैसे मिलेगा? तो ये आपको अंतः अंतः प्रद्रव जालिका के नाम से भी मिलेगा, अंतः प्रद्रव जालिका के नाम से भी मिलेगा, ठीक है ना। इंग्लिश में भाई जिसे हम क्या बोलते हैं, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बोलते हैं। इंग्लिश में जिसे हम क्या बोलते हैं, एंडोप्लाज्मिक, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रेटिकुलम बोलते हैं। कोई कंफ्यूजन, कोई डाउट? चलो नेक्स्ट आ जाओ। गोल्जी उपकरण को क्या बोलते हैं? तो इसे हम गोल्जी बॉडी कहते हैं। गोल्जी कॉय, गोल्जी उपकरण, ये अलग-अलग नाम से आपको मिलेगा, बिल्कुल भी टेंशन लेने वाली बात नहीं है। बाकी यहाँ पर भी आप सेल को देख ही रहे होंगे। ये है हमारा लाइसोसोम, इसके बारे में भी हम जानेंगे। ये है माइटोकॉन्ड्रिया, ये क्या है? माइटोकॉन्ड्रिया। अच्छा, इसी के साथ मैं आपको एक चीज और बताने चाह रही हूँ, बहुत ध्यान से सुनना। ये जो माइटोकॉन्ड्रिया है ना बेटा, इसे हिंदी में हम क्या बोलते हैं? तो हिंदी में ये सूत्र कणिका होगा, नाम तो सुना ही होगा, सूत्र कणिका हम इसे बोलते हैं। ये प्लास्टिड लिखा है ना, ये हिंदी में, ये इंग्लिश में ऐसा होता है। और सुनो, ये जो प्लास्टिड लिखा है इसे हम क्या बोलते हैं? तो ये होते हैं लवक। अच्छा, आपने नाम तो सुने ही होंगे भाई। आपके एनसीईआरटी की अगर मैं बात करूं, कुछ चीजें उसमें थोड़ी कम कम दी हैं। जैसे आपकी एनसीईआरटी क्लास नाइन्थ में, नाइन्थ में उनमें प्लास्टिड्स दो ही प्रकार के बताए हैं, बट मैं आपको बता दूं एक्चुअल में जो प्लास्टिड्स होते हैं भाई वो चार प्र-, तीन प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? सो वो तीन प्रकार के होते हैं, वो तीनों मैं आपको पढ़ाऊंगी। अभी मैं केवल नाम बता देती हूँ कि वो नाम क्या क्या है। तो एक होता है अवर्णी लवक। क्या होता है? अवर्णी लवक। एक होता है, एक होता है वर्णी लवक। क्या बात है, एक होता है वर्णी लवक। और बेटा, और बेटा एक होता है हरित लवक। तो हम लवक को भी तीन प्रकार से पढ़ेंगे, रसधानी भी हम पढ़ेंगे। ये सारे हमारे डिस्कशन के पॉइंट होंगे। स्क्रीनशॉट लेते चलना आराम से, सारी चीजें अच्छे से नोट डाउन करते हुए चलना। मैम कई सारे वर्ड्स के नाम आपको इंग्लिश में भी बताएंगी, क्योंकि इंग्लिश में बताने से आपको दोनों ही चीजें याद रहेंगी। केवल हिंदी मीडियम हो तो हिंदी में ही पढ़ना है, ना जीना हमें ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। ऐसे कई लोग हैं जो हिंदी मीडियम होने के बावजूद इंग्लिश में भी पढ़ाई कर लेते हैं, लेकिन बात ऐसी है कि पूरा इंग्लिश में नहीं जाना है, वर्ड्स पता होने चाहिए। पीछे वालों के भी नाम लिख लो, है ना। तो ध्यान से सुनना, हम यहाँ पर इसे सेल मेम्ब्रेन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? तो ये है भाई सेल मेम्ब्रेन, ठीक है ना। कोशिका भित्ति की ही अगर मैं यहाँ बात करूंगी तो बेटा ये होती है सेल वॉल। इसे हम क्या बोलते हैं? तो ये होगा न्यूक्लियस। और सुनो, अगर मैं तुम्हें न्यूक्लियस के बारे में पढ़ाऊंगी ना, तो न्यूक्लियस के से ही हम क्या पढ़ेंगे? तो न्यूक्लियस से ही हम, है ना, न्यूक्लियस से ही हम क्या पढ़ेंगे? न्यूक्लियोलस पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? न्यूक्लियोलस पढ़ेंगे। यानी कि मैं इसी में ही बता देती हूँ, जगह कम है, कि केंद्रक के साथ बेटा मैं तुमको पढ़ाऊंगी केंद्रिका। क्या पढ़ाऊंगी? तो इसी के साथ हम पढ़ेंगे केंद्रक के अंदर पाई जाने वाली केंद्रिका। फिर उसके बाद है कोशिका द्रव्य। हाँ जी बिल्कुल, पूरी कोशिका में एक द्रव्य भरा होता है, उसको कोशिका द्रव्य बोलते हैं। और कोशिका अंगक सेल ऑर्गेनेल्स तो हमें पढ़ना ही है, वो जो सारे कई सारे के नाम यहाँ पर लिखे भी हुए हैं, ठीक है ना।
सो आई थिंक सबको समझ में आ गया होगा क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, किसे क्या बोलते हैं, है ना। अच्छा, इसी के साथ साथ मैं आपको और बताना चाहती हूँ कि और कौन से हमारे डिस्कशन के पॉइंट होंगे। सो मैं यहाँ पे तुम्हें कोशिका के प्रकार भी पढ़ाऊंगी। क्या पढ़ाऊंगी? कोशिका के प्रकार भी पढ़ाऊंगी, यानी कि हम दो चीजों के बारे में जानेंगे। मैम वो दो चीजें कौन कौन सी हैं, तो ध्यान से सुनना। एक होता है भाई प्रोकैरियोटिक, क्या होता है जल्दी बताओ? तो एक होता है प्रोकैरियोटिक और एक होता है यूकैरियोटिक। क्या होता है? यूकैरियोटिक। ये दो प्रकार के ये होते हैं। अब वही मैं अगर आपसे बात करूं प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक की, सो यस, इनमें हम डिफरेंस देखेंगे। जब मैम आपको पढ़ाएंगी तो मैम इन दोनों में आपको अच्छे से डिफरेंस करके पढ़ाएंगी, ठीक है ना। अब लास्ट, अब लास्ट फिर हम स्टार्ट करेंगे अपनी पूरी कहानी। इसी के साथ मैं बता देती हूँ बेटा, कोशिका विभाजन भी तुम्हें इसी में ही पढ़ना है, है ना। जो तुम पढ़ते हो ना कोशिका का विभाजन होता है, हाँ जी बिल्कुल होता है, लेकिन मैम ये कोशिका कितने पार्ट में विभाजित होती है? तो वैसे तो तीन भाग होते हैं इसके। तीन कौन कौन से होते हैं? तो आपने नाम सुना होगा, एक असूत्री विभाजन, समसूत्री विभाजन, अर्धसूत्री विभाजन। लेकिन आपके लिए केवल दो ही तरीके के विभाजन हैं होने हैं, एक तो समसूत्री होगा और एक अर्धसूत्री, असूत्री नहीं है आपके बुक में। और मैं आपको बताऊं, ये विभाजन वाला भी जो कॉन्सेप्ट है ना आपके बुक में बहुत ही कम दिया है, मतलब बहुत ज्यादा नहीं दिया, कम कम दिया है, तो वो हम जानेंगे, ठीक है ना। तो दोनों तरीके के विभाजन भी मैं तुम्हें पढ़ाऊंगी, एक तो समसूत्री विभाजन और एक मैं तुम्हें पढ़ाऊंगी अर्धसूत्री विभाजन। कौन सा विभाजन? अर्धसूत्री विभाजन। चलो भाई, सो आई थिंक बहुत ही अच्छे से आपको इंट्रोडक्शन क्लियर हो गया होगा। अब ये जरूरी नहीं है क्लास नाइन्थ के ही स्टूडेंट्स देखें, कई सारे कॉम्पिटिटिव वाले स्टूडेंट्स भी होते हैं जो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन जिन्हें सेल एनसीईआरटी से पढ़ना है, सो आपके लिए भी ये इंपॉर्टेंट है। क्लास नाइन्थ में अगर आप हैं तो आपके बेसिक के लिए ये, सॉरी क्लास टेंथ में अगर आप हैं तो आपको, आपके लिए भी इंपॉर्टेंट है, नाइन्थ वालों के लिए तो है ही। वहीं अगर आप क्लास इलेवेंथ, ट्वेल्थ या मैं कहूँ आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन भी क्यों ना कर रहे हो, अगर आप सेल पढ़ना चाहते हैं तो भाई सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे सारी चीजें हो जाएंगी बिल्कुल क्लियर। सो अब हम स्टार्ट करते हैं हमारी कहानी को, है ना, और हम बढ़ते हैं फटाफट से आगे। सो बात ये उठती है कि मैम ये सजीव किससे बने होते हैं? हाँ जी बिल्कुल सही पॉइंट है कि सजीव एक्चुअली में बने किससे होते हैं। तो जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जितने भी सजीव होते हैं, वो सब कोशिकाओं से मिलकर ही बने होते हैं। लेकिन कोशिका में भी कौन सी कोशिकाएं होती हैं? तो कुछ एक कोशिका से मिलकर बने होते हैं और कुछ बहुकोशिका से मिलकर बने होते हैं। अब सजीव किससे बने होते हैं? तो मैंने क्या बोला तुमसे कि कोशिका से मिलकर बने होते हैं। बात को थोड़ा सा ध्यान से समझना कि ये किससे मिलकर बने होते हैं, तो ये कोशिका से मिलकर बने हुए होते हैं, है ना। तो हम यहाँ पर कोशिका के बारे में अलग-अलग रूप से जानेंगे, फिर हम कोशिका को एक-एक करके पढ़ेंगे, है ना। तो हमने देखा कि सभी सजीव कोशिका से मिलकर बने होते हैं, लेकिन मैम एक बात है, कुछ ऐसे होते हैं जो एक से और कुछ ऐसे होते हैं जो बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं। सो मैं यहाँ लिख रही हूँ, ध्यान से सुनना, हम लिख रहे हैं एक कोशिकीय, एक कोशिकीय, है ना, यानी कि इंग्लिश में से हम क्या बोल देंगे, तो बेटा ये होगा आपका यूनिसेल्युलर। क्या होगा बेटा? यूनिसेल्युलर। और वहीं अगर मैं तुमसे बोलूं कि दूसरे साइड हम क्या लिख रहे हैं, तो ये होगा बहुकोशिकीय। क्या होगा भाई? तो ये होगा बहुकोशिकीय। अच्छा, बहुकोशिकीय को हम क्या बोल देंगे? सो फिर ये हमारा हो जाएगा मल्टी सेलुलर। क्या होगा बेटा? मल्टी सेलुलर होगा। पॉइंट क्लियर हुआ? चीजें समझ में आई कि नहीं आई? हाँ या ना? भाई इसको ऐसे ही समझना है, यही मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, ठीक है। इसको थोड़ा सा हम अच्छे से कर लेते हैं अरेंज, इसे भी हम थोड़ा सा अच्छे से कर लेते हैं अरेंज। आप भी ऐसे अरेंज कर करके अच्छे से इसे सजा सजा के ही लिख लिख के पढ़ना, ठीक है। चलो भाई, सो मैम ने आपको क्या बताया? तो मैम ने आपको बताया कि बेटा एक कोशिकीय बहुकोशिकीय, सुनते हैं कि ये क्या होते हैं। सो हमने देखा, हमें एक बात पता चली एक कोशिकीय को लेकर भी और बहुकोशिकीय को लेकर भी, है ना। हमें एक बात पता चली एक कोशिकीय को लेकर भी और बहुकोशिकीय को लेकर भी। तो हमने देखा वे सभी जीव, वे सभी जीव, जीव जिनका शरीर, जिनका, जिनका शरीर एक कोशिका से मिलकर बना हो, बहुत ध्यान से सुनना, जिनका शरीर एक कोशिका से मिलकर बना हो, एक कोशिका से मिलकर बना हो, से मिलकर बना हो। बस बस भाई, वही क्या कहलाते हैं? एक कोशिकीय जीव कहलाते हैं। अब प्रश्न उठता है कि मैम इसके एग्जाम्पल्स क्या क्या हैं, उदाहरण क्या क्या है, तो ध्यान से सुनना। इनमें आते हैं अमीबा। क्या क्या आते हैं? तो जैसे आते हैं अमीबा, और क्या है? पैरामीशियम। क्या बात है भाई, अमीबा हो गया, पैरामीशियम हो गया, युगलीना का भी तो नाम सुना होगा। हाँ जी, युगलीना भी इसी में ही आते हैं। सो हमने देखा एक कोशिकीय जीव, भाई वे सारे जीव होते हैं जिनका शरीर केवल और केवल एक सिंगल सेल, केवल एक कोशिका से मिलकर बना हो, बस वही क्या कहलाते हैं? एक कोशिका, एक कोशिकीय यूनिसेलुलर कहलाते हैं, जिसमें अमीबा है, पैरामीशियम है, युगलीना है, ये सारी चीजें आती हैं। और वहीं अगर मैं बात कर दूं किसकी, बहुकोशिकीय की, तो हम क्या देखेंगे? वे सभी जीव, वे सभी जीव, वे सभी जीव जिनका शरीर, जिनका शरीर क्या बोलेंगे हम, बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर, जिनका शरीर बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर, सारी कोशिकाओं से मिलकर, कोशिकाओं से मिलकर बना हो, से मिलकर बना हो, मिलकर बना हो। क्लियर? कोई समस्या, कोई डाउट? चलो भाई, सो आई थिंक आपको एक कोशिकीय बहुकोशिकीय की परिभाषा अच्छे से समझ में आ गई होगी। अच्छा, बहुकोशिकीय के एग्जाम्पल्स क्या क्या आ जाएंगे? जैसे मानव आ जाएगा, है ना, जैसे मनुष्य आ जाए, और जंतु आ जाएंगे, है ना, और क्या आ जाएंगे, पादप आ जाएंगे भाई, प्लांट्स आ जाएंगे। ये सब क्या होते हैं, मल्टीसेलुलर बहुकोशिकीय होते हैं। दैट्स इट। देखो मैंने ये तुम्हें रिटर्न फॉर्मेट में पढ़ाया है, सो मेरी तुमसे एक रिक्वेस्ट है, इसे ऐसे ही पढ़ना है, इसे ऐसे ही लिखना है। जब आप मेरे नोट्स बनाएंगे ना, जैसे जैसे मैं पढ़ा रही हूँ, तो आप नोट्स भी ऐसे ही बनाना, है ना। आप नोट्स भी कैसे बनाना, कुछ इसी ही प्रकार से बनाना जैसे कि मैम ने आपके लिए बनाकर बताए हैं, जैसे कि मैम ने आपके लिए बनाकर बताए हैं। दैट्स इट, ये पूरा आपके सामने है। अब हमें फटाफट से बढ़ना चाहिए आगे। अब मुझे नहीं लगता किसी भी तरीके का कोई डाउट होगा।
है ना। ये लाइन कहाँ से कहाँ चली गई? अच्छा, अगर हम इसे लेकर जाएंगे तो वो ऐसे जा रही थी, कोई बात नहीं, इसको ऐसे ही रहने देते हैं। तो ये चीज का ध्यान रखना, ठीक है। तो जितने भी सजीव होते हैं, अच्छा एक चीज और, सजीव मतलब जो सांस ले रहे हों, जो सर्जन कर रहे हों, जिनके शरीर में प्रजनन भी हो रहा हो, वो सारी क्रियाएं जो एक व्यक्ति को जीवन जीने के लिए जरूरी होती है, तो वही सारे जीव क्या कहलाते हैं? सजीव कहलाते हैं। तो वो प्लांट्स भी करते हैं, एनिमल्स भी करते हैं, बर्ड्स भी करते हैं, जलीय जीव भी करते हैं, सब करते हैं वो सारे। अब मैं ये नहीं बोल सकती ना कि ये स्टाइलस है, ये भी ऐसा करता है, ना जी ना, ये ऐसा नहीं करता है, है ना। क्यों? क्योंकि ये सांस ले रहा है क्या, ये खाना खाता है, ये पानी पीता है, इसके शरीर से उत्सर्जन होता है, ये प्रजनन करता है, कुछ नहीं करता। तो ये सब चीजें कौन करते हैं? हम करते हैं, प्लांट्स करते हैं, वही मैं बोलूं जलीय जीव करते हैं, छोटे छोटे जीव करते हैं, कीट करते हैं, सब करते हैं, समझ रहे हो ना। तो वो होते हैं सारे सजीव। अब बात आती है कि सजीव किसके बने होते हैं। डाउट क्लियर हो गया कि यस मैम समझ में आ गया, कोशिका से बने होते हैं। और मैम कोशिका भी एक नहीं होती है, ये एक के साथ साथ बहुकोशिकीय यानी मल्टी सेलुलर भी होते हैं। अब सुनो कि मैम ऐसे कौन से साइंटिस्ट थे जिन्होंने सबसे पहले हमें कोशिका के बारे में ही बताया। ये चीजें भी तो आपके माइंड में चल ही रही होंगी, तो बस तैयार हो जाओ उन साइंटिस्ट के बारे में पढ़ने के लिए। सो सूक्ष्मदर्शी की खोज से पूर्व कोशिका को देखना आरंभ, कोशिका को देखना कैसा था? असंभव था। फर्स्ट ऑफ ऑल कोशिका इतनी छोटी होती है, इतनी छोटी होती है कि इसे हम हमारी अनएडेड आईज से या मैं कहूँ इसे हम हमारी नग्न आंखों से नहीं देख सकते हैं। मैं आपसे बोलूं कि अरे मेरे हाथ में ना एक छोटी सी चोट लगी है, हाथ कट गया, और फिर मैं आपसे बोल सकती हूँ कि मुझे लग रहा है मेरी ये वाली कोशिका निकल रही है। ना जी ना, ये हम नहीं बोल सकते हैं। वो इतनी छोटी होती है कि उसे हम हमारी नग्न आंखों से नहीं देख सकते। कोशिका को देखने के लिए किसकी जरूरत पड़ती है? सो इसके लिए जरूरत पड़ती है सूक्ष्मदर्शी की, माइक्रोस्कोप की। किसकी जरूरत पड़ती है? सूक्ष्मदर्शी की, माइक्रोस्कोप की, ठीक है ना। फिर अब बात आती है कि मैम कौन थे वो पहले व्यक्ति जिन्होंने हमें कोशिका के ही बारे में बताया था, और मैम उन्होंने आके हमें सब बता दिया था क्या कि हमारी पूरी शरीर बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बनी होती है। उन्होंने पूरी जानकारी इकट्ठा दे दी थी क्या हमारी कोशिकाओं के बारे में? तो नहीं, ऐसा नहीं हुआ था, क्योंकि समय बहुत पहला पहले का था भाई। सोलह सौ पैंसठ हम तो पैदा भी नहीं हुए थे, ना हम हुए थे, ना हमारे पेरेंट्स हुए थे, ना उनके पेरेंट्स हुए थे। क्योंकि अगर हम हमारी बात करें तो हम तो अभी ये टू थाउजेंड वाले हैं ना, और भाई मैं तो टू थाउजेंड वाली नहीं हूँ, तो मैं तो बिल्कुल वो नाइनटीन में एंड वाली हूँ। तो बस बात इतनी सी है बेटा कि अगर हम सूक्ष्मदर्शी की सहायता से आ, बात कर रहे हैं कोशिका को खोजने की, उसको देखने की, तो हम उसे नहीं देख सकते थे। कुछ साइंटिस्ट थे जिन्होंने इसके बारे में हमें बताया था। और एक चीज और, एक ही साइंटिस्ट ने पूरी खबर नहीं दी थी, अलग अलग साइंटिस्ट अलग अलग इंफॉर्मेशन देकर गए थे। सो बात कुछ ऐसी है, सुनते चलना है ना, सुनोगे क्या? तो बात कुछ ऐसी है कि एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था रॉबर्ट हुक। क्या नाम था? तो भाई एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था रॉबर्ट हुक। समय था सोलह सौ पैंसठ। सबसे पहले जब भी तुम कोशिका पढ़ने जाओगे तो तुम्हें यही एक साइंटिस्ट मिलेंगे जिनका नाम क्या था, रॉबर्ट हुक था। और सोलह सौ पैंसठ के समय में इन्होंने सरल सूक्ष्मदर्शी सिंपल माइक्रोस्कोप स्कोप के द्वारा ही क्या किया था, कॉर्क। मैम ये कॉर्क क्या होता है? तो एक पदार्थ है जो वृक्ष की छाल से प्राप्त होता है। सो रॉबर्ट हुक जी ने सोलह सौ पैंसठ में सबसे पहले एक कॉर्क में, यानी कि कॉर्क के टुकड़े में मधुमक्खी के छत्ते जैसी संरचना देखी, जो कि कैसी थी, मृत कोशिकाएं थी, जो कि मृत कोशिकाएं थी। इस चीज का ध्यान रखना। और किसी जेल की कोठरियों के समान से समानता होने के आधार पर इनको नाम दे दिया था कैसा, सेलुला। अभी मैं लिख के पढ़ा रही हूँ, घबराना नहीं। तथा बाद में तथा बाद में यही नाम बदलकर क्या हो गया, कोशिका यानी कि सेल। अब सुनो, तुम्हें लग रहा होगा कि मैम क्या लिखा था ये, कुछ भी समझ में नहीं आया, मधुमक्खी का छत्ता जाला सब आ गया यहाँ। तो तो बात कुछ ऐसी है, हम बिल्कुल सिस्टमेटिक अरेंज करके लिखते हैं। और हम अरेंज करके कैसे लिखेंगे, तो हमने देखा भाई एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था, क्या नाम था, तो जिनका नाम था रॉबर्ट हुक। क्या नाम था? रॉबर्ट हुक। हाँ जी, बिल्कुल सही सुना है आप सभी ने। तो हमने देखा कि एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था रॉबर्ट हुक। भाई क्या किया इन्होंने, तो बस यही तो थे वो पहले व्यक्ति जिन्होंने डिस्कवर किया, जिन्होंने क्या किया, डिस्कवर किया, यानी कि जिन्होंने सबसे पहले क्या कर दी भाई, खोज ही कर डाली। लो भाई, इन्होंने क्या कर दी, खोज ही कर डाली। लेकिन किस चीज की खोज करी है, तो इन्होंने खोज करी है फर्स्ट डेड सेल की। किसकी करी है, तो इन्होंने खोज करी भाई फर्स्ट डेड सेल। मैम इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, तो बेटा यही तो है पहली मृत कोशिका, पहली मृत कोशिका। पॉइंट समझ में आ रहा है? तो यस, इन्होंने पहली मृत कोशिका की खोज करी थी जिनका नाम था रॉबर्ट हुक। लेकिन मैम किस ईयर में की थी, तो बेटा सोलह सौ में की थी। ईयर क्या था? सोलह था। अब बात आती है कि मैम इन्होंने फर्स्ट डेड सेल को देखा किसमें था, तो सुनते चलना, इन्होंने फर्स्ट सेल को देखा था किसमें, तो वो देखा था कॉर्क में। किसमें देखा था? कॉर्क में। तो थोड़ी देर पहले ही तो मैम ने बताया आपको कि भाई ये कॉर्क क्या होता है, बताया था कि नहीं बताया था? अब भी बताया मैम ने आपको कि ये कॉर्क क्या होता है। अब और सुनो, तो हमने देखा रॉबर्ट हुक नाम के एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने सबसे पहले सेल को डिस्कवर किया, लेकिन मैम कौन सी? तो फर्स्ट डेड सेल को, ईयर था सोलह सौ पैंसठ। अब बात आती है कि हमने अभी पढ़ा कि इसका जो स्ट्रक्चर था वो कैसा दिखा था भाई, मधुमक्खी के छत्ते जैसा स्ट्रक्चर दिखा था। हाँ जी, कुछ इस प्रकार का स्ट्रक्चर हमें देखने को मिला था, कुछ ये स्ट्रक्चर जो है हमें देखने को मिला था। अब बात आती है, इसी को ही नाम दे दिया था, और वो नाम क्या दे दिया था? सो नाम दिया था सेल्यूला। क्या नाम दिया था? तो वहीं से ही नाम दिया था सेल्यूला, और सेल्यूला से ही वर्ड क्या निकला था? तो यहीं से ही एक वर्ड निकला था जिसे हम क्या बोलते हैं? सेल, यानी कि कोशिका। तो ये कहानी याद रहेगी ना सबको, हाँ या ना? चलो भाई, सो मैम ने आपको पूरा कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर कर दिया है। फटाफट से ले लो इसका स्क्रीनशॉट, फिर हम आगे बढ़ते हैं। चलिए, तो आई थिंक स्क्रीनशॉट सबने ले लिया होगा। रॉबर्ट हुक की पूरी कहानी भी आपको पूरी पिक्चर क्लियर हो गई होगी कि हाँ जी मैम हमें समझ में आ गया कि सबसे पहले रॉबर्ट हुक जी आए, उन्होंने बोला सेल जैसा तो कुछ है, कॉर्क में देखा है ना, और हमें बताया उन्होंने कि इसे सेलुला नाम दिया था, फिर वहां से नाम दे दिया सेल। ठीक है, तो चलो अब हमें बढ़ना चाहिए आगे, क्योंकि पहला कॉन्सेप्ट आप सभी का अच्छे से होता है यहाँ पर क्लियर। चलिए, और ये थे रॉबर्ट हुक जी, इनका फेस भी याद कर लेना है ना। वैसे तो तुम ये कभी टकराएंगे नहीं, लेकिन बुक्स वगैरह में तुम्हें इनका नाम, ऐसे कुछ इमेजेस शायद मिल सकती हैं, है ना। वैसे एनसीईआरटी में इसकी इमेज शायद दी है, बाकी तुम्हें तो पता है कि मैम तो यूज करेंगी सबकी इमेज ताकि आप वो हमें दिमाग में बैठा सकें। सो नेक्स्ट आते हैं अगली कहानी की तरफ, जो कि है कोशिका की मूल विशेषताएं। अच्छा एक बात बताओ कि हमने जब देखा कि कोशिका, चलो कोशिका कुछ तो है, तो उसकी कुछ विशेषताएं भी तो होती होंगी हमारे शरीर में। जैसे मैंने तुमसे बोला कि हमारा पूरा शरीर, मैं तो बोल रही हूँ सजीवों का शरीर किससे मिलकर बना होता है? कोशिकाओं से मिलकर बना होता है, एक से या बहुत सारी से। तो ये तो हमें शुरू में नहीं पता था, ये हमें अभी अभी मैं पढ़ा रही हूँ तो मैं आपको बता रही हूँ कि बेटा बहुत सारी कोशिकाओं से, लेकिन ये शुरू में ना पता था। इसके लिए भी साइंटिस्ट आए, उन्होंने हमें पूरी जानकारी दी। अब सुनो कोशिका की मूल विशेषताएं पढ़ने के पहले मैं तुम्हें एक प्रॉपर सीक्वेंस बताती हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर तुम्हें ये कॉन्सेप्ट बताया था, एक और कॉन्सेप्ट यहाँ पर हम जानते हैं।
है ना। सो, बात कुछ ऐसी है कि सजीव सजीव को सभी सजीव कोशिका से मिलकर बने होते हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं जो कोशिका है वो हमारे शरीर की सबसे छोटी कार्यात्मक और संरचनात्मक इकाई है, यानी फंक्शनल और स्ट्रक्चरल यूनिट है। तो हमने क्या देखा कि हमारे शरीर की सबसे छोटी इकाई ही क्या है भाई, तो हमारे शरीर की सबसे छोटी इकाई ही है कोशिका। और हमने देखा कि ये क्या है, यहाँ पर सुनते चलना बहुत ध्यान से और इसे ऐसे ही बनाना जैसे कि मैम बना रही हैं। तो हमने देखा ये एक्चुअली में एक कोशिका ना है, बल्कि ये क्या है, ग्रुप ऑफ सेल्स, यानी कि कोशिकाओं का समूह। बल्कि ये क्या है, कोशिकाओं का समूह है। वेरी गुड। लेकिन मैम आपने हमें ये कोशिकाओं का समूह अचानक से क्यों बता दिया? तो उसके लिए थोड़ा सा रुको, थोड़ा जगह बना लूं। हाँ अब सही है। तो हमने क्या देखा, कोशिकाओं का ये क्या है भाई, समूह है, है ना। ये क्या है, कोशिकाओं का समूह। अब होता ये है कि ये जो बहुत सारे कोशिकाओं के समूह है ना, ये आपस में मिलकर क्या बनाते हैं, तो ये बनाते हैं भाई टिश्यू। क्या बनाते हैं, तो ये बनाते हैं टिश्यू। एक टिश्यू बनाते हैं क्या, एक ऊतक बनाते हैं क्या? ना जी ना। यहाँ पर भी क्या होगा, मिलेंगे बहुत सारे टिश्यू यानी कि ऊतक। तो मैं ऐसा क्या बोलूंगी फिर, लो जी यहाँ पर है ऊतकों का समूह, ग्रुप ऑफ टिश्यूज। और ग्रुप ऑफ टिश्यूज मिलकर बेटा क्या बना रहे हैं, तो फिर ये मिलकर बनाते हैं हमारे बॉडी का एक एक ऑर्गन यानी कि अंग। हमारे शरीर का एक एक ऑर्गन यानी कि अंग। और जब हमारे शरीर का एक एक ऑर्गन बन जाएगा फिर क्या बनेगा, फिर बनता है अंग तंत्र, है ना। फिर क्या बनता है, तो वो बनता है फिर अंग तंत्र। और जब बन जाएगा यहाँ पर इस तरीके से अंग तंत्र, लो भाई इसे भी अरेंज कर लिया। और जब इतनी कहानी हो जाएगी ना भाई, फिर तैयार क्या हो जाएगी हमारी पूरी बॉडी यानी कि शरीर। हमारी पूरी बॉडी यानी कि शरीर। कोई समस्या, कोई डाउट? तो हमने देखा कि अच्छा ऐसा कोई सीक्वेंस चलता है, हाँ जी बिल्कुल चलता है। और ये भी ध्यान रख लेना कि ये कोशिका है क्या, ये कोशिका की है, अगर मैं इसको निकाल दूं, इस कोशिका को ही यहाँ से निकाल दूं तो हमारे शरीर की सबसे छोटी इकाई है, शरीर की सबसे छोटी इकाई।
शरीर की सबसे छोटी इकाई। एक बात याद रखना, इससे छोटा कुछ नहीं, सबसे छोटा क्या है? कोशिका, और कोशिका से छोटा तो कुछ भी नहीं मिलने वाला है, ठीक है ना। सो पहले नंबर पर कोशिका, फिर कोशिकाओं के बाद बहुत सारे ऊतक। सो ऊतक हमारे शरीर की दूसरी सबसे छोटी इकाई है। फिर शरीर का एक एक अंग बनेगा, जैसे हमारे लीवर बन गया, जैसे हमारी किडनी बन गई, जैसे हमारे लंग्स बन गए। और जब एक एक अंग बन जाएगा ना भाई, तो फिर बनेगा अंग तंत्र यानी ऑर्गन सिस्टम। जैसे तुम्हारे लंग्स बने, फेफड़े बने, तो बनेगा श्वसन तंत्र। जैसे तुम्हारा हृदय यानी हार्ट बना तो फिर क्या बनेगा? रक्त परिसंचरण तंत्र। जैसे किडनी बनी तो क्या बनेगा? उत्सर्जन तंत्र। ऐसे करके अंग तंत्र बनेंगे। और जब शरीर के पूरे तंत्र तैयार होंगे तो जाहिर सी बात है क्या तैयार हो जाएगी तुम्हारी पूरी शरीर, फिर तैयार होगी तुम्हारी पूरी बॉडी यानी कि शरीर। तो समझ रहे हो कि कोशिकाओं का होना कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, थोड़ा भी नहीं बल्कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है ना। चलो अब बात आती है कि मैम कोशिका की मूल विशेषताएं क्या-क्या होती हैं। तो इसकी विशेषताओं के बारे में जानना भी अति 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 आवश्यक होता है। जैसे सबसे पहला पॉइंट, इनमें स्वतंत्र रूप से गुणन करने की क्षमता होती है। हाँ जी बिल्कुल सही कि इनमें स्वतंत्र रूप से गुणन करने की क्षमता होती है, है ना। इसी के साथ साथ इनमें आनुवांशिक सूचनाएं निहित होती हैं। आनुवांशिक सूचनाएं कहाँ से आएंगी भाई? डीएनए के माध्यम से। क्योंकि अगर मैं तुमसे बोलूं कि बेटा हमारे शरीर की जो कोशिका है कुछ ऐसी है जिसमें होता है केंद्रक, केंद्रक के अंदर क्या होती है? केंद्रिका होती है। क्या होती है? केंद्रिका होती है। तो यही मैं आपसे बता दूं इस केंद्रक के बारे में, तो इस केंद्रक के अंदर क्या होता है? डीएनए होता है। क्या होता है? डीएनए होता है, ठीक है ना। तो वही आनुवांशिक सूचनाओं को एक कोशिका से दूसरे कोशिका में पहुंचाता है। ये स्वतः जीवन हेतु सभी आवश्यक प्रक्रियाओं को पूर्ण कर सकती हैं और ये समान रासायनिक संगठन तथा उपापचय क्रियाएं दर्शाने में भी सहायता करती हैं, दर्शाती हैं। क्लियर? चलो फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम आगे बढ़ते हैं। चलिए भाई, सो आई थिंक आप सभी ने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब हमें चलना चाहिए फटाफट से आगे। तो हम इसके बाद बढ़ते हैं आगे। कोशिका की मूल विशेषताएं तो हम पढ़ चुके हैं। अब बात आती है साइंटिस्ट के बारे में पढ़ने की। सो, हमने कई सारे बेसिक कॉन्सेप्ट्स तो अपने यहाँ पर क्लियर कर दिए हैं। अब क्वेश्चन ये उठता है कि मैम ठीक है, आपने हमें कोशिका के बारे में बता दिया कि एक साइंटिस्ट थे रॉबर्ट हुक नाम के, जिन्होंने हमें फर्स्ट डेड सेल के बारे में, पहली मृत कोशिका के बारे में बताया था।
लेकिन क्या आप हमें ये बता सकते हैं कि फर्स्ट लिविंग सेल के बारे में किसने बताया था, यानी कि पहली जीवित कोशिका के बारे में किसने बताया था? सो, बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, वैज्ञानिक से संबंधित प्रमुख खोजें। अब मैंने ना आपके लिए काम जो है वो ज़रूरत से ज़्यादा आसान कर दिया है, मैंने इसे एक प्रॉपर सीक्वेंस में ही अरेंज कर दिया है। आपके एनसीईआरटी में ऐसा कुछ भी इतना प्रॉपर तरीके से अरेंज्ड नहीं है, बट मैंने इसलिए किया है ताकि आप सीक्वेंस में ईयर के साथ विथ नेम और उनकी पूरी डिटेल्स जो है वो साथ में देख सको। सो, यही एक रीजन था कि इसे इस तरीके से पढ़ाना है। जब आप अपने नोट्स में नोट डाउन करोगे ना तो आप भी ऐसे ही नोट डाउन करना। एक साइड हम लिखेंगे सभी वैज्ञानिकों के नाम, फिर हम लिखेंगे वर्ष यानी कि ईयर, और फिर हम लिखेंगे कार्य यानी कि वर्क। यानी अब हम एक एक साइंटिस्ट के बारे में जानेंगे कि इन्होंने किस साल में आकर किस चीज को डिस्कवर किया, उसकी खोज करी। तो आई थिंक अब हमें फटाफट से आगे बढ़ना चाहिए, तो बहुत ही ध्यान से देखिएगा। सबसे पहला नाम आपको रॉबर्ट हुक ही दिख रहा होगा। जी हाँ, बिल्कुल सही देख पा रहे हैं आप। रॉबर्ट हुक ही पहले ऐसे साइंटिस्ट रहे थे जिन्होंने कोशिका जैसा कुछ होता है इसके बारे में बताया था। रॉबर्ट हुक ही पहले ऐसे साइंटिस्ट थे जिन्होंने सबसे पहले हमें बताया था कि हाँ कोशिका जैसा कुछ होता है। अब इन्होंने हमें बताया था सर्वप्रथम एक सरल सूक्ष्मदर्शी द्वारा कॉर्क के टुकड़े में मृत कोशिका की खोज करी। सो बात ऐसी है कि थोड़ी देर पहले ही मैंने आपसे अभी डिस्कस किया कि भाई इन्होंने कॉर्क में अपने ही द्वारा बनाए गए सूक्ष्मदर्शी की सहायता से, माइक्रोस्कोप की हेल्प से हेल्प से ही किसके बारे में बताया था, पहली मृत कोशिका के बारे में बताया था। बस इस चीज का ध्यान रखना कि इन्होंने फर्स्ट डेड सेल के बारे में यहाँ पर बताया था। कौन सी सेल? तो इन्होंने फर्स्ट डेड सेल के बारे में बताया था। फिर आते हैं एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक। आपको ये कभी ल्यूवेनहॉक के नाम से मिल जाएंगे, तो कभी आप पूरा नाम अगर जानना चाहो तो इनका पूरा नाम एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक है। अगर हमें ये पता चला कि अच्छा मधुमक्खी के जाले के समान या छत्ते के समान अगर मैं देखूं ऐसा कोई स्ट्रक्चर कोशिका का पहले हमें बताया था रॉबर्ट हुक जी ने, तो उन्होंने तो डेड सेल के बारे में बता दिया था। फिर एक साइंटिस्ट आए थे और कब आए थे, 1674 में आए थे। भाई ईयर क्या था, तो ईयर था 1674 और 1674 ईस्वी में, 1674 ईस्वी में इन्होंने बताया कि जो सेल होती है, हाँ होती तो है लेकिन वो डेड नहीं होती है, बल्कि वो कैसी होती है, सजीव होती है, लिविंग होती है। तो रॉबर्ट हुक जी आए, उन्होंने कहा सेल डेड होती है। फिर ल्यूवेनहॉक जी आए, उन्होंने कहा ना जी ना, ये तो लिविंग होती है, ये तो सजीव होती है। तो ध्यान से सुनना, अपने उन्नत सूक्ष्मदर्शी द्वारा इन्होंने किस में, तो तालाब के जल में स्वतंत्र रूप से जीवित कोशिकाओं, वो भी किस में देखा था, जीवाणुओं में पता किया था कि हाँ कोशिकाएं तो होती हैं लेकिन वो कैसी होती हैं? जीवित होती हैं। क्या ये बात समझ में आई? हाँ या ना? तो I think आपको दोनों चीजें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी जो मैम ने आपको प्रॉपर अरेंज करके बताई है कि भाई सुनो सुनो, कोशिका के बारे में सुनो। First dead cell Robert Hooke का नाम लेंगे, फर्स्ट लिविंग सेल यानी कि पहली जीवित कोशिका के नाम में नाम किसका लेंगे? एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक। अब बात ये उठती है कि मैम ये साइंटिस्ट का यही काम रहता था क्या, इन्होंने तो इतनी सारी डिस्कवरीज कर ली, अब हमें परेशान होना पड़ता है। जैसे कई बार आप बोलते हो ना फिजिक्स पढ़ाते टाइम, क्यों न्यूटन जी के सर पर सेब गिरा था, अगर मेरे सर पे गिरता तो मैं तो उसको सेब को उठाता और खा लेता। तभी तो अंतर है कि हम साइंटिस्ट नहीं हैं और वो साइंटिस्ट हैं जिन्होंने हमें एक्चुअल में फिजिक्स के बारे में इतना बताया। तो वही यहाँ पर भी अप्लाई होता है, यहाँ पर भी लागू होता है। एक बात बताओ, अगर साइंटिस्ट नहीं होते तो तुम्हें तुम्हारे शरीर के अंगों के बारे में जो इतनी सारी इंफॉर्मेशन होती है ना, वो भी नहीं मिल पाती। तुम्हें नहीं पता चल पाता कि तुम्हारा पूरा शरीर कोशिकाओं से मिलकर बना है, एक नहीं बल्कि बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बना है। इनमें ऊतक भी होते हैं, शरीर का एक एक अंग भी होता है। ये कैसे पता चलता? तो हमारे साइंटिस्ट ही थे जिन्होंने इन सब की संपूर्ण जानकारी, पूरी जानकारी हमें प्रोवाइड की थी, हमें प्रदान की थी। क्लियर? तो ये कभी मत सोचा करो कि मैम ये तो चले गए लेकिन हमें इनके वजह से इतना पढ़ना पड़ रहा है। भाई बहुत अच्छी बात है कि ये आए और इन्होंने हमें इतनी सारी चीजों की जानकारी दी। किसी भी सब्जेक्ट को बेटा प्यार से पढ़ोगे ना तो आपको पढ़ने में खुद से मजा आएगा। अगर आप उसे बहुत प्रेशर करके पढ़ोगे कि अरे यार बस मुझे ये कैसे भी करके ना इस चैप्टर को बस कंप्लीट करना है, तो फिर वो आपके दिमाग में जबरदस्ती वाला बैठेगा, जिसके कारण हो सकता है कि आप कुछ दिन में उसे भूल ही जाओ। तो हर एक सब्जेक्ट को, चाहे वो इंग्लिश हो, चाहे वो हिंदी हो, चाहे वो मैथ्स हो, चाहे वो साइंस हो, एक्स वाई जेड कोई भी सब्जेक्ट क्यों ना हो, सबको इंटरेस्ट के साथ ही पढ़ना है। ठीक है, चलो अब आते हैं आगे। नेक्स्ट है रॉबर्ट ब्राउन। अब आते हैं भाई इन्होंने ऐसा क्या किया था, तो ध्यान से सुनना। समय था 1831, 1831 में इन्होंने कोशिका में केंद्रक का पता लगाया। मैम ये केंद्रक क्या होता है, तो मेरी बात ध्यान से सुने। अभी इस चैप्टर की ही मैं इंडिविजुअली बात करूं तो इसमें बहुत कुछ पढ़ने लायक है, मतलब बहुत बहुत कुछ पढ़ने लायक है। तो अभी हमने कोशिका में केंद्रक के बारे में डायग्राम से नहीं देखा है, मैं आपको पूरा डायग्राम प्रॉपर बनाकर बताऊंगी कि भाई इस चैप्टर में हमें कौन जो जो चीजें हम पढ़ रहे हैं वो एक्चुअल में दिखाई कैसी देती हैं और किन लोकेशन पर ये होती हैं। तो ध्यान से सुनो, बहुत ही ध्यान से सुनना। कोशिका में केंद्रक का पता लगाया। अब ये केंद्रक कहाँ होते हैं, तो ध्यान से देखो। अगर हमारे शरीर की कोशिका की मैं बात करूँ ना, ये कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होता है, है ना। और वहीं प्लांट्स की मैं बात करूं तो उनमें कुछ ये ऐसे दिखाई देते हैं, उनमें कुछ ये ऐसे दिखाई देते हैं।
कुछ इस प्रकार से दिखाई देते हैं। कोई समस्या, कोई डाउट? चलो चलो आई थिंक सबको ये कॉन्सेप्ट, ये कहानी अच्छे से क्लियर हो रही होगी, है ना। तो हमने क्या देखा, मैम ने बताया है कि भाई इसी के अंदर क्या पाया जाता है, केंद्रक। तो ध्यान से देखो, ये है आपका केंद्रक। और सुन लो, इसी केंद्रक के अंदर ही तुमको क्या मिलेगी, केंद्रिका मिलेगी। इसी केंद्रक के अंदर क्या मिलती है, केंद्रिका मिलती है। तो मैम ने आपको किसके बारे में बताया है, केंद्रक के बारे में बताया है कि ये हो जाएगा आपका न्यूक्लियस, यानी कि केंद्रक, जिसे कोशिका का मस्तिष्क भी कहते हैं। क्या कहते हैं, कोशिका का मस्तिष्क भी कहते हैं। लेकिन मैम इसे कोशिका का मस्तिष्क ही क्यों कहा जाता है? तो ये हमारे पूरे कोशिकांग को, कोशिकांग के सभी कार्यों को नियंत्रित करने का काम करता है, उसे कंट्रोल करता है। जैसे एक बात बताओ, हमारी पूरी बॉडी में कई सारी चीजों को कंट्रोल किसने करके रखा है, हमारे मस्तिष्क ने, यानी कि हमारे ब्रेन ने। तो जैसे हमारे शरीर के सभी अंगों को या जो भी हम कार्य करते हैं उसको मस्तिष्क ने कंट्रोल करके रखा है, तो वैसे ही इस केंद्रक ने भी सभी कोशिकांग के कार्यों को नियंत्रित करने का ये काम करता है, इसलिए हम इसे कोशिका का मस्तिष्क, मस्तिष्क भी कहते हैं, ठीक है ना। तो मैम ने आपको तीन चीजें बताई। सबसे पहले रॉबर्ट हुक ने बताया, रॉबर्ट हुक के, आ, के फर्स्ट डेड हो गए, बट फर्स्ट डेड सेल हो गई। फिर एंटोनी वॉन लीवेनहॉक की हमने फर्स्ट लिविंग सेल सजीव कोशिका देखी। रॉबर्ट ब्राउन ने बोला कि अरे इनमें ना केंद्रक भी पाया जाता है। क्या बात है यार, एक एक साइंटिस्ट आते जा रहे हैं और कितनी सारी इंफॉर्मेशन दे रहे हैं। फिर आए श्लाइडेन तथा श्वान। भाई बहुत ज्यादा चर्चा तो चल ही रही थी, तो ये कैसे पीछे हट सकते थे? तो इन्होंने भी अपनी एक थ्योरी ही दे दी। इन्होंने दे दिया सेल थ्योरी को, इन्होंने दे दिया कोशिका सिद्धांत को। तो इन्होंने कोशिका सिद्धांत के विषय में बताया कि इस सिद्धांत के अनुसार सभी पादप जंतु कोशिकाओं से बने होते हैं। सभी पादप तथा जंतु किससे बने होते हैं? कोशिकाओं से बने होते हैं। तो ये दोनों साइंटिस्ट ही एक ऐसे साइंटिस्ट रहे थे जिन्होंने बताया कि भाई चाहे तुम किसी प्लांट के बारे में बात कर लो, है ना, चाहे तुम बात कर लो एनिमल के बारे में, ये दोनों ही किससे मिलकर बने होते हैं? कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं और वे जीवन की मूलभूत इकाई है। लेकिन एक समस्या है, ये कई सारी चीजों का समाधान नहीं कर सके थे कि ये कोशिका का जो विभाजन होता है या कोशिका से दूसरी कोशिका का बनना या पहले से बनी हुई कोशिका से ही कोशिका बनती है, मतलब ऐसे कई सारे कंफ्यूजिंग पॉइंट है जिस पर ये बात नहीं कर पाए थे या उसके बारे में ठीक से टिप्पणी नहीं कर पाए थे। लेकिन यस, इन्होंने कई सारे कॉन्सेप्ट को तो क्लियर किया था, कुछ जगह पर इनसे चीज़ें नहीं हो पाई थी, उनमें ये फेल हो गए थे, सक्सेसफुल नहीं हो पाए थे, तो इन्हीं की थ्योरी को कंप्लीट किया था। एक मॉडर्न सेल थ्योरी आई थी। ये तो कोशिका सिद्धांत था, ये क्या था? तो ये था कोशिका सिद्धांत। सुनते चलना है ना।
ये था कोशिका सिद्धांत जो किसने दिया था? श्लाइडेन तथा श्वान ने दिया था। लेकिन इसी कोशिका सिद्धांत को आधुनिक रूप किसने दिया? तो फिर वो दिया था रुडोल्फ विर्चो जी ने, जो अभी आपको आगे मिलेंगे। क्लियर? तो फटाफट से इसे देख लो, मैं थोड़ा सा साइड खड़ी हूँ, इसका स्क्रीनशॉट ले लो और कोई भी क्लियर, कोई भी डाउट हो तो भाई कमेंट सेक्शन में बिल्कुल पूछना कि मैम हमें इस सेक्शन में डाउट है तो प्लीज़ हमारा डाउट क्लियर कर दीजिए। कोई छोटू सा भी डाउट हो ना, बिल्कुल आप मुझसे पूछ सकते हो। चलिए अब हम बढ़ते हैं फटाफट से आगे, है ना, अगली कहानी की तरफ। पुरकिंजे जी। अच्छा, विर्चो जी अभी आएंगे, लेकिन हम सीक्वेंस में चल रहे हैं तो बिल्कुल ऐसा मत करना कि मैम पुरकिंजे जी कहाँ से आ गए, क्योंकि इन्होंने भी कुछ कुछ चीज़ों के बारे में बताया है तो वो भी जान लेते हैं। फिर आएंगे हम विर्चो जी की तरफ, ठीक है ना। तो हमने क्या देखा, पुरकिंजे जी आए भाई, इन्होंने क्या बताया, 1839 में ही इन्होंने हमें बताया कोशिका के द्रव्य तत्व के लिए जो जीव द्रव्य शब्द है इसके बारे में इन्होंने बताया था। जीव द्रव्य का नाम आपने सुना ही होगा, है ना। तो इसके बारे में बताने वाले व्यक्ति कौन थे, तो वो थे पुरकिंजे। फिर आए विर्चो जी, जिनका पूरा नाम है रुडोल्फ विर्चो। क्या नाम है? रुडोल्फ विर्चो। समय क्या था, तो समय था 1855, जिन्होंने कोशिका सिद्धांत को आगे बढ़ाया। मैंने कहा था ना आपसे कि जो श्लाइडेन श्वान ने थ्योरी दी थी, श्लाइडेन और श्वान ने थ्योरी दी थी, उस थ्योरी को ही अच्छे से आगे बढ़ाने का काम, उसको मतलब और अच्छे से क्लियर करने का काम, जिस चीज़ में वो सक्सेसफुल नहीं हो पाए थे उस चीज़ को आगे बढ़ाकर उस पर काम किया और सफलता हासिल करने वाले व्यक्ति कौन थे? विर्चो जी थे। सो कोशिका सिद्धांत को इन्होंने आगे बढ़ाया और बताया कि सभी कोशिकाएं पूर्ववर्ती कोशिकाओं से उत्पन्न होती हैं। हाँ जी, बिल्कुल सही बोला है। और क्या बोला है कि सभी कोशिकाएं, हम्म, कि बताया कि सभी कोशिकाएं पूर्ववर्ती कोशिकाओं से, यानी पहले से बनी हुई कोशिकाओं से ही क्या होती हैं, उत्पन्न होती हैं। पूर्ववर्ती कोशिकाओं से ही क्या होती हैं, उत्पन्न होती हैं। तो ये चीज यहाँ पर विर्चो जी ने क्लियर कर दी, जो हमारे श्लाइडेन और श्वान नाम के साइंटिस्ट नहीं कर पा रहे थे, सो वो हमारा यहाँ पर होता है क्लियर। एंड सबसे लास्ट में आइएगा नॉल एवं रुस्का की तरफ। 1931 का समय था, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की खोज इन्होंने की थी। वेरी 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 इंपॉर्टेंट कि इन्होंने माइक्रोस्कोप तो देखा, लेकिन कौन सा वाला देखा, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की खोज की, जिसके द्वारा कोशिका की जटिल संरचना व कोशिकांगों का अध्ययन संभव हो पाया। देखो मेरी बात बहुत ही ध्यान से सुनना, ये जो सेल होती हैं, ये जो कोशिका होती है और कोशिका के अंगक होते हैं, भाई कोशिका ही इतनी छोटी होती है तो उसके अंगक कितने छोटे होते होंगे, ये इतने छोटे होते हैं कि हम इसे अपनी अनएडेड आईज से नहीं देख सकते हैं। इन्हें देखने के लिए हमें किसकी आवश्यकता होगी? इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की जरूरत होगी। सो, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की खोज हुई जिसके द्वारा कोशिका की जटिल संरचना व उसके कोशिकांगों का अध्ययन क्या हो सक संभव हो सका। कोशिकांग का अध्ययन यहाँ क्या हो सका? संभव यानी कि पॉसिबल हो सका, ठीक है ना। तो आई थिंक आपको पूरे कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अब आपका काम क्या है सुनो, मैम केवल आपको पढ़ा ही नहीं रही हैं, मैम आपको बीच-बीच में तरीके भी बताती हैं कि बेटा इसे याद कैसे करोगे तुम। तो इसे याद ऐसे करना है कि अब आप जब आप अपने फ्रेंड के साथ बैठो, है ना, सबसे बेस्ट तरीका बता रही हूँ कि आप अपने फ्रेंड के साथ बैठना, उससे बोलना कि कल अपन मिलेंगे और स्कूल में जो गैप होगा ना, लंच जो टाइम होगा, उसमें अपन फटाफट से लंच करेंगे और लंच करने के बाद मैं तुझसे कुछ क्वेश्चंस पूछूंगा इस वाले सेक्शन से, इस वाले पार्ट से, तो तू ये पढ़ के आना। तो सिंपल है, वो भी पढ़ के आए, आप भी पढ़ के आओ, आप उससे सुनना, वो आपसे सुने, और सेम यही सीक्वेंस कि वो सबसे पहले पूछे चल बता क्या पढ़ के आए तू, फिर तुम बोलोगे कि अरे मैं बताता हूँ ना, मेरे को ये पता है कि सबसे पहले रॉबर्ट हुक आए, फिर तुम धीरे धीरे करके सारे साइंटिस्ट के नाम बताना कि उसके बाद ल्यूवेनहॉक जी आए। तो अगर हम ऐसे सीक्वेंस में ईयर के साथ चलेंगे और ऐसे हम डिस्कस करके पढ़ेंगे ना बेटा, तो सब आपके माइंड में छप जाएगा। लेकिन आप ऐसा कर रहे हो कि एक कमरा बंद किया और आज तो मैं साइंस में ये पढ़ के रहूंगा, मन मार के, मन मार के घर वालों ने बोला बेटा पढ़ लो, तो मन मार के तुम बैठ गए कोने में रूम बंद करके गुस्से में कि आज तो मैं इसे पढ़ के ही रहूंगा। नहीं याद कर पाओगे, जबरदस्ती कोई काम नहीं हो पाता है, उसे रटना कहते हैं। समझना तब होता है जब मैम की बात आपके दिमाग में फिक्स हो गई हो और बाद में आपको केवल रिविजन ही करना हो। अब ये मत कहना कि मैम आपके बात दिमाग में फिक्स नहीं होती, मैं गारंटी दे रही हूँ, क्योंकि मुझे इतना पता है कि मैं जो पढ़ाती हूँ वो तुम लोगों के दिमाग में जाता है, लेकिन दिमाग तुम्हें खोलना पड़ेगा, मतलब ऐसे खोल के मत रख देना, मतलब दिमाग चलाना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा, समझना पड़ेगा कि अच्छा मैम ने ऐसा ऐसा बताया, इसका मतलब ऐसा होता होगा, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं फटाफट से आगे अगली कहानी की तरफ। सो बात कुछ ऐसी है, विभिन्न जीवों का कोशिकीय संगठन। अगर मैं बात करूं कि जितने भी जीव होते हैं उनका कोशिकीय संगठन कैसे होता है, तो सुनो, विभिन्न जीवों में उपस्थित कोशिकाओं की संख्या के आधार पर ये निम्न दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? तो ये दो प्रकार के होते हैं। एक होता है एक कोशिकीय जीव जिसे हम एकल कोशिका युक्त कहते हैं, और एक होता है बहुकोशिकीय जिसे जिसे हम अनेक कोशिकाओं युक्त बोलते हैं। अब थोड़ी देर पहले ही याद करो, मैंने रिटन फॉर्मेट में तुम्हें कुछ कुछ चीजें क्लियर की थी, हाँ या ना?
तो यस डेफिनेटली मैंने ऐसा किया था। तो बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। क्या सुनेंगे आप कि बहुकोशीय जीव और एक कोशिकीय जीव में क्या अंतर है। वैसे तो मैंने आपको मेन मेन डिफरेंस बता दिए हैं कि एक कोशिकीय मतलब जिनका शरीर एक सिंगल सेल से मिलकर बना हो, वही क्या कहलाते हैं, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स। और बहुकोशिकीय जीव क्या होते हैं, तो वे जीव जिनका शरीर बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बना हो, उनको हम क्या बोलते हैं, मल्टी सेलुलर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मल्टी सेलुलर बोलते हैं। चलो अब हम स्टार्ट करते हैं एक एक करके इसे पढ़ना। यहाँ पर एक कोशिकीय लिखा है और यहाँ लिखा है बहुकोशिकीय। सो इसे मैं नाम दे दूं इंग्लिश में, सुनो इंग्लिश में भी पढ़ते रहा करो भाई, है ना। ये है यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स, केवल यूनिसेलुलर ही लिख रही हूँ। और इसे क्या नाम दे देंगे, ये हो जाएगा मल्टी सेलुलर। क्या होगा, मल्टी सेलुलर, ठीक है ना। सुनो, संपूर्ण जीव मात्र एक कोशिका का बना होता है। हाँ जी, ये तो मैम ने सबसे पहले क्लियर किया था। और शरीर में बहुत सारी कोशिकाएं पाई जाती हैं जो विभिन्न शारीरिक भागों के निर्माण हेतु विभिन्न कार्य करती हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही। प्रोकैरियोटिक एक कोशिकीय जीवों में श्रम विभाजन नहीं पाया जाता है। फर्स्ट ऑफ ऑल श्रम विभाजन समझते हैं क्या है, किंतु यह यूकैरियोटिक जीवों की कोशिकाओं में देखा जा सकता है। हाँ जी, बिल्कुल सही है ये चीज। सभी कोशिकाएं शरीर के विभिन्न कार्यों को संपन्न करने हेतु विशेषीकृत या विभेदित होती हैं, जिसके कारण ये एक कोशिकीय व बहुकोशिकीय, एक कोशिकीय, एक कोशिका व कोशिकाओं के समूह में श्रम विभाजन पाया जाता है। अमीबा हो गया, क्लेमाइडोमोनास हो गया, पैरामीशियम जीवाणु, ये सब क्या होते हैं, एक कोशिकीय होते हैं। और बहुकोशिकीय में कवक, पादप, जंतु, मानव, ये सारी चीजें आती हैं, ठीक है ना। तो पहली बात तो मैं आपको बता दूं कि प्रोकैरियोटिक एक कोशिकीय जीवों में श्रम विभाजन नहीं पाया जाता है, लेकिन वो चीज किसमें पाई जाती है, तो वो चीज पाई जाती है बहुकोशिकीय जीवों में, है ना। जिसमें क्या होता है, एक कोशिका कोशिकाओं के समूह में श्रम विभाजन पाया जाता है, क्योंकि यहाँ पर जितनी भी कोशिकाएं होती हैं उनका एक सबका एक विशिष्ट काम होता है, होता है कि नहीं होता, उनके कोशिकांग का एक विशिष्ट काम होता है। सो सभी कोशिकाएं शरीर के विभिन्न कार्यों को संपन्न करने हेतु विशेषीकृत या विभेदित होती हैं, इसलिए तो हम बोल रहे हैं कि बहुकोशिकीय में क्या होता है, श्रम विभाजन पाया जाता है, ठीक है। चलो अगले की तरफ आते हैं, है ना। अब हम एक नोट के बारे में सुनेंगे, ध्यान से सुनना इस नोट को। प्रत्येक बहुकोशिकीय जीव अपने जीवन का आरंभ एकल कोशिका अर्थात युग्मनज से करते हैं, जो कि विभाजित होकर अनेक कोशिकाएं बनाता है। हाँ जी, बिल्कुल सही है। इस प्रकार प्रत्येक कोशिका अपनी पूर्ववर्ती कोशिकाओं से ही उत्पन्न होती है, ये भी सच है। आवर्धक लेंसों के आविष्कार के कारण ही एक कोशिकीय सूक्ष्मदर्शी जीवों की खोज संभव हो सकी है, क्योंकि अगर ये लेंस नहीं होते तो ये खोज या ये चीज भी संभव नहीं हो पाती। चलिए नेक्स्ट आते हैं सूक्ष्मदर्शी के बारे में ही हम जानने की ये माइक्रोस्कोप क्या होता है। सो भाई जितने भी छोटे छोटे जीव होते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स अगर मैं बोलूँ, सूक्ष्म जीवों के बारे में बात करूँ, तो ये पॉसिबल नहीं है कि हम बैक्टीरिया को, वायरस को डायरेक्ट अपनी आंखों से देख सके, नहीं देख सकते। एक बात बताओ, कोविड आया था, कोविड के टाइम पे हमें ये चीज़ पता चल रही थी, भाई हम सबको पैक कर दिया था अपने घरों में, और जब हम सबको अपने घरों में पैक कर दिया गया था, पैक कर दिया था सेंस कि हम बाहर नहीं निकल पा रहे थे। इवन क्या हो रहा था कि अगर किसी व्यक्ति को कोरोना था और एक डिस्टेंस भी बहुत मेंटेन करना पड़ रही थी घर के घर में ही, तो आप सोचो कि आपको पता चल रहा था कि आपके घर में जहां एक रूम में आपके फैमिली का कोई एक मेंबर बैठा हुआ है, दूसरे रूम में हम हैं, तो वहाँ से एक वायरस जो है वो ईजिली हम तक आ सकता है। सो येस डेफिनेटली आ सकता है। कई सारे तरीके हैं कि वायरस वहाँ से हमारे पास आ सकता है। सो अब आप कहेंगे मैम हम देख सकते हैं कि आप नहीं देख सकते हो, वो इतने छोटे होते हैं, इतने सूक्ष्म होते हैं कि वायरस को, बैक्टीरिया को, मतलब ये सारे चीज़ें ऐसी होती हैं जिन्हें देखने के लिए हमें माइक्रोस्कोप की ही आवश्यकता होती है, माइक्रोस्कोप की ही ज़रूरत पड़ती है, ठीक है ना। सो सूक्ष्मदर्शी उच्च आवर्धन क्षमता वाले उपकरण होते हैं जिनका उपयोग अत्यंत छोटी वस्तुओं को देखने हेतु किया जाता है। उदाहरण के लिए कोशिका सूक्ष्मदर्शी द्वारा एक कोशिका के आकार को 300 से लेकर 1500 गुना तक आवर्धित कर सकती है, ठीक है। और एक साधारण सूक्ष्मदर्शी जिसका प्रयोग प्रायः विद्यालयों में किया जाता है उसे हम संयुक्त सूक्ष्मदर्शी कहते हैं। आप कभी नोटिस करना, ये तो कोशिका के बारे में बात करिए, बाकी हम स्कूल में देखते हैं, है ना, जब हम छोटे थे, है ना, अब तुम लोग तो खैर हम बड़े हो गए हैं, तुम छोटे ही हो, तो तुम्हारे स्कूल में जो माइक्रोस्कोप जो यूज़ होता है, सूक्ष्मदर्शी होता है, वो संयुक्त सूक्ष्मदर्शी होता है, ठीक है ना। विद्यालयों में प्रमुख रूप से उसी का यूज़ किया जाता है। सूक्ष्मदर्शी कुछ ऐसा दिखाई देता है भाई, इनमें भी तरह तरह की वैरायटीज होती हैं, अलग अलग तरीके के ये भी आते हैं। चलिए अगली कहानी की तरफ बढ़ते हैं। इसमें प्रतिबिंब हेतु प्रकाश का प्रयोग होता है, अतः इसे प्रकाश सूक्ष्मदर्शी भी कहते हैं। इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी द्वारा कोशिका की सूक्ष्म संरचनाओं को कई लाख गुना बड़ा करके भी हम देख सकते हैं। ये बिल्कुल सही है भाई। कोशिका की अगर मैं बात करूं, सेल की बात करूं, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की सहायता से हम उसे बहुत ज्यादा जूम करके देख सकते हैं, थोड़ा नहीं, हम उसे बहुत ज्यादा जूम करके देख सकते हैं, ठीक है ना। चलिए, तो कोशिका का आकार भाई वेरी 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 इंपॉर्टेंट है ना, साइज के अकॉर्डिंग, आकार के अनुसार भी हमें इसके डिस्कस करना चाहिए, क्योंकि आपके पेपर में ना, आपके एग्जाम में कुछ क्वेश्चन आते हैं कि सजीव जगत की सबसे छोटी कोशिका, सजीव जगत की सबसे बड़ी कोशिका, मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका, मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका। तो अगर इस तरीके के क्वेश्चंस उठते हैं तो उसका आंसर भी तो होगा ना, मैम बताएंगे आपको। सो बात कुछ ऐसी है आपके सामने दिख रही होंगी स्मूथ मसल सेल, ये ब्लड सेल्स हैं आपके सामने, बोन्स में भी सेल्स होती हैं, है ना। ये आपको स्पर्म दिख रहा होगा, ये आपको ओवम दिख रहा होगा, अंडाणु, इसे हम फैट सेल बोलते हैं। ये वाली आपकी नर्व सेल है, तंत्रिका कोशिका कहलाती है। So various cell from the human body. अगर मैं मानव शरीर में ही बात करूं तो सेल्स की, कोशिकाओं की भी क्या होती हैं, वैरायटीज होती हैं, ये भी कई प्रकार की होती हैं। सो अभी हम समझेंगे, अभी हम सब जानेंगे। सो बात ऐसी है, कोशिका का आकार मुख्यतः कोशिका के कार्य करने की क्षमता से संबंधित होता है। हाँ, लेकिन ये बिल्कुल सच है ना। अब मैं अपने दिमाग की अगर मैं बोलूं, मैं अपने तंत्रिका कोशिका से ये थोड़ी ना कह सकती हूँ, क्या नहीं कह सकती कि तुम एक काम करो, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी का विकास करो, उसका वो काम ही नहीं है करने का। वहां पे तो स्पर्म और ओवम का होना आवश्यक है, तो हम कोशिकाओं को एक्सचेंज भी नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्यों नहीं कर सकते हैं? क्योंकि कोशिका का आकार मुख्यतः कोशिका के कार्य करने की क्षमता से ही रिलेटेड होता है, उसी से ही संबंधित होता है। इसलिए कोशिका का आकार एवं माप कैसी होती है, भिन्न भिन्न होती है, ठीक है ना। चलो, और कुछ कोशिकाएं जैसे डब्ल्यूबीसीज और अमीबा अपने आकार में परिवर्तन कर सकते हैं। भाई कुछ कोशिकाएं ना एक्चुअली में ऐसी होती हैं जो अपने आकार में चेंज कर सकती हैं, परिवर्तन कर सकती हैं। जैसे डब्ल्यूबीसीज कोई निश्चित आकार नहीं है, जैसे अमीबा, अमीबा का आकार कोई निश्चित आकार है क्या? ना जी ना, हमें नहीं पता, ये ऐसा चेंज भी हो सकता है। तो अमीबा का भी आकार क्या है, निश्चित नहीं होता है, और इनका भी आकार निश्चित नहीं होता है। पर कई सारी कोशिकाएं हैं जिनका आकार निश्चित होता है, जैसे स्पर्म हो गया, है ना, यानी शुक्राणु हो गया, ओवम यानी अंडाणु हो गया, तंत्रिका कोशिका यानी नर्व सेल्स हो गई, ये निश्चित है, ये निश्चित है कि ये ऐसी होंगी ही होंगी, ठीक है ना। चलिए, प्रायः कोशिका गोलाकार होती है, हाँ जी बिल्कुल सही, किंतु इसका आकार बहुभुजीय, आयताकार, बेलनाकार, नलिकाकार, स्तंभीय, घनाकार, है ना, और बहुभुजीय, भुजीय यहाँ पर दो दो बार लिखा है, कोई बात नहीं, है ना, तश्तरी नुमा, इसी के साथ ताराकार, द्विउत्तल, परवलयाकार, भालाकार आदि हो सकता है। अब आप कहेंगे मैम क्या है ये सब, तो बेटा उधर देखो, उधर ध्यान से देखो, तुम्हें दिख रहा होगा, है ना, उधर ध्यान से देखो, तुम देख पा रहे होगे कि वहां पर कितनी सारी कोशिकाएं हैं और सभी के आकार हमें कैसे दिख रहे हैं, अलग-अलग। ये है रेड ब्लड सेल्स, यानी कि ये है हमारी आरबीसी, ये है हमारी आरबीसी, इसका ये आकार है। ओवम सेल की अगर मैं बात करूं, अंडाणु की कोशिका की, तो इसका ये आकार है, है ना। नर्व सेल की बेटा अगर मैं बात करूं, तंत्रिका कोशिका की, किसकी बात करूं, तंत्रिका कोशिका की अगर मैं बात करूं तो इसका आकार कुछ ऐसा है। स्पर्म सेल यानी कि अगर शुक्राणु कोशिका की बात करूं ये कुछ ऐसी है। बोन सेल हड्डियों की कोशिका ऐसी दिख रही है। स्मूथ मसल सेल्स चिकनी पेशीय कोशिका ये कुछ ऐसी दिख रही है। तो हमने एक चीज नोटिस करी कि अरे यार ये जो ना कोशिकाएं भी है ना, इनका कोई एक निश्चित आकार नहीं है, सब अलग-अलग तरीके से काम करती हैं। हर एक कोशिका शरीर के अलग-अलग अंगों में पाई जाती है और ये उन विशेष अंगों में पहुंच के, मतलब वहां जो ये होती हैं वो विशेष काम को करने के पर्पज से ही होती हैं। स्पर्म का बिल्कुल काम है, ओवम का अंडाणु का बिल्कुल काम है, तंत्रिका कोशिका बिल्कुल काम है, बोन सेल्स बिल्कुल काम है। इन सब का हमारे बॉडी में जी हाँ हंड्रेड परसेंट काम होता है और इन सब का होना हमारे लिए अति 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 आवश्यक होता है। पॉइंट क्लियर हुआ? सो मैम ने आपको बता दिया इनके बारे में। अभी सुनो, अभी मैम एक चार्ट बना के आपको पढ़ाएंगी। एक जीव के शरीर में कोशिकाओं की संख्या एक या फिर एक कोशिकीय जीव हो गया जैसे अमीबा से लेकर अरबों तक, जैसे बहुकोशिकीय जीव मानव जैसे हो गए, उनमें हो सकती है। तो एक जीव के शरीर में कोशिकाओं की संख्या एक से लेकर अरबों तक हो सकती है। एक बेटा आपको किसमें मिलेगी? तो एक कोशिकीय जीवों में मिलेगी। और बहुत एक से ज्यादा अगर मैं बोलूं या मैं बोलूं अरबों, तो वो आपको किसमें मिलेगी? बहुकोशिकीय में मिलेगी। पॉइंट क्लियर हुआ? हाँ या ना? चलो सो ये फटाफट से इनके भी क्या ले लो स्क्रीनशॉट्स। उदाहरण पर पहुंचने के पहले, उदाहरण पर पहुंचने के पहले कुछ कॉन्सेप्ट्स मैं आपके क्लियर करूंगी, है ना। अच्छा सुन लेते हैं उदाहरण, फिर आगे आएंगे, फिर तो हम माप पढ़ना होगा। हृदय पेशी की कोशिका ताराकार होती है, जो हृदय की पेशी है, है ना, हार्ट की जो मसल्स होती हैं वो कैसी होती हैं? ताराकार होती हैं। मानव शुक्राणु की कोशिका भालाकार होती है, जैसे भाला का आकार होता है ना, देखो भाला के आकार की होती है, इसलिए उसको भालाकार बोल रहे हैं। स्तनी की आरबीसी द्विउत्तल होती है और चिकनी पेशी कोशिका तुर्क यानी कि थोड़ी घूमी हुई धुरी के आकार की होती है, है ना। चिकनी पेशी कैसी होती है? ये तुर्क होती है, इसी को बोल रहे हैं ये कैसी है? तुर्क है, जो कॉर्नर से चपटी सी होती है और बीच से ऐसी मोटी होती है और इनके बीच में एक न्यूक्लियस केंद्रक पाया जाता है। सो उसके बारे में यहाँ पर ये बात चल रही है। लेकिन बात आती है कि मैम हमारे शरीर की सबसे छोटी कोशिका कौन सी है, सबसे लंबी कोशिका कौन सी है? तो सुनो मैं तुम्हें बताती हूँ। चलिए भाई, सो अब हम एक काम करते हैं कि हम पूरा सा इसे चार्ट बना के अच्छे से समझते हैं कि आकार के आधार पर जो कोशिकाएं होती हैं वो सबसे छोटी कोशिका और बड़ी कोशिका कौन सी होती है। सो बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, है ना। हम पढ़ने वाले हैं आकार के आधार पर, आकार के आधार पर, है ना, आकार के आधार पर, ठीक है। मैं आपको बताऊंगी कि सबसे बड़ी और सबसे छोटी कोशिका कौन-कौन सी होती है। तो चलो पहले तो हम इसे अच्छे से सजा कर डेकोरेट करके लिख देते हैं। अब एक काम करते हैं, इसे दो पार्ट में कर लेते हैं डिवाइड। और अब हम क्या करते हैं, देखो आकार के आधार पर हम ये जो पढ़ने जा रहे हैं इसमें भी मानव जगत में अलग और सजीव जगत में अलग होगी। सो एक काम करते हैं, यहाँ लिखते हैं हम मानव जगत। कौन सा जगत? मानव जगत। और यहाँ पर क्या लिख दूं, उल्टा लिख दिया, यहाँ लिखना है सजीव जगत, सजीव जगत। और यहाँ पर क्या लिखेंगे, मानव के बारे में लिखेंगे। तो ध्यान से सुनिएगा, अगर मैं बात करूं सजीव जगत और मानव के बारे में, कैसा? सजीव जगत और ह्यूमन यानी कि मानव के बारे में, तो बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। इसे भी दो पार्ट में बांटना है, इसे भी दो पार्ट में बांटना है। क्यों बांटना है भाई? क्योंकि हम यहाँ पर देख रहे हैं कि सजीव जगत की सबसे छोटी कोशिका कौन सी है। क्या बोला मैंने? सबसे छोटी। और मुझे थोड़ा सा चाहिए यहाँ पर स्पेस, तो इसको ऐसे कर लेते हैं, ठीक है ना। तो सबसे छोटी कोशिका, और यहाँ पर मैं क्या लिखूंगी, सबसे बड़ी कोशिका, सबसे बड़ी कोशिका, सबसे छोटी कोशिका और क्या होगा, सबसे बड़ी कोशिका। चलिए तो बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। अगर मैं आपसे बात करूं कि मानव जगत की, सजीव जगत की सबसे छोटी कोशिका कौन सी है, तो भाई उसका नाम है माइकोप्लाज्मा। क्या नाम होगा? तो बहुत ही ध्यान से सुनिएगा सभी, उसका नाम होगा माइकोप्लाज्मा, ठीक है ना। तो हम लिखेंगे यहाँ पर mycoplasma. And very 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 important कि मैम ठीक है, हमें पता चल गया कि सजीव जगत की सबसे छोटी कोशिका माइकोप्लाज्मा होती है। फिर मैम सबसे बड़ी कोशिका कौन सी होती है? तो भाई वो होती है शुतुरमुर्ग का अंडा। किसका अंडा? शुतुरमुर्ग का अंडा। ये मानव जगत की, सॉरी सजीव जगत की सबसे कौन सी कोशिका हो जाएगी? बड़ी कोशिका होगी। तो हमने दो चीजें तो जान ली है भाई, हमने दो चीजें तो जान ली है, तो फिर कुछ नहीं है ना। अच्छा कॉपी पेस्ट करने का है ये तो, तो हम एक काम करते हैं, इसको यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पर इसे कर देते हैं पेस्ट।
अब हमने क्या देखा, तो हमने ये चीज देखी है कि सजीव जगत की सबसे, मानव की सबसे छोटी कोशिका हो जाएगी, और साइड में लिख दे रही हूँ सबसे लंबी कोशिका, है ना, सबसे लंबी कोशिका, सबसे लंबी कोशिका। चलिए ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, और आपको भी चार्ट कुछ ऐसा ही बनाना है। तो हमेशा ध्यान रखना कि मानव जगत की सबसे छोटी कोशिका होती है बेटा स्पर्म, हिंदी में जिसे हम क्या बोलते हैं, शुक्राणु कहते हैं। और वहीं अगर मैं तुमसे बोलूं कि सबसे लंबी कोशिका कौन सी होती है हमारे शरीर की, तो आप क्या बोलोगे, मैम वो तो हमें पता है, और वो होती है तंत्रिका कोशिका। कौन सी कोशिका होती है बेटा? तो वो होती है तंत्रिका कोशिका। सो आई थिंक आपको दोनों ही, दोनों नहीं चारों ही नाम अच्छे से क्लियर हो गए होंगे और किसी भी तरीके का कोई भी डाउट नहीं होगा। सो, इसे ऐसे ही नोट डाउन करिएगा, है ना, इसे ऐसे ही नोट डाउन करिएगा, ठीक है। चलो क्या बात है भाई, तो हमने सारी चीजें अच्छे से यहाँ पर मेंशन कर ली है। और अब इस वाले पर्टिकुलर सेक्शन से कोई कुछ भी पूछे तो जाके बता देना कि भाई मैम ने हमें पढ़ाया था और हमें बहुत अच्छे से पता है कि कौन सी चीज क्या होती है। चलो फटाफट से आगे बढ़ते हैं। सो अब बात कुछ ऐसी है कि ये तो मैंने तुम्हें पूरा एक्सप्लेन कर ही दिया है, अब हमें फटाफट से आगे बढ़ के दूसरी कहानी को जानना चाहिए और सबके बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं, बट एक बार फिर से मैं रीड करके बता देती हूँ कि जो कोशिका होती है वो प्रायः गोलाकार होती है, किंतु इसका आकार बहुभुजीय, आयताकार, बेलनाकार, नलिकाकार, स्तंभीय, घनाकार और बहुभुजीय तो दो बार आया था, हमने डिस्कस किया था, तश्तरी नुमा, ताराकार, द्विउत्तल, परवलयाकार, भालाकार आदि हो सकता है। अब आप कहोगे मैम हमें कैसे पता चलेगा, तो लो ये एग्जाम्पल से समझ लो, आपके सामने कितने सारे एग्जाम्पल है जिससे आप समझ सकते हो, ठीक है। चलिए चलिए ये भी हम अभी पढ़ ही चुके हैं, तो अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। सो बात कुछ ऐसी है कि हृदय पेशी की कोशिका ताराकार होती है, मानव शुक्राणु की कोशिका भालाकार होती है, स्तनी की आरबीसी द्वितल होती है और चिकनी पेशी कोशिका तर्क यानी कि धुरी के आकार की होती है। अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, ये पूरा सेक्शन मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ और हमने ये भी जान लिया है, है ना। ये अब ऑब्वियस सी बात है कि हमने जब इसे पढ़ा है अभी तो डिटेल्स तो देखी है और हमने अब शेप भी देख लिया है। अब आते हैं थोड़ा सा आगे की तरफ, कोशिका की माप की तरफ, साइज ऑफ सेल।
तो साइज ऑफ सेल की अगर मैं बात करूं तो इसमें हमें क्या पढ़ना है। कोशिका अति सूक्ष्म संरचना होती है जिसे नग्न आंखों से देख पाना असंभव होता है। हाँ जी बिल्कुल सही है। सुकेंद्रकीय कोशिकाओं में माइकोप्लाज्मा की कोशिका, अच्छा एक चीज और, अगर मैं अगर इसकी बात करूं तो ये माइकोप्लाज्मा में कितनी होती है, जैसे माइकोप्लाज्मा अभी हमने पढ़ा था सजीव जगत की सबसे छोटी कोशिका होती है, है ना, तो उसका यहाँ पर माप दी गई है जो सबसे न्यूनतम। और शुतुरमुर्ग का अंडा क्या होता है, सबसे बड़ी कोशिका, जो कि अभी हमने चार्ट में जाना है, जो कि हमने अभी चार्ट में जाना है। वही मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका तंत्रिका कोशिका होती है जिसकी लंबाई भाई 90 सेंटीमीटर होती है। तंत्रिका कोशिका कुछ ऐसी दिखाई देती है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। अब आप कहेंगे कि मैम इसके बारे में जानना जरूरी है क्या? अभी आप हैं भाई नाइन्थ क्लास में, जब आप टेंथ क्लास में जाएंगे ना तो एक पूरा चैप्टर है इसके ऊपर, नियंत्रण एवं समन्वय, जहां पर हमें न्यूरॉन के बारे में पढ़ना है, तंत्रिका कोशिकाओं के बारे में ही पढ़ना है। सो एक काम करते हैं ना, नेक्स्ट ईयर पढ़ने से बेहतर है कि मैम अभी से ही आपको थोड़ा बहुत स्ट्रक्चर इसका बता देती हैं, काम बता देती हैं। सो मेरी बात बहुत ध्यान से सुनिएगा। हमारे शरीर में जो कोशिकाओं की अगर मैं बात करूंगी भाई, वो बहुत सारी होती है और शरीर के अलग-अलग भाग में, अलग-अलग हिस्से में अलग-अलग तरीके की कोशिकाएं होती हैं। वहीं अगर मैं आपसे बात करूं तंत्रिका कोशिका यानी कि न्यूरॉन के बारे में, सो इसका स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है। ध्यान से सुनिएगा, इसका बीच वाला ये जो भाग है, ये वाला बेटा जो हिस्सा है, इसे हम क्या बोलते हैं, कोशिका काय बोलते हैं। और सबसे अंदर पता है इसके क्या होता है, केंद्रक यानी न्यूक्लियस होता है। और इस वाले भाग को हम द्रुमिका बोलते हैं। ये वाला भाग तंत्रिकाक्ष कहलाता है और ये हमारे क्या होते हैं, तंत्रिकाक्ष का अंतरिम सिरा ये कहलाता है, जिससे दूसरा न्यूरॉन जुड़ता है। जहां एक न्यूरॉन दूसरे न्यूरॉन से जुड़ता है, उनके बीच में गैप होता है जिसे हम सिनेप्स कहते हैं, ठीक है ना। चलिए चलिए भाई, सो आई थिंक आपको चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। सो मैंने आपको जो अभी पढ़ाया था, मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। कोशिका के आकार की ही विशेष रूप से बात करूं तो अभी हमने दो दो बार चीज़ें भी पढ़ ली हैं, पर कोई बात नहीं, मुझे जस्ट केवल और केवल आपके दिमाग में फिक्स करना है, दैट्स वाई मैंने ये चीज़ें आपको बताई हैं। आकार के आधार पर हमेशा ध्यान रखना कि कौन सी छोटी होगी और कौन सी बड़ी कोशिका होगी, ठीक है ना। सो माप के बेस पर हमने इसका मेजरमेंट देखा था। अब प्रश्न आता है कि मैम कोशिका के काम क्या होते हैं, तो बेटा कोशिका के बहुत सारे काम होते हैं, कोई एक काम हो तो समझ में भी आए, है ना। मैं ऐसा तो बोल ही नहीं सकती कि कोशिका का काम हमारे कोशिकांगों को नियंत्रित करना होता है, शरीर के अंगों का नियंत्रण ना जीना। एक कोशिका की अगर मैं बात करूं उसमें बहुत सारे कोशिकांग होते हैं। अब आप कहेंगे मैम ये आप कब से कोशिका कोशिका कर रहे हो, आप हमें बनाना सिखाइए ना। तो भाई एक चीज़ और मैं आपसे कहना चाहूँगी, डायग्राम का महायुद्ध मैंने एक सीरीज स्टार्ट करी है, प्लेलिस्ट में उसे ज़रूर चेक करना, जहां पर मैंने डायग्राम्स को कैसे ड्रॉ करना है वो भी सिखाया है।
है ना। तो हालांकि अभी भी मैं आपको बताऊंगी, निश्चिंत रहना, अभी मैं आपको पूरा बनाना सिखाऊंगी, लेकिन क्वेश्चन ये उठता है कि मैम कोशिका के काम क्या होते हैं, तो पहले हम काम पढ़ते हैं, फिर उसके बाद हम आगे की कहानी को भी समझेंगे। सो बात ऐसी है कि प्रत्येक जीवित कोशिका में कुछ मूलभूत कार्यों को संपन्न करने की क्षमता होती है। हाँ जी बिल्कुल होती है, जो सजीवों की विशेषता होती है। कोशिकाओं का आकार व माप उन कार्यों पर निर्भर करता है जिन्हें वे संपन्न करती हैं, ये भी बिल्कुल सच है। बहुकोशिकीय जीव जैसे मानव इन कार्यों को श्रम विभाजन द्वारा संपन्न करते हैं, अर्थात मानव शरीर के विभिन्न भाग विभिन्न कार्यों को संपन्न करने हेतु विशेषीकृत होते हैं। फिर से सुनना, मानव शरीर के विभिन्न भाग जो होते हैं, हमारे मानव शरीर के कई सारे भाग होते हैं, सबका एक अलग काम होता है, तो विभिन्न कार्यों को संपन्न करने हेतु ये विशेषीकृत होते हैं, जिनमें कोशिकाओं का बहुत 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 अहम योगदान होता है। अगर मैं तुमसे बोलूं कि अगर हम, जैसे मैंने किसी गर्म चीज़ पे हाथ लगाया और झटके से मेरे हाथ का पीछे हटना, झटके से मेरे हाथ का पीछे हटना, अगर न्यूरॉन तंत्रिका कोशिकाएं नहीं होंगी तो ये चीज़ें संभव नहीं हो पाएंगी। अगर मैं बोलूं न्यूरॉन नहीं है तुम्हारे शरीर में तो ये चीज़ें संभव नहीं है, है ना। तो कुछ ऐसी चीज़ जैसे किसी नुकीली चीज़ का हमारे आंखों के सामने आना और अचानक से हमारी आंखों का बिल्कुल तेजी से आंखों का बंद होना, पलकों का झपकना, ये किसके कारण होता है? तंत्रिका कोशिका के कारण ही होता है, न्यूरॉन के कारण ही होता है। सो, हमारे शरीर में हर एक हिस्से में अलग अलग कोशिकाएं पाई जाती हैं जो अपना अलग एक विशेष काम करती हैं, ठीक है ना। चलिए चलिए भाई फटाफट से आगे आते हैं, थोड़ा सा और जानते हैं। हृदय रुधिर को पंप करने का काम करता है, आमाशय भोजन के पाचन में सहायक होता है और वृक्क मूत्र का निस्पंदन करते हैं आदि। ये सच है, हार्ट नहीं होगा तो हमारी बॉडी में कोई पंप करने वाली चीज नहीं होगी, और अगर हमारे पास हार्ट नहीं होगा तो हमारा मतलब बॉडी में जो हार्ट का एक्चुअली में काम पंपिंग का है, पंप करने का है, अगर ये चीज़ नहीं होगी तो हार्ट जब पंप करता है ना तो भाई इसके पंप करने से हमारे पूरे बॉडी में होता है ब्लड का सर्कुलेशन। सो हार्ट का होना तो अति आवश्यक हुआ ही हुआ। वही मैं आपसे बोलूं कि अगर किडनी नहीं होगी तो क्या होगा? भाई तुम्हारे शरीर में यूरिया तो बनेगा, यूरिया से यूरिन भी बनेगा, लेकिन फिर वो तुम्हारे शरीर से बाहर नहीं निकल पाएगा। और एक चीज़ और, यूरिन भी नहीं बन पाएगा, यूरिया ही तुम्हारे बॉडी में रह जाएगा और वो तुम्हारे लिए अच्छा नहीं है। यूरिया भी विषैला पदार्थ ही होता है, अमोनिया ज़्यादा विषैला विषैला होता है, यूरिक अम्ल थोड़ा कम होता है और यूरिया उससे भी कम होता है, लेकिन है तो विषैला। तो इसलिए हमारे शरीर में वृक्क यानी कि किडनी का होना भी इम्पॉर्टेंट होता है, है ना। इसलिए हमारे शरीर में वृक्क यानी किडनी का होना भी अति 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 आवश्यक होता है। एकल कोशिका में भी श्रम विभाजन देखा जाता है। अब आप कहेंगे कि मैम इसमें श्रम विभाजन कैसे होता है, काम कैसे बटा होता है, क्योंकि वो एक ही कोशिका होती है पर काम तो करती है ना भाई। एक कोशिका ही, जैसे अमीबा का मैं जस्ट एक एग्जाम्पल लेके आपको बताती हूँ कि बेटा अगर एक अमीबा है तो उसकी एक ही कोशिका सांस लेने में मदद कर रही है उत्सर्जन में मदद कर रही है, पाचन में मदद कर रही है, प्रजनन में मदद कर रही है। मतलब एक कोशिका कितने काम कर रही है। और अगर अमीबा की वो एक ही कोशिका डिस्ट्रॉय हो जाए, नष्ट हो जाए, तो अमीबा भी नहीं बचेगा। हमारे शरीर की अगर पांच कोशिका भी नष्ट होती हैं तो इतना फर्क नहीं पड़ता है, दस भी नष्ट होती हैं फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि अरबों की संख्या में है। लेकिन अमीबा में तो एक ही है ना, और अगर वो भी नहीं रहेगी तो कैसे काम चलेगा। सो बस यही आप ध्यान रखना कि एकल कोशिका में भी इसलिए श्रम विभाजन होता है, वो एक कोशिका ही पूरा काम करती है, ठीक है ना। और एक चीज और, अमीबा के शरीर में एक कोशिकीय जीवों की तुलना में अगर हम बहुकोशिकीय खड़े हो जाएं तो हमारे और उनके बॉडी स्ट्रक्चर में जमीन और आसमान का अंतर है। तो उनके लिए एक कोशिका ही इनफ है, लेकिन हमारे लिए बहुत सारी कोशिकाओं का होना आवश्यक होता है, ठीक है। चलिए, सो अब हम बढ़ते हैं आगे और अगली कहानी को समझते हैं। कोशिकांग जीव द्रव्य के साथ मिलकर जीवन की मूलभूत इकाई एवं कोशिका का निर्माण करते हैं। बिल्कुल सही है। अगर कोशिकांग नहीं होंगे तो ये जीव द्रव्य के साथ कैसे मिलेंगे, वो चिपचिपा पदार्थ। कोशिकांग क्या करते हैं, यानी कि कोशिका के अंग, ये जीव द्रव्य के साथ मिलकर जीवन की जो मूलभूत इकाई है, है ना, जीवन की मूलभूत इकाई एवं कोशिका का निर्माण करने में सहायता करते हैं। अगर मैं तुमसे बोल रही हूँ कि तुम्हारे शरीर में एक कोशिका है या बहुत सारी कोशिका है, सो वो कोशिका कब कहलाएगी, जब उसके सारे कोशिकांग होंगे। यानी कि हमारे शरीर की कोशिकांग में, हमारे शरीर की कोशिका में जितने सारे कोशिका के अंग होने चाहिए उन सबका होना अनिवार्य होता है, ठीक है। प्रत्येक कोशिकांग एक विशिष्ट कार्य जैसे कि पोषण, श्वसन, अपशिष्ट पदार्थों का निष्कासन करना, जनन को संपन्न करना। भाई तुम सोचो कि मैम हमारे शरीर में अगर कोशिकांग हैं तो सबका अलग-अलग काम ही होता है क्या? एक बात बताओ, जब तुम्हारे शरीर के हर एक अंग का अलग काम है तो कोशिकांग का क्यों नहीं होगा? अगर मैंने तुम्हें अभी तंत्रिका तंत्र का स्ट्रक्चर बताया, उसका डायग्राम बताया, न्यूरॉन का स्ट्रक्चर बताया, तो एक बात बताओ, न्यूरॉन के स्ट्रक्चर में भी तो तुमने नोटिस किया ना, तुमने ध्यान दिया, तुम्हें पता चला कि अरे यार इसके इतने सारे पार्ट्स होते हैं। और मैं तुम्हें बताऊं हर एक पार्ट अपना एक काम करता है, समझ रहे हो? तो जब तुम्हारे शरीर का हर एक अंग अपना अलग काम कर रहा है, लीवर अलग काम कर रहा है, किडनी अलग काम कर रहा है, हार्ट अलग काम कर रहा है, तुम्हारे शरीर में कंकाल तंत्र अलग है, ऊतक अलग है, न जाने कितनी चीजें, जब वो सारे अलग काम कर रहे हैं तो ये क्यों नहीं करेंगे? इसीलिए कोशिका में जो कोशिकांग हैं, चाहे राइबोसोम, लाइसोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्जी कॉय, हर एक चीज का अपना एक विशेष काम होता है, जैसे पोषण, श्वसन, अपशिष्ट पदार्थों का निष्कासन, जनन को संपन्न करना, ये सारी क्रियाएं इसमें होती हैं।
उदाहरण के लिए माइटोकॉन्ड्रिया एक कोशिकांग है जो कोशिकीय श्वसन द्वारा ऊर्जा उत्पन्न करता है। हमारे द्वारा एक बार सांस लेने से हमारे शरीर में ऊर्जा का संचार होता है, या मैं कहूँ ऊर्जा संग्रहित तो होती है। तो अब आप ये मत सोचना कि क्या बात है, अगर ऐसा होता है ना मैम तो मैं बार बार सांस लूंगा, तो ऐसे बॉडी में ऊर्जा नहीं बनेगी और जो ऊर्जा होगी ना वो खत्म हो जाएगी। तो ऐसा कोई एक्सपेरिमेंट हमको नहीं करना है, ठीक है ना। ये माइटोकॉन्ड्रिया का स्ट्रक्चर है, घबराना नहीं, अभी हम इसे पढ़ेंगे। बट अब क्वेश्चन ये उठता है कि मैम ये क्या लेकर आ गए हो आप हमारे सामने स्क्रीन पर डायग्राम में। तो बेटा ये है तुम्हारी कोशिका, ये भी है कोशिका, दोनों में अंतर है। ये जंतु कोशिका है, ये पादप कोशिका है। इसे देख के घबराना नहीं दोनों को कि मैम हम ये कैसे बनाएंगे, क्योंकि मैम आपको ये बनाना अच्छे से सिखाएंगे। इसी के साथ एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहती हूँ कि डायग्राम का महायुद्ध मैंने जो सीरीज स्टार्ट करी है उसमें मैंने इसे प्रॉपर ड्रॉ करना ही सिखाया है कि अगर तुम्हें जंतु कोशिका को बनाना है तो एक्चुअल में तुम उसे कैसे बना सकते हो, उनमें कौन-कौन सी चीज़ें प्रेजेंट होती हैं, और वहीं तुम्हें भाई अगर एक पादप कोशिका को बनाना है तो तुम उसे कैसे बनाओगे। तो वो मैं तुम्हें सारी चीज़ें ऑलमोस्ट बता चुकी हूँ डायग्राम के महायुद्ध में। लेकिन भाई हम तो वन शॉट रिवीजन में है, कंप्लीट चैप्टर रिवीजन में है, सो मैम तो ये भी बताएंगी। तो चलो पहले तो मैं तुम्हें बता देती हूँ इसे ड्रॉ कैसे करना है। तो हम हेडिंग नहीं डाल रहे अभी, हम केवल और केवल क्या बनाते हैं, एक छोटा सा बनाते हैं स्ट्रक्चर। किसका स्ट्रक्चर बनाए, पहले बनाते हैं भाई जंतु कोशिका का। देखो जंतु कोशिका को पता है किस शेप में लेके चलेंगे हम, ओवल शेप में। किस शेप में लेके चलेंगे, ऐसे, ठीक है। और पहले तो इसे हटाओ अभी, है ना, अब बनाते हैं, है ना। ना ज्यादा बड़ा बनाना है और ना ज्यादा छोटा, इतना इनफ है, ठीक है। अब बात आती है कि मैम इसमें कौन-कौन सी चीजें होती हैं। तो भाई सबसे अंदर केंद्रिका ले लेना, सिंपल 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 क्या मतलब मैं तुम्हें सिंपल वे में बनाना बता रही हूँ, है ना। इसके बाहर भाई क्या ले लोगे, केंद्रक ले लेना, ठीक है, क्या बात है। फिर तुम क्या ले लोगे, तो तुम एक काम करो, फिर बाहर ऐसे घुमा फिरा के ऐसे क्या ले लोगे भाई, ई आर, ऐसे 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 और ऐसे, ठीक है। अब क्वेश्चन ये उठता है कि मैम ये ई आर क्या होता है, तो बस थोड़ा सा रुक जाओ, मैम आपको बता रही हैं कि ये ई आर क्या होता है। पर उसके पहले एक चीज ध्यान से सुनना कि ये जो तुम्हारा ई आर होगा ना, यानी कि अंतःप्राद्रव जालिका, तो इसके आधे हिस्से में भाई तुमको ये ऐसे छोटे छोटे से क्या मिलने वाले हैं, डॉट्स मिलने वाले हैं। क्या मिलने वाले हैं, तो ऐसे छोटे छोटे से डॉट्स मिलने वाले हैं। क्लियर? अच्छा एक चीज और, अब आप कहोगे कि मैम ये डॉट्स यहीं पर होंगे क्या? ना जी ना, ये पूरी सेल में ऐसे बिखरे हुए से तुमको मिलेंगे, ये पूरी सेल में ऐसे बिखरे हुए से तुमको मिलेंगे। अब वेरी इंपॉर्टेंट सुनो, पहले तो हम लिख लेते हैं नाम, इससे पहले कि कुछ छूट जाए।
इससे पहले कि कुछ छूट जाए हम फटाफट से सबके नाम लिख देते हैं। सबसे बाहर क्या है उसका नाम लिखेंगे, किसके अंदर है उसका नाम लिखेंगे, जिस हिस्से में राइबोसोम है उसे क्या कहते हैं, जिस हिस्से पे नहीं है उसे क्या कहते हैं, एंड वेरी इंपॉर्टेंट बाहर वाला ये हिस्सा क्या कहलाता है। मैम ये बाहर वाला हिस्सा क्या कहलाता है? तो क्या बोलते हो, सबके नाम देखना चाहिए ना। तो सबसे सेंटर में जो तुम्हें पिंक कलर का दिखाई दे रहा है भाई, इसे हम क्या बोलते हैं? न्यूक्लियोलस बोलते हैं। हिंदी में बेटा ये क्या कहलाती है? केंद्रिका कहलाती है। भाई एक रिक्वेस्ट है, प्लीज इसे ऐसे ही बनाना। केंद्रिका किसके अंदर पाई जाती है? यस, बिल्कुल सही पहचाना है, केंद्रक, यानी कि न्यूक्लियस के अंदर ही क्या पाया जाता है? तो न्यूक्लियस के अंदर ही क्या होगा? न्यूक्लियोलस होता है। केंद्रक के अंदर ही क्या होगी? केंद्रिका पाई जाती है। और उसी में ही अगर मैं तुम्हें बताऊं कि ये जो अनियमित आकार में फैला हुआ है तो इसका ये वाला हिस्सा क्या कहलाएगा? तो इधर साइड में आते हैं, थोड़ा सा साइड में आओ और ध्यान से सुनना। तुमने नाम तो सुना ही होगा, ई आर जैसा कुछ होता है। मैम ये ई आर बोले तो, तो भैया इसे कहते हैं हम, इसे कहते हैं हम क्या बोलते हैं? एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम। क्या कहते हैं? एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम, ठीक है। अच्छा, हिंदी में क्या बोलेंगे? तो सुन लो, हिंदी में भाई हम इसे बोलते हैं अंतः प्रद्रव जालिका, अंतः प्रद्रव जालिका। क्लियर? कोई समस्या, कोई डाउट? चलो तो अच्छा एक चीज और, मैंने आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में ही इसके नाम बता दिए हैं। अब एक काम करते हैं कि मैं इसे ना दो पार्ट में डिवाइड कर रही हूँ। अब आप कहेंगे मैम इसे दो पार्ट में क्यों डिवाइड करना पड़ रहा है? क्योंकि उसके पीछे है कारण। ये ऐसे बांटा, ये ऐसे बांटा। आपको पता है ये जो ई आर होता है ना, दो प्रकार का होता है। कैसा होता है? एक चिकनी अंतः प्रद्रव जालिका होती है, एक चिकनी अंतः प्रद्रव जालिका होती है और एक होती है खुरदुरी अंतः प्रद्रव जालिका। कौन सी अंतः प्रद्रव जालिका? खुरदुरी, यानी कि एक है स्मूथ और एक है रफ। अब क्वेश्चन ये उठता है कि मैम हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सी है स्मूथ और कौन सी है रफ? तो मैं इसके लिए बना रही हूं यहां पर एक सड़क। बेटा मैंने क्या बनाई है, तो यहां पर बना दी एक सड़क, और मैं आशा करती हूं कि ये सड़क तुम्हें अच्छे से समझ में आ जाए।
तो भाई बात कुछ ऐसी है, है ना, कि एक बात बताओ, दो तरीके के रास्ते हैं तुम्हारे सामने, है ना, और दोनों रास्तों में हमने एक चीज़ नोटिस करी है कि दोनों ही अभी बिल्कुल स्मूथ है, चिकने हैं, उनमें कोई भी हमें ऐसी कुछ खराबी नहीं दिख रही है। फिर हमने नोटिस किया कि अरे भाई ये वाला तो चिकना है, लेकिन यहाँ हिस्से में यहाँ कहीं कहीं पर कुछ पत्थर गिरे पड़े हैं। तो बस यही तो मैं तुम्हें समझाना चाह रही हूँ कि जहाँ तुम्हें लगे कि किसी रास्ते में कोई रुकावट है, कोई समस्या है, तो तुम समझ जाना कि वहाँ पर पत्थर गिरे पड़े हैं, तो वो स्मूथ तो नहीं होगा ना, फिर तुम उसे क्या बोल दोगे, खुरदुरी। और सुनो, ये स्ट्रक्चर नहीं है, ये ईआर का, बस मैं तुम्हें समझाने के लिए बता रही हूँ कि एक रास्ता है, एक सड़क है जिसमें ये पत्थर से भाई गिरे हुए हैं। तो हमने ये जाना कि एक एक स्मूथ रास्ते पे पत्थर गिरे हुए थे और हमें पता चला कि फिर ये रास्ता कैसा हो जाएगा, खुरदुरा हो जाएगा। और हमने जाना कि दो सड़क थी, एक पे पत्थर गिरे थे, जिस पे नहीं गिरे वो चिकना होगा। अब सुनो, जिन रास्ते पे ये राइबोसोम छोटे छोटे डॉट्स गिरे हैं ना भाई, एक्चुअली में इन्हें कुछ कहा जाता है और ये क्या कहलाते हैं, तो ये कहलाते हैं राइबोसोम। इन्हें क्या बोल दें हम, तो भाई हिंदी में भी ये राइबोसोम है, है ना, और इंग्लिश में भी ये राइबोसोम ही होते हैं। सो ये क्या हो जाएंगे बेटा, राइबोसोम। ठीक है, चलो तो अब तो तुम्हें क्लियर हो गया होगा ना। और ये इसका एक्चुअल स्ट्रक्चर नहीं है, एक्चुअल ये ऐसा दिखाई दे रहा है। तो अब आते हैं फटाफट से इधर, जिस हिस्से में ये छोटे छोटे डॉट्स हैं उसे मैं क्या बोल दूं, तो उसे मैं बोलूंगी खुरदुरी, खुरदुरी अंतःप्रद्रव जालिका, खुरदुरी अंतः प्रद्रव, प्रद्रव जालिका, खुरदुरी अंतःप्रद्रव जालिका। क्लियर? चलिए, और वहीं अगर मैं बोलूं कि जिस हिस्से में वो छोटे छोटे से डॉट्स नहीं है उसे हम क्या बोलेंगे, चिकनी अंतः, चिकनी अंतः प्रद्रव जालिका, प्रद्रव जालिका। क्लियर? कोई समस्या, कोई डाउट? तो हमने खुरदुरी और चिकनी की कहानी को जान लिया है। एंड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि भाई वो छोटू से वो डॉट्स को क्या बोलते हैं, चलो उसको भी देख लेते हैं, उसको क्यों छोड़ना, उससे क्या दुश्मनी है, तो उसके लिए ये कलर चूज करते हैं। तो ये डॉट्स के लिए भी मैंने स्पेस ले लिया है, है ना, और उसे हम क्या बोल दें, तो उसे हम बोलेंगे राइबोसोम। अच्छा, राइबोसोम के पहले तुम एक चीज नोटिस करना, बाहर ये एक ही झिल्ली है, पतली सी है, तो ये कोशिका भित्ति होगी, ये कोशिका झिल्ली होगी, तो इसे हम कोशिका भित्ति बोलते हैं। ये क्या है हमारी, तो ये है भाई कोशिका भित्ति। क्या है, तो इसे हम बोलेंगे कोशिका भित्ति। कौन सी भित्ति हो जाएगी बेटा ये? तो ये हो जाएगी कोशिका भित्ति। कोई कंफ्यूजन, कोई समस्या, कोई डाउट? अब वेरी इंपॉर्टेंट, ये छोटे छोटे से जो डॉट्स हैं इन्हें हम क्या बोल देंगे? तो ये है हमारे राइबोसोम। इन्हें हम क्या बोलेंगे? तो ये है हमारे राइबोसोम। चलो अब बात आती है कि यस मैम हमें नाम तो अच्छे से समझ में आ गए हैं, लेकिन भाई अभी पिक्चर बाकी है। पूरी सेल में कुछ ऐसा भी आपको बिखरा हुआ सा मिलेगा, पूरी सेल में कुछ ऐसा भी बिखरा हुआ सा मिलेगा, और पूरी सेल में एक और चीज आपको मिलेगी, और वो क्या मिलेगी? कुछ इस तरीके से, इससे नहीं बना रही है, थोड़ा सा क्या शाइन नहीं करता, तो ये कुछ ऐसी भी मिलेगी, ये कुछ ऐसी भी मिलेगी, और ये कुछ ऐसी भी मिलेगी, ऐसी भी मिलेगी, और ऐसी भी मिलेगी। क्लियर? एंड वेरी इंपॉर्टेंट कि और क्या मिलेगा भाई इसमें? तो आपने माइटोकॉन्ड्रिया का तो नाम सुना ही होगा, पहले पूरा बना देती हूँ ना, फिर इसके बाद इकट्ठा नाम लिख लेंगे, है ना। ये ऐसे, अब सुनो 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 सुनो, ये ऐसा जाएगा, ये ऐसा जाएगा, और, और ये भी ऐसा जाएगा। चलो भाई नाम देना तो बनता है। तो आते हैं हम सभी के नाम की तरफ। तो इसे माइटोकॉन्ड्रिया को अलग नाम दे देंगे, है ना, और ये गोल्जी कॉय को अलग नाम दे देंगे, लाइसोसोम को अलग नाम दे देंगे। फिर मैम और क्या बचा? तो भाई एक कोई लिक्विड भी तो होगा ना इसके अंदर, तो उसे भी तो नाम देना पड़ेगा। चलो अभी पूरा नहीं हुआ है, भागना नहीं है हमको कहीं। तो बात कुछ ऐसी है कि ये है हमारा सूत्रकणिका। मैम ये सूत्रकणिका थोड़ी ना है, आपने ही तो बोला था मैम कि इसे तो हम माइटोकॉन्ड्रिया बोलते हैं। भाई माइटोकॉन्ड्रिया बोल दो, अच्छा माइटोकॉन्ड्रिया ही बोलना। कुछ बच्चे इतने महान, इतने महान, इतने महान कि वो इसे माइक्रोकॉन्ड्रिया बोलते हैं। ऐसा कुछ नहीं होता है, वो माइटोकॉन्ड्रिया ही होता है, ठीक है। तो हमने क्या देखा, सूत्रकणिका। अब ये क्या है भाई, तो इसे हम बोलते हैं गोल्जी कॉय। ये क्या है हमारा, तो इसे हम कहते हैं गोल्जी कॉय। क्या बोलते हैं, तो ये है हमारा गोल्जी कॉय। ये क्या है, तो इसे हम बोलते हैं लाइसोसोम। इसे क्या बोलते हैं, लाइसोसोम, ठीक है। और, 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 और क्या बचा, लिक्विड को क्या बोलेंगे, कोशिका द्रव्य। ये क्या है बेटा हमारा, तो ये है हमारा कोशिका द्रव्य, ठीक है ना। चलो अब पूरी सेल में एक चीज और तुमको मिलेगी, और वो है वैक्यूल्स।
यानी कि पूरी, देखो अगर मैं हमारे पादप कोशिका की बेटा अगर बात करूँ ना, तो पादप कोशिका में नहीं ये बड़ी नहीं होती, ये कैसी होती है, छोटी होती है। पादप कोशिका में कैसी होती है, छोटी सी होती है। तो बस लास्ट में इसका नाम और देख लो, और इसका नाम क्या है, तो ये इधर ऐसे बनाया और मैं लिख देती हूँ इसके बारे में कि इसे क्या बोलते हैं, तो ये है वैक्यूल्स यानी कि रिक्तिकाएं। क्या बोल दूं मैं इन्हें, तो ये हो जाएंगी भाई रिक्तिकाएं। दैट्स इट. अब फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि हम बढ़ सके आगे। चलिए भाई, तो आप सभी ने जंतु कोशिका का डायग्राम बनाना तो सीख लिया है। अब एक काम करते हैं, हम प्लांट सेल को बनाना स्टार्ट करते हैं। बट उसके पहले जैसा कि आपको पता ही है कि आपके एनसीईआरटी में अगर जंतु कोशिका या पादप कोशिका की मैं बात करूं तो उनके जो डायग्राम है कुछ इस प्रकार से शो होते हैं। लेकिन आप लोग कहते हो कि मैम हमें ये बनाना नहीं आता है, हमारे लिए ये थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। सो बस उसी समस्या के समाधान के लिए मैंने आपको जंतु कोशिका बनाना सिखा दिया है। आप भी चाहें तो बिल्कुल एज इट इज़ आप उसे अपने नोट्स में बना सकते हैं, अपनी कॉपी में बना सकते हैं और आप अपने एग्जाम में भी जाकर वहां बना सकते हैं, बिल्कुल नंबर नहीं कटेंगे। उसी के साथ मैं आपको बता दूं कि अब समस्या ये है मैम कि आपने जंतु कोशिका बनाना तो सिखा दी है, लेकिन प्लांट सेल हमें अभी भी बनाना नहीं आता है। तो देखो क्या होता है कि जब भी हम इस चैप्टर को पढ़ते हैं ना, तो हमें दोनों को कंपेयर करके पढ़ना है, जंतु कोशिका को और पादप कोशिका को कंपेयर करके हमें इसे पढ़ना है। तो चलो जल्दी से हम करते हैं इसका कंपैरिजन, जिसके लिए हम अब बनाने जा रहे हैं पादप कोशिका यानी कि plant cell. So ma'am plant cell animal cell से अलग होती है? जी हाँ, बिल्कुल अलग होती है। आप सोचो कि दोनों में कोई अंतर नहीं होता है। सो, कई सारे ऐसे कोशिकांग हैं यानी कि सेल ऑर्गेनेल्स है जो केवल और केवल किस में पाए जाते हैं, जंतु कोशिका में, पादप कोशिका में, मतलब वो जंतु कोशिका में नहीं पाए जाते। तो दोनों में डिफरेंस करना बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे हरित लवक होता है, क्लोरोप्लास्ट होता है या प्लास्टिड्स होते हैं, भाई वो हमारे में नहीं पाए जाते, वो किस में पाए जाते हैं, प्लांट्स में पाए जाते हैं। सो बस वही हम पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। चलिए ध्यान से सुनिएगा। सो, अगर मैं आपसे बोलूं कि भाई इसका डायग्राम आप कैसे बनाओगे, तो कुछ इस तरीके से आपको इसे लेना है, कुछ ऐसे है ना, कुछ ऐसे है ना, और इसको कुछ ऐसे ले लेंगे, इसको कुछ ऐसे ले लेंगे और इसे कुछ ऐसे ले लेंगे। अब एक काम करते हैं, अब हमने देखा था कि हमारे शरीर की जो कोशिका थी भाई उसमें केवल और केवल क्या थी, सेल मेम्ब्रेन ही थी, कोशिका झिल्ली ही थी, लेकिन इसमें ऐसा कुछ नहीं है, इसमें डबल मेम्ब्रेन होती है। सो हमने यहाँ से एक लाइन खींची, हमने यहाँ से एक लाइन खींची, हमने यहाँ से एक लाइन खींची, यहाँ से इसे ऐसे लिया है, यहाँ से इसे ऐसे लिया है और इसे ऐसे लिया है। अब क्या होता है तो सुनो, अब होता यह है कि हमें पता चल गया कि मैम थैंक यू, आपने हमें बता दिया कि इसको एक्चुअली कैसे बनाना है। मैं आपको बताऊं, आप लोग क्या करते हो, इसमें इतना कंफ्यूज हो जाते हो कि लाइनें कितनी लेकर चलना है। मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि आपको गिन कर ही करना है, आप इसे आराम से इस प्रकार से बना सकते हैं। अब ऐसा स्ट्रक्चर बनाने के बाद आपको पता ही है कि सबसे सेंटर में क्या होती है भाई, केंद्रिका। लेकिन इसकी केंद्रिका थोड़ी इधर खिसकी हुई सी होती है और ये किसके अंदर होती है, तो ये केंद्रक के अंदर होती है। तो अपने दिमाग में छाप लो, अपने दिमाग में बैठा लो कि केंद्रक के अंदर ही क्या पाई जाती है बेटा, केंद्रिका पाई जाती है। और इसके ठीक चारों तरफ क्या होते हैं, तो इसके ठीक चारों तरफ ऐसे बिखरे हुए से ईआर होते हैं, जिन्हें हम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहते हैं, यानी कि हम जिन्हें अंतःप्रद्रव्यीय जालिका कहते हैं। सो, हमने एक चीज नोटिस करी कि आपने मैम हमें ये बताया, लेकिन ये भी दो प्रकार के होते हैं, हाँ जी होते हैं। अब इसे भी ध्यान से अगर आप देखोगे तो इसके आधे हिस्से में आपको कुछ कुछ इस तरीके से डॉट्स मिल रहे हैं, मिल रहे हैं कि नहीं मिल रहे हैं? इन्हें पता है हम क्या बोलते हैं, तो ये होते हैं राइबोसोम। वैसे मुझे इसके बताने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं पड़नी चाहिए, थोड़ी देर पहले ही तो हमने इसके बारे में डिस्कशन किया है भाई, हमने थोड़ी देर पहले ही तो इसके बारे में जाना है कि ये ईआर दो प्रकार के होते हैं, ये तो हमारे में भी थे, ये तो जंतुओं में भी थे, हमने ये चीज़ जानी थी। चलो अब एक काम करते हैं, फटाफट से हम सबके नाम लिख लेते हैं ताकि हमसे कुछ छूट ना जाए। तो हम स्टार्टिंग करेंगे बिल्कुल सेंटर वाले इस पार्ट से, है ना। ये क्या होता है, हमारी केंद्रिका होती है। और दूसरी चीज, ये वाला भाग हमारा क्या है भाई, तो ये है केंद्रक। वहीं अगर मैं बोलूं ये हिस्सा जहां ये छोटे छोटे से डॉट्स हैं यानी राइबोसोम है, आपको पता ही है, उसे हम खुरदुरी अंतःप्रद्रव्यीय जालिका कहते हैं। और जिस हिस्से में ये छोटे छोटे डॉट्स आपको नहीं दिख रहे हैं उसे हम चिकनी अंतःप्रद्रव्यीय जालिका कहते हैं। And very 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 important, वहीं अगर मैं आपसे बोलूं कि बाहर के साइड, बाहर के साइड ये क्या है, तो आप क्या कहेंगे कि मैम इसे तो हम कोशिका भित्ति कहते हैं, और अंदर के साइड ये क्या होती है, तो ये कोशिका झिल्ली होती है। चलो फटाफट से हम नाम लिखते हैं। तो ये वाला सेक्शन क्या कहलाता है, अब भी पढ़ा था, बिल्कुल कंफ्यूज मत होना कि मैम हम कैसे पहचानेंगे, तो आप पहचानोगे ऐसे कि वहां वो छोटे छोटे डॉट्स नहीं होने चाहिए, ठीक है। चलो तो इसे हम क्या बोलेंगे, तो इसे हम बोलेंगे चिकनी अंतःप्रद्रव्यीय जालिका। क्या बोलेंगे, चिकनी, चिकनी अंतः अंतः प्रद्रव जालिका। क्या बोलेंगे? चिकनी अंतः प्रद्रव जालिका। क्लियर? इसे इंग्लिश में आपको पता ही है, इसे स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हम कहते हैं। वहीं अगर मैं इस हिस्से की बात कहूं जहां एक्चुअल में, इस हिस्से की बात करूं जहां एक्चुअल में वो छोटे छोटे से डॉट्स हैं, तो चलो उसे नाम दे देते हैं। उसे क्या नाम दे सकते हैं हम? तो उसे दे सकते हैं खुरदुरी, खुरदुरी अंतः, अंतः प्रद्रव जालिका, प्रद्रव जालिका। तो क्या मेरा पॉइंट सबको क्लियर हुआ? क्या सबको मेरी ये बात समझ में आई? तो हमने चिकनी अंतः प्रद्रव जालिका को भी देखा और हमने खुरदुरी अंतः प्रद्रव जालिका को भी देखा है। इसी के साथ फटाफट से और सुनते चलिएगा। सबसे सेंटर वाला ये पार्ट क्या था? तो भाई इसे तो हम केंद्रिका कहते हैं। क्या बोलते हैं? केंद्रिका। इंग्लिश में ये क्या कहलाती है? न्यूक्लियोलस। किसके अंदर पाई जाती है? तो केंद्रक के अंदर ही क्या पाई जाती है? केंद्रिका पाई जाती है। पॉइंट क्लियर हुआ? सबसे अंदर इस वाले भाग की अगर मैं बात करूं तो इसे हम क्या बोलते हैं? तो ये होती है कोशिका झिल्ली। कौन सी झिल्ली है भाई ये? तो ये हो जाएगी कोशिका झिल्ली। और वहीं बाहर के साइड, बेटा ध्यान से सुनना, बाहर के साइड ये क्या है? तो बाहर के साइड इसे हम क्या बोलते हैं? तो ये होती है कोशिका भित्ति। इसे हम क्या बोल सकते हैं? तो ये हो जाएगी कोशिका भित्ति। कोई कंफ्यूजन, कोई समस्या, कोई डाउट? चलो वेरी गुड, बहुत अच्छे, सबको नाम समझ में आ गए होंगे। आप ध्यान से सुनो, ये जो छोटू छोटू से डॉट्स की मैं बात कर रही थी, आपको बहुत अच्छे से पता है उन्हें हम क्या बोलते हैं, तो उन्हें हम कहते हैं राइबोसोम। राइबोसोम कहाँ दिखाई देते हैं? तो ये पूरी सेल में ईआर वाले पार्ट में तो होते हैं, रफ वाले सेक्शन में, लेकिन उसी के साथ साथ भाई ये पूरी सेल में पादप कोशिका में इस तरह से बेटा बिखरे हुए भी रहते हैं। And very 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 important, पादप कोशिका में एक बड़ा सा क्या होता है? वैक्यूल होता है, जिसे हम रिक्तिकाएं कहते हैं। वहीं अगर मैं आपसे बात करूं तो इसमें क्या होती है? माइटोकॉन्ड्रिया भी मिलेगा आपको। क्या मिलेगा बेटा? माइटोकॉन्ड्रिया भी मिलेगा। पॉइंट समझ में आया कि नहीं आया? तो हमने देखा कि इसमें इस तरह से हमको क्या मिला है? माइटोकॉन्ड्रिया भी मिला है। हमें इस तरीके से इसमें क्या मिला है? माइटोकॉन्ड्रिया भी मिला है। ये ऐसा, ये ऐसा मुड़ा हुआ सा ये माइटोकॉन्ड्रिया है। इसी के साथ पूरी सेल में हमको क्या मिलेगी? गोल्जी बॉडी, गोल्जी कॉय इस प्रकार से मिलेगा।
ये है क्या गोल्जी कॉय, ये है क्या गोल्जी कॉय। और क्या होते हैं भाई, आपने हरित लवक का तो नाम सुना ही होगा। तो यस, इसमें हर जगह आपको क्या मिलेंगे बेटा, हरित लवक मिलेंगे। क्या मिलेंगे? तो यहाँ आपको मिलेंगे हरित लवक। फटाफट से हम सबको देते हैं नाम। चलो फटाफट से हम क्या देते हैं, तो हम देते हैं सभी को नाम। ये हो जाएगा हरित लवक, ये हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया। वहीं अगर मैं बात करूं, है ना, ये हमारा गोल्जी कॉय हो जाएगा। और पूरी कोशिका के अंदर एक तरल चिपचिपा पदार्थ भी होता है जिसे हम क्या बोलते हैं, कोशिका द्रव्य बोलते हैं। सो इसके अंदर हमें क्या मिलेगा, कोशिका द्रव्य। और ये वाला सेक्शन क्या होगा, तो इसे हम बोलते हैं वैक्यूल्स, यानी कि रिक्तिकाएं। क्या पॉइंट क्लियर हुआ सबको कि नहीं हुआ? भाई कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली बताते चलना आप सभी कि आप सभी को ये सेशन कैसा लग रहा है और आपको ये सेशन पसंद आ रहा है तो बस एक आपका सबसे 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 इम्पॉर्टेंट काम है इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने का, अपने हर उन दोस्तों तक पहुंचाने का जो एक्चुअल में फ्री में पढ़ना चाहते हैं। फ्री में पढ़ने के पीछे एक कारण भी है कि कई ऐसे भी स्टूडेंट्स हैं हिंदी मीडियम में, मैं तो कह रही हूँ इंग्लिश मीडियम में भी कई ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो पढ़ना चाहते हैं लेकिन भाई फाइनेंशियल प्रॉब्लम होने के कारण वो पढ़ाई नहीं कर पाते हैं, अलग से स्कूल के अलावा क्लासेस ज्वाइन नहीं कर पाते हैं। या फिर मैं ऐसा कह सकती हूँ कि वो स्कूल भी उनको उस तरीके का अच्छा नहीं मिल पाता है फाइनेंशियल प्रॉब्लम होने के कारण। तो इसका ये मतलब नहीं है कि वो बच्चा जो एक्चुअल में पढ़ना चाहता है लेकिन कुछ परिस्थितियों के कारण वो नहीं पढ़ पा रहा है, तो ऐसे हर एक बच्चे के लिए Magnet Brains Hindi medium English medium channel दोनों ही खड़ा है। Magnet Brains Hindi medium channel पर आपको सारी क्लासेस भाई हम फ्री ऑफ कॉस्ट ही प्रोवाइड कराते हैं। एक चीज और, अब ये बिल्कुल मत सोचना कि जिनके पास प्रॉब्लम है फाइनेंशियल तो बस उन्हीं के लिए क्लासेस है, नहीं, मैं तो कह रही हूँ कि अगर आपकी फाइनेंशियल प्रॉब्लम नहीं भी है तो भाई आपको फिर भी फ्री में सब कुछ मिल रहा है, तो अलग से पेमेंट करने की आवश्यकता आपको कहीं और पर भी नहीं है। देखो क्या होता है, दिमाग से चलना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, हमें स्मार्ट वर्क करना पड़ेगा। कई लोग ऐसे होते हैं कि बहुत पैसा है तो हम सब यहाँ पे कोचिंग वहाँ पे कोचिंग, पर आप थोड़ा सा कंपैरिजन करके देखिएगा जो आपको बेस्ट लगे। पर मेरा पर्सनल यही सजेशन है कि एक बार चेक ज़रूर करिएगा कि जब फ्री में सब कुछ मिल रहा है तो भाई कहीं जाने की आवश्यकता ही क्यों है। Magnet Brains Hindi medium channel है तो मैम है ना सामने, कितने प्यार से पढ़ा रही हैं, स्मार्ट बोर्ड पर पढ़ा रही हैं, डायग्राम ड्रॉ कर करके बता रही हैं मैम, एक एक चीज़ को मैम क्लियर भी कर रही हैं, तो इससे ज़्यादा तो हमें कुछ चाहिए ही नहीं, यही तो चाहिए था। तो जब हमें सब मिल रहा है तो फिर इससे बेहतर तो कुछ हो ही नहीं सकता। इसलिए इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना है और प्यारे प्यारे से कमेंट्स भी करना है, ठीक है। चलिए सब हम बढ़ते हैं फटाफट से आगे।
नाम हम लिख रहे थे तो भाई नाम लिख लेते हैं। ये वाला सेक्शन हमारा क्या होगा बेटा? साइटोप्लाज्म, जिसे हम कोशिका द्रव्य कहते हैं। क्या कहते हैं? कोशिका द्रव्य कहते हैं। वही मैं आपसे बात करूं, ये वाला पार्ट आपका क्या होगा? तो इसे हम कहते हैं भाई गोल्जी कॉय। क्या बोलते हैं? तो इसे हम गोल्जी कॉय कहते हैं। इस वाले सेक्शन की अगर मैं बात करूं तो बेटा ये क्या है? तो ये है सूत्र कणिका। इसे हम क्या बोलते हैं? तो ये हो जाएगी क्या? सूत्र कणिका। और इसके अंदर ये जो बड़ा सा हमको दिख रहा है ये वैक्यूल्स हैं, यानी हम इसे क्या बोल देंगे भाई? रिक्तिकाएं। क्या बोल सकते हैं बेटा? तो इसे हम बोल सकते हैं रिक्तिकाएं। And very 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 important ma'am ये हरा हरा सा क्या है? तो बेटा इसे हम बोलते हैं हरित लवक। कौन सा लवक? हरित लवक, जो कि क्या कहलाता है? क्लोरोप्लास्ट कहलाता है। सो आई थिंक अब किसी भी तरीके का कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए, क्योंकि मैम ने आपको क्या बनाना सिखा दिया है, तो मैम ने आपको पादप कोशिका के बारे में बता दिया है। कौन सी कोशिका? तो मैम ने आपको पादप कोशिका यानी कि प्लांट सेल के बारे में बेटा बताया है। कौन सी कोशिका के बारे में? तो मैम ने आपको पादप कोशिका के बारे में पूरा डिटेल में पढ़ाया है। पादप कोशिका, क्लियर? कहीं कोई कंफ्यूजन, कहीं कोई समस्या, कहीं कोई डाउट भाई होना भी नहीं चाहिए, किसी भी तरीके का कोई भी डाउट। और यदि हो तो कमेंट सेक्शन जिंदाबाद, कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो ये कुछ इस तरीके के स्ट्रक्चर आप अगर अपने नोट्स में भी बनाओगे तो कहीं कोई गड़बड़, कहीं कोई समस्या नहीं है। अब कंपैरिजन करते हैं, कंपेयर करके हम चीज़ों को थोड़ा सा समझते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल डायग्राम को थोड़ा ध्यान से देखिएगा, यहाँ कितनी सारी चीज़ें हैं और वो सारी चीज़ें मैंने खुद ने आपको ड्रॉ कर कर बनाई है, क्योंकि हम पता है इसे ऐसे पढ़ते हैं तो हमें समझ में नहीं आता है, पर आपके एनसीईआरटी में ये ऐसा दिया है, चिकनी अंतर्द्रव्यीय जालिका ऐसी दी है, खुरदुरी वाली कहाँ गई, कहाँ गई, कहाँ गई, ये रही खुरदुरी वाली। तो बेटर ये है कि मैम ने भी जो बताया वो हंड्रेड परसेंट सही है। चलिए अब बात आती है कि मैम ठीक है, आपने हमें डायग्राम बनाना तो सिखा दिया, आपने हमारे कॉन्सेप्ट क्लियर कर दिए कोशिका को लेकर, इसका माप, इसकी आकार और एक्स वाई जेड बहुत सारी चीजें आपने हमारे लिए क्लियर कर दी। जी हाँ, तो अब एक काम करते हैं, इसके संरचनात्मक संगठन की तरफ चलते हैं। तो क्या तैयार हो? चलो। सो कोशिका का संरचनात्मक संगठन हम देखते हैं। सरल सूक्ष्मदर्शी से देखने पर किसी कोशिका में मुख्यतया निम्न तीन भाग दिखाई देते हैं। मेरी बात ध्यान से देखिएगा, सुनिएगा कि अगर हम सिंपल माइक्रोस्कोप से देखते हैं, यानी कि सरल सूक्ष्मदर्शी की सहायता से देखते हैं, क्योंकि कोशिका को भाई हम हमारी नग्न आंखों से नहीं देख सकते। अगर मैं आपसे बोलूं कि मैंने ये हाथ कट करा है और मुझे कोशिका दिखाई दे रही है तो नहीं दिखाई देगी। जैसे अगर मैं इस स्टाइलस को बोलूं कि ये बहुत सारे एटम यानी परमाणु से मिलकर बना है, तो अगर मैं इसके इतने टुकड़े कर दूं कि एक पॉइंट ऐसा आ जाए कि केवल और केवल सबसे लास्ट में यही बचेगा, तो अब आप कहोगे मैम ये तो दिखाई दे रहा है, बेटा नहीं दिखाई देगा, एक्चुअली वो इससे छोटा मैं बना नहीं सकती इसमें, पर एटम्स भी इतने छोटे होते हैं कि हम उसे नहीं देख सकते, हम उन्हें अपनी नग्न आंखों से नहीं देख सकते। तो वैसे कोशिका का होता है। सो सरल सूक्ष्मदर्शी से देखने पर किसी कोशिका में मुख्यतया निम्न तीन भाग दिखाई देते हैं, जैसे एक प्लाज्मा झिल्ली दिखाई देती है, केंद्रक दिखाई देता है और कोशिका द्रव्य दिखाई देता है। इतनी सारी चीजें इसमें दिखाई देती हैं। अब हमें ये तीन प्रमुख भागों को सबसे पहले पढ़ना होगा कि ये प्लाज्मा झिल्ली क्या होती है, हमारे कोशिका, हमारे शरीर की कोशिका, पादप की कोशिका में अंतर कैसे करेंगे हम, केंद्रक कहाँ दिखाई देता है, वैसे लोकेशन तुम्हें पता है। ये डायग्राम पढ़ने के बाद I am damn sure कि आपको कॉन्सेप्ट, मतलब पता है क्या होगा कि मैं बार बार केंद्रक, प्लाज्मा झिल्ली, कोशिका झिल्ली बोलूंगी तो तुम रिलेट कर पाओगे कि अच्छा मैम पता है किसकी बात कर रही है, मुझे पता है मैम किसकी बात कर रही हैं। सो बस वही हमें यहाँ जानना है और वही मैं आपको बता रही हूँ। कोशिका द्रव्य अभी हमने देखा ही कहाँ पाया जाता है। कोशिका के अंदर होने वाले समस्त क्रियाकलाप तथा उसकी बाह्य वातावरण से पारस्परिक क्रियाएं इन्हीं भागों के कारण संभव होती हैं। मतलब ये मेन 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 पार्ट्स होते हैं। प्लाज्मा झिल्ली है ना, ये एक तरीके से हमारी कोशिका को स्ट्रक्चर देने में हेल्प कर रही है। केंद्रक की बात करें भाई, न्यूक्लियस पूरे कोशिकांग को, सेल ऑर्गेनेल को कंट्रोल करके रखने का काम करता है। अगर दोनों ही कोशिका में, चाहे पादप में चाहे हमारे में, केंद्रक ना हो तो फिर पता नहीं क्या हो। तो केंद्रक की वजह से हमारे सारे कोशिकांग नियंत्रित होते हैं, कंट्रोल होते हैं, और वही कोशिका द्रव्य। अच्छा एक बात बताओ, अगर इसके अंदर वो लिक्विड, तरल, चिपचिपा पदार्थ नहीं होगा तो क्या होगा? बहुत बड़ी दिक्कत होगी, बहुत बड़ी होगी दिक्कत, क्योंकि इसके अंदर एक तरल चिपचिपा पदार्थ का होना अति अति आवश्यक होगा। देखो ना होने से क्या होगा ना, ये सारे एक ही जगह इकट्ठा हो जाएंगे। मैं ये भी नहीं बोल सकती कि इसके अंदर पानी है, पानी वानी नहीं होता, जेली नुमा पदार्थ होता है, जेली लाइक सब्सटेंस इसमें होता है। चलिए और समझिएगा कहाँ तक हो गया था, तो हमने ये चीज जानी। और सुनिएगा, अब हम एक एक करके पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आते हैं हम प्लाज्मा झिल्ली, या जिसे हम क्या बोलते हैं, कोशिका झिल्ली कहते हैं। तो सुनो, प्लाज्मा मेम्ब्रेन और सेल मेम्ब्रेन की भाई अगर मैं बात करूं, क्या बोल रही हूं कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन या फिर सेल मेम्ब्रेन की अगर मैं बात करूंगी तो मैम ये कैसा दिखाई देता है, तो तुम देख तो पा ही रहे होगे इसका स्ट्रक्चर। जैसे सुनो, ये कोशिका की सबसे बाहरी परत होती है जो कोशिका के घटकों को बाहरी पर्यावरण से अलग करती है। लेकिन मैम सबसे बाहरी परत तो कोशिका भित्ति होती है ना जी ना, ये जो बाहरी परत कोशिका भित्ति होती है ये तो प्लांट्स में होती है। अगर ये बोल रहे हैं कि यह कोशिका की सबसे बाहरी परत होती है तो किस कोशिका का बोल रहे हैं? तो सिंपली हमें समझ में आ रहा है कि ये बात कर रहे हैं जंतु कोशिका की, यानी कि हमारे शरीर की कोशिका की। तो हमने जाना, क्या जाना कि यह कोशिका की सबसे बाहरी परत होती है जो कोशिका के घटकों को, किसे भाई, तो जो कोशिका के घटकों को बाहरी पर्यावरण से अलग करने का काम करती है। प्लाज्मा झिल्ली कुछ विशेष पदार्थों को ही अंदर या बाहर प्रवेश करने देती है एवं अन्य पदार्थों की गति को रोकती भी है, मतलब बाकियों को रोकने का भी काम करती है, दूसरे अन्य पदार्थों को। इसलिए कोशिका झिल्ली को किस नाम से जानते हैं? अर्ध पारगम्य झिल्ली या वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली के नाम से भी जाना जाता है। इसे चयनात्मक पारगम्य झिल्ली भी बोल सकते हो। इंग्लिश में सेलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन ही भी इसे हम कहते हैं। अब कोई आपसे कहेगा कि इसे अर्ध पारगम्य झिल्ली, चयनात्मक पारगम्य झिल्ली, वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली क्यों कहते हैं, तो आप बता सकना। सबसे पहले तो दिमाग में बैठा लो कि ये प्लाज्मा झिल्ली दोनों ही जगह है, हमारे शरीर की कोशिका, पादप की कोशिका, लेकिन अंतर क्या है, वहां पर दूसरे नंबर पर है और हमारे में एक ही होती है, पहले नंबर पर ही ये पाई जाती है। दूसरी चीज कि यही चूज करती है, यही डिसाइड करती है कोशिका से क्या अंदर आना है, मतलब क्या बाहर से कोशिका में जाना है, क्या कोशिका से बाहर जाना है, उन पदार्थों के आदान प्रदान में चूज करने का काम ही यही करती है। ऐसा थोड़ी ना कि मुंह उठाया कुछ भी अंदर आ गया और बाहर चला गया, ना जी ना, ये चूज करेगी, चयन करेगी, तभी पदार्थ अंदर बाहर हो सकते हैं। इसलिए इसे अर्धपारगम्य झिल्ली के नाम से जाना जाता है। एक चीज और, ये पतली होती है, मुलायम होती है, इस बात का भी विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा, रखिएगा। बाकी कुछ इस तरीके से सैंडविच के फॉर्म में, सैंडविच के रूप में दिखाई देती है। और पादप कोशिका में तो, मतलब ये कोशिका में तो आपको दिख ही रहा होगा कि बाहर के साइड ये होती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आते हैं। ये हमने अभी तो इसके बारे में जाना है, अभी पूरा नहीं हुआ है ना, ये मैं सोचना हो गया। प्लाज्मा झिल्ली लचीली होती है, भाई फ्लेक्सिबल तो होगी ही होगी ना। और कार्बनिक अणुओं जैसे किसकी बनी होती है, प्रोटीन और लिपिड की बनी होती है। अब मेरी बात सुनो, ये तुम्हें न जाने कितनी बार क्वेश्चन पूछा जाएगा कि भाई ये प्लाज्मा झिल्ली बनी किसकी है। सिंपली बता देना कि ये बनी होती है प्रोटीन और लिपिड की। हमारे शरीर में, हमारे शरीर की कोशिका की जो प्लाज्मा झिल्ली, जो कोशिका झिल्ली होती है वो किसकी बनी होती है, सो वो प्रोटीन और लिपिड की बनी होती है। प्लाज्मा झिल्ली की संरचना को हम केवल इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी से ही देख सकते हैं। हाँ जी, हम सोचे भाई कोशिका नहीं देख सकते हो तो तुम इसको कहाँ से देखोगे, इसे देखने के लिए भी हमें किसकी जरूरत पड़ेगी, माइक्रोस्कोप। लेकिन कौन सा माइक्रोस्कोप, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी। पॉइंट क्लियर हुआ, बात समझ में आई? चलो चलो भाई फटाफट से अब हम बढ़ते हैं आगे। प्लाज्मा झिल्ली या कोशिका झिल्ली की कहानी क्लियर, पक्का क्लियर, ये भी क्लियर। चलिए तो अब हम बढ़ेंगे आगे, थोड़ा सा आगे हम बढ़ते हैं, इसके कार्य हम जानते हैं, ठीक है। सो प्लाज्मा झिल्ली के काम क्या होते हैं, फंक्शंस ऑफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तो इसके निम्नलिखित कार्य होते हैं, जैसे ये कोशिका को एक निश्चित आदा आकार प्रदान करती है। अगर कोई तुमसे बोले कि एक सेल को शेप या साइज किसने दिया, या मैं कहूँ एक कोशिका को एक फिक्स्ड शेप प्रोवाइड कराने का काम किसने किया, तो आप क्या बोलेंगे कि भाई हमें पता है ना वो किया है प्लाज्मा झिल्ली ने। तो मेरी बात बहुत ध्यान से सुनिएगा, प्लाज्मा झिल्ली के कार्य इसके निम्नलिखित कार्य होते हैं। यह कोशिका को एक निश्चित आकार प्रदान कराती है। जैसे सुनो, जैसे सुनो, ये तुम्हारे सामने पादप कोशिका है भाई, प्लांट सेल है, इसको ये प्रॉपर शेप देने में हेल्प करी ना। वहीं मैं तुमसे कहूंगी हमारे शरीर की कोशिका, वहीं अगर मैं तुमसे बोलूं कि हमारे शरीर की कोशिका, किसकी कोशिका भाई, तो हमारे शरीर की कोशिका जो कुछ इस प्रकार के आकार की होती है, एक कोई निश्चित आकार नहीं है, लेकिन यही आकार कौन प्रोवाइड कराता है, तो वो प्लाज्मा झिल्ली ही करती है। यह कोशिकांगों को सुरक्षा प्रदान करती है। हमारे कोशिका के जितने भी अंगक हैं, हमारे इस कोशिका के अंदर जितने भी अंगक है उसे प्रोटेक्ट करके रखने का काम, उसे सुरक्षा देने का काम कौन करती है, तो वो हमारी प्लाज्मा झिल्ली, प्लाज्मा मेम्ब्रेन ही करती है। कौन करती है? प्लाज्मा झिल्ली यानी प्लाज्मा मेम्ब्रेन करती है। चयनात्मक पारगम्य होने के कारण यानी कि सेलेक्टिवली परमिएबल होने के कारण यह चयनित या विशिष्ट आयनों या पदार्थों को ही कोशिका के अंदर या बाहर प्रवेश करने देती है, जो कि मैंने अभी आपको बताया ही है। यह कोशिका में पदार्थों के परिवहन को नियंत्रित यानी कंट्रोल भी करती है। ऐसा नहीं है कि कुछ भी अंदर आ रहा है और कोशिकांग से बाहर जा रहा है, ना जी ना, ये चूज करेगी क्या आना चाहिए क्या जाना चाहिए। चलिए चलिए आई थिंक आपको बहुत अच्छे से चीजें समझ में आ रही होंगी। अब हम इसी में जानते हैं झिल्ली या कला के पार परिवहन यानी कि ट्रांसपोर्ट अक्रॉस दी मेम्ब्रेन। सुनो, कला के पार परिवहन ऊर्जा के व्यय यानी कि सक्रिय परिवहन या फिर बिना ऊर्जा के व्यय जिसे हम क्या बोलेंगे, निष्क्रिय परिवहन के द्वारा होता है। तो ये बहुत छोटी छोटी सी बात है, ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं है कि मैं बोलूँ कि बहुत ही ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है, तो नहीं, ऐसा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वाला ये नहीं है, ठीक है ना। चल नेक्स्ट आते हैं, वेरी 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 इंपॉर्टेंट, तुम्हें इसमें विसरण के बारे में भाई जानना ही पड़ेगा। और सुनो, जैसे प्लाज्मा झिल्ली, अगर मैं तुमसे कहूँ कि थोड़ा इंपॉर्टेंट है या बहुत इंपॉर्टेंट है, तो भाई है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट, और उसी के अंदर तुम्हें ये विसरण के बारे में पढ़ना है, डिफ्यूजन के बारे में पढ़ना है। मैंने तुम्हारी एनसीईआरटी में कुछ एमसीक्यूज, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जब देखे तो मैं आपको बता दूं ये इतना इंपॉर्टेंट है कि तुम्हें ये बहुत बार इसके क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो चलो हम डिफ्यूजन यानी विसरण के बारे में समझते हैं कि ये क्या प्रोसेस होती है, इसके भी पार्ट्स होते हैं क्या, इसके भी भाग होते हैं क्या, वो भी हम जानते हैं। ठीक है, चलो। सो विसरण द्वारा झिल्ली के पार परिवहन, और ये विसरण पढ़ना कहाँ पर है, सेल मेम्ब्रेन में, कोशिका झिल्ली में हमें इसे पढ़ना है। ठीक है, चलो। सो विसरण फर्स्ट ऑफ ऑल कैसी प्रोसेस होती है, तो ये एक स्लो प्रोसेस होती है। हम सोचें कि हमारे जैसे कोशिका के अंदर जितने कोशिकांग होते हैं, जैसे ये सारे कोशिकांग की अगर मैं बात करूं, ये बहुत तेजी से काम करते हैं, हाँ करते हैं, और इन सबका काम करना हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन अगर मैं आपसे बोलूं कि विसरण एक ऐसी प्रक्रिया, कैसी प्रक्रिया है, तो हम कहेंगे थोड़ी सी स्लो प्रोसेस ये होती है। इसमें ऊर्जा व्यय नहीं होती है। अगर मैं ऊर्जा की बात करूं तो वो यहाँ पर व्यय उसका नहीं होता है। हम ऐसा बोल सकते हैं कि ऊर्जा ऊर्जा खर्च नहीं होती है तथा यह जीवित तंत्र पर भी निर्भर निर्भर नहीं करती है। इसी के साथ ये वह प्रक्रिया है जिसमें द्रव, गैस तथा विलेय के अणु उनके अधिक सांद्रता वाले क्षेत्र से कम सांद्रता वाले क्षेत्र की ओर तब तक निष्क्रिय रूप से गति करते रहते हैं जब तक दोनों क्षेत्रों में अणुओं की सांद्रता समान नहीं हो जाती। इस पूरी कहानी को मैं बहुत ही शॉर्ट में आपको बताती हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल ये द्रव अवस्था में या गैसीय अवस्था में या फिर विलेय के अणु के रूप में अधिक से निम्न की ओर चलते हैं। हमेशा ये ध्यान रखना कि ये हमेशा अधिक सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर चलते हैं, उच्च से निम्न की ओर चलने का ये काम करते हैं। पॉइंट समझ में आया? पॉइंट क्लियर हुआ? चलो, तो ये पूरी कहानी को ऐसे रटना नहीं है, मैम ने बस मेन पॉइंट आपको बोला है कि सुनो तुम कंफ्यूज मत हो, कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, इसलिए ध्यान रखना कि ये अधिक सांद्रता, रुकियो जरा, रुको रुको रुको, हाँ, कि ये अधिक सांद्रता वाले क्षेत्र से कम सांद्रता वाले क्षेत्र की ओर तब तक निष्क्रिय रूप से गति करते हैं जब तक उसका जो बैलेंस, मतलब वो बैलेंस ना हो जाए, वो बिल्कुल इक्वल ना हो जाए, तब जब तक वो जो है अधिक से निम्न की ओर चलते हैं। ठीक है, चलिए तो अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट, उसी के आगे विसरण जो है, सुनते चलना, विसरण गैस व द्रव से स्पष्ट रूप से परिलक्षित होता है, जबकि ठोस में विसरण कुछ अंश तक ही संभव होता है। अब क्वेश्चन ये उठता है कि मैम ये डिफ्यूजन की जो प्रोसेस है, ये जो विसरण होता है, हाँ हमें समझ में आ गया कि एक स्लो प्रोसेस होती है और अधिक से निम्न की ओर चलती है, ज्यादा से कम की ओर आएगी और ज्यादा से कम की ओर आएगी तो ये बैलेंस करेगी, यानी कि समान रूप से आएगी। और हमें एक चीज और पता चली कि जो विसरण होगा, डिफ्यूजन होगा मैम, वो किस में होगा, गैस व द्रव में ही होगा, सॉलिड में भी होगा क्या? सॉलिड में इसके होने के चांसेस मतलब कैसे होते हैं, बहुत कम होते हैं। तभी तो यहाँ लिखा है कि विसरण गैस व द्रव में स्पष्ट रूप से परिलक्षित होता है, जबकि ठोस में विसरण कुछ अंश तक ही संभव है, मतलब कुछ अंश तक, ना के बराबर हम बोल सकते हैं, ठीक है। चलो इसका फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, है ना। चलिए भाई, तो आई थिंक आप सभी ने स्क्रीनशॉट तो ले ही लिया होगा। अब हम फटाफट से आगे बढ़ते हैं, है ना। एग्जाम्पल से समझते हैं, उदाहरण से हम समझते हैं, क्योंकि इसके भी ना अंदर जाके हमें पढ़ना होगा। विसरण में भी ना बहुत सारे प्रकार होते हैं। और क्या मैम वहां से एमसीक्यूज आते हैं, क्वेश्चंस आते हैं, मैं तो कह रही हूँ सब बनता है, चाहे वो एमसीक्यूज हो चाहे वो एमआईक्यूज हो, कुछ भी क्यों ना हो। सो सुनो, उदाहरण के लिए CO2, CO2 मतलब कार्बन डाइऑक्साइड, कोशिकीय अपशिष्ट पदार्थ जिसका निष्कासन कैसा होता है, आवश्यक होता है। इसका निकलना, निष्कासन होना बहुत आवश्यक है। तो CO2 कोशिका के भीतर उच्च सांद्रता में एकत्रित हो जाती है और बाह्य कोशिकीय वातावरण में CO2 की सांद्रता कोशिका के भीतर की अपेक्षा कैसी होती है, निम्न होती है। तो ये उसमें क्या काम करेगी, मिलने का काम करती है। इसी के साथ साथ अतः सांद्रता में इस अंतर के कारण CO2 विसरण द्वारा कोशिका से बाहर चली जाती है, क्योंकि बाहर CO2 की सांद्रता कोशिका के अंदर की सांद्रता से कैसी है, कम है। तो बाहर जो कोशिका के अंदर जो CO2 था वो कहाँ जाकर मिल जाती है, बाहर, बाह्य वातावरण के CO2 से जाकर मिल जाती है। इसी प्रकार जब कोशिका के भीतर की सांद्रता निम्न होती है तो O2, अब मान लो कि कोशिका के अंदर की सांद्रता ही कैसी हो गई है, कम हो गई है, है ना, निम्न हो गई है, ठीक है, तो O2 ऑक्सीजन विसरण द्वारा वायुमंडल से कोशिका के भीतर प्रवेश कर जाती है। मतलब फिर वहां से जो हमारे एटमॉस्फेयर में जो O2 है वो विसरण की प्रक्रिया के द्वारा कहाँ पर प्रवेश करेगी, कोशिका के अंदर। गैसीय विनिमय के, यानी कि जो गैसेस एक्सचेंज हो रही हैं कि कभी वो अधिक सांद्रता से निम्न की ओर जा रही हैं, तो कभी CO2 की ही कमी हो गई कोशिका के अंदर तो हमें O2 को बुलाना पड़ा, तो गैसेस एक्सचेंज हुई ना, गैसों का विनिमय हुआ ना, तो गैसीय विनिमय के अतिरिक्त विसरण द्वारा जीवों को वातावरण से पोषण भी प्राप्त होता है, ठीक है। चलिए अब बात आती है कि ठीक है मैम, हमें समझ में आ गया विसरण क्या होता है, डिफ्यूजन क्या होता है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये एक स्लो चलने वाली प्रोसेस होती है, अधिक सांद्रता से उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर गमन करती है और ये बैलेंस करने का काम करती है, समान रूप से समान अवस्था में आने का काम करती है। हमने ये चीज भी देखा कि बाह्य वातावरण से आंतरिक वातावरण में गैसों का विनिमय कैसे करती है। सो यस, इसमें किसका ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है, तो इसमें विसरण का होता है। नेक्स्ट आते हैं अगले पार्ट की तरफ, ऑस्मोसिस। मैम ये परासरण क्या होता है, ये दूसरा वर्ड मैं आपके सामने लेकर आई हूँ। ये परासरण क्या होता है उसको समझने के पहले थोड़ी सी कहानी समझते हैं। और कहानी कुछ इस तरीके से है कि जब आप इसे एनसीईआरटी से पढ़ोगे ना, जैसे मैं आपके नोट्स ये इसका कंटेंट बना रही थी, कंटेंट निकाल रही थी, तो मैंने एक चीज़ नोटिस नोटिस करी थी कि एनसीईआरटी में इसका जो कंटेंट है ना वो इतना मिक्सअप है, उन्होंने परासरण को विसरण में पूरी तरीके से मिक्स करके बताया है। मतलब हम कहीं ना कहीं उसको फाइंड नहीं कर सकते हैं कि कहाँ परासरण की बात चल रही है, कहाँ विसरण की। एनसीईआरटी में चीज़ें सही हैं, लेकिन कई चीज़ें ऐसी मिक्सअप करके दी हैं कि आप पढ़कर उसे कंफ्यूज हो जाते हो। पर मैं आपको बता दूं, बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं होगा, सारी चीज़ें आपके सामने हैं। पहले हमने क्या जाना, डिफ्यूज़न के बारे में, परासरण के बारे में, विसरण के बारे में। अब हम किसके बारे में जा रहे हैं, ऑस्मोसिस के बारे में, यानी परासरण के बारे में। दोनों वर्ड कैसे होते हैं, अलग अलग होते हैं। विसरण में, परासरण में इधर से लेकर इधर तक का अंतर, जमीन से लेकर आसमान तक का, जमीन नीचे आएगी आसमान ऊपर, तो ये अंतर होता है। अब कई बच्चे क्या सोचते हैं कि दोनों एक ही चीज है, मैम विसरण परासरण एक ही है, ना जी ना, दोनों अलग अलग होते हैं। ठीक है, सुनो, परासरण एक विशेष प्रकार की विसरण प्रक्रिया है। ये नहीं बोला है कि विसरण ही है, ना जी ना, उनने ये बोला है कि ऑस्मोसिस क्या होती है, तो ये एक प्रकार की विसरण प्रक्रिया होती है, डिफ्यूजन प्रोसेस होती है। इसमें जल एक अर्धपारगम्य झिल्ली से पृथक होकर अधिक सांद्रता वाले क्षेत्र से कम सांद्रता वाले क्षेत्र की ओर विसरित होता है। हमने ऐसा कुछ तो नहीं पढ़ा था, हमने इस विसरण में ये पढ़ा था कि ये गमन तो करता है लेकिन उच्च से निम्न की ओर करता है। हमने यहाँ पर भी ये चीज जानी, पर एक वर्ड आ गया यहाँ पर एक नया, और वो क्या आ गया है, अर्धपारगम्य झिल्ली। इंग्लिश में इसे हम क्या बोलते हैं, तो बेटा इंग्लिश में ये होगा सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। क्या होगा, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। क्या मेरा पॉइंट क्लियर हुआ सबको? तो हमने क्या देखा कि यहाँ पर उच्च से निम्न की ओर तो जा रहे हैं, लेकिन बीच में क्या मिल गई, एक अर्ध पारगम्य झिल्ली मिल गई। अब सुनो, परासरण हमेशा एक पारगम्य या अर्ध पारगम्य के द्वारा ही होता है, बिना इसके परासरण नहीं हो पाएगा। डिफ्यूजन में तो ऐसा कुछ था ही नहीं, हमने विसरण में तो ऐसा कुछ देखा नहीं था, लेकिन परासरण में इनका होना आवश्यक है। ठीक है, और सुनो, कोशिका कला के पार जल का परिवहन जल में घुलित पदार्थों की सांद्रता पर भी निर्भर करता है। तो कोशिका कला की यहाँ पर बात चल रही है, दैट मीन्स यहाँ सेल मेम्ब्रेन हम बोल सकते हैं, न्यूक्लियर सेल मेम्ब्रेन ही हम इसे बोल सकते हैं, क्योंकि कला मतलब वो मेम्ब्रेन के फॉर्म में ही काम करती है, झिल्ली के रूप में ही काम करती है। ठीक है, चलो नेक्स्ट आते हैं आगे। एक कोशिकीय स्वच्छ जलीय जीव व अधिकांश पादप कोशिकाएं परासरण द्वारा जल प्राप्त करते हैं। एक कोशिकीय स्वच्छ जलीय जीव की बात चल रही है। जलीय जीव को हम इंग्लिश में एक्वियस एनिमल बोल सकते हैं, है ना। और एक कोशिकीय लिखा है जिसे हम यूनिसेलुलर बोलते हैं। यूनिसेलुलर का मतलब अब मुझे बताने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, हमने अभी थोड़ी देर पहले ही पूरा एक कोशिकीय को बहुकोशिकीय से अलग कर कर पढ़ा था, क्योंकि दोनों में क्या होते हैं, काफ़ी अंतर होते हैं। हम क्या कहलाते हैं, बहुकोशिकीय कहलाते हैं। प्लांट्स क्या कहलाते हैं, बहुकोशिकीय कहलाते हैं। एक कोशिकीय में दूसरे जीव आते हैं, वो जीव आते हैं वे ऑर्गेनिजम्स जिनके बॉडी का स्ट्रक्चर या जिनमें केवल एक सिंगल सेल होती है, केवल एकल कोशिका ही पाई जाती है। वहीं बहुकोशिकीय में क्या होती है, बहुत सारी कोशिकीय जीव आते हैं, ठीक है, बहुत सारी कोशिका जो है वो उनमें पाई जाती हैं, जैसे हम आ गए, जैसे प्लांट्स आ गए, ये सब। लेकिन यहाँ एक वर्ड मेंशन है कि एक कोशिकीय स्वच्छ जलीय जीव व अधिकांश पादप कोशिकाएं, मतलब ज़्यादातर जो प्लांट सेल्स होती हैं ना, उनमें कौन सी प्रोसेस चलती है, तो उसमें ऑस्मोसिस ही चलती है, परासरण प्रक्रिया ही चलती है, जिसमें अर्धपारगम्य झिल्ली द्वारा सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के द्वारा, जैसे मान लो कि ये सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है, ये एक ऐसी मेम्ब्रेन होगी जिसके थ्रू मान लीजिए कि यहाँ पर कोई पदार्थ है और यहाँ पर कोई पदार्थ है, इसमें कैसा पदार्थ है, ज़्यादा मात्रा में है, इसमें वो पदार्थ कैसा है, ज़्यादा मात्रा में है, या मैं ऐसा कहूँ कि इसकी सांद्रता कैसी है, हाई यानी कि उच्च, और इसकी सांद्रता कैसी है, निम्न है। तो ये उच्च से निम्न की ओर क्या करेगा, गमन करेगा, जाने का काम करेगा। लेकिन किसकी सहायता से, तो बीच में क्या पाई जाएगी, एक पारगम्य झिल्ली, अर्ध पारगम्य झिल्ली। आपको बहुत अच्छे से अर्ध पारगम्य के बारे में पता ही है कि अर्ध पारगम्य झिल्ली कुछ पदार्थों को आने और जाने में बिल्कुल हेल्प करने में हेल्प, मतलब ये सहायता करती है। मतलब अर्ध पारगम्य झिल्ली है, ये पतली तो है, मुलायम तो है, लेकिन ये कुछ पदार्थों को यहाँ से यहाँ आने में सहायता करेगी। क्या ये वाला इधर जा सकता है? नहीं, वहां परासरण प्रक्रिया नहीं होगी। परासरण कब होता है, जब वो उच्च से किसकी तरफ जाता है, निम्न की तरफ जाता है, ठीक है। चलो, पादप मूलों द्वारा जल का अवशोषण परासरण का ही एक उदाहरण होता है। परासरण की प्रक्रिया कोशिका को विभिन्न सांद्रता वाले विलयन में रखकर देखी जा सकती है, मतलब अलग-अलग सांद्रता वाले विलयन में, सॉल्यूशन में रखकर भी हम इसे चेक कर सकते हैं कि कहीं किसी की कम सांद्रता है, कहीं किसी की ज़्यादा है, कहीं मीडियम लेवल भी है। किसी भी प्रकार की सांद्रता वाले विलयन, विलयन बोले तो भाई सॉल्यूशन की बात चल रही है, वो किसी भी चीज़ का सॉल्यूशन हो सकता है, ठीक है। चलो, अभी ये कहानी कंप्लीट नहीं हुई है, क्यों? क्योंकि ये भी कई प्रकार के होते हैं। जैसे सुनो, अगर मैं बात करूं तो एक होता है अल्प परासरी विलयन, एक होता है समपरासरी विलयन, ठीक है। और इसी के आगे एक अति परासरी विलयन भी आपको मिलेगा, बाकी तो फिर कोशिका भित्ति आएगी। अब सुनो, अब क्या है कि ये विलयन को भी क्यों पढ़ना पड़ रहा है, तो मेरे ख्याल से आपके एनसीईआरटी में कुछ कुछ लिखा है इसके बारे में, पूरा तो नहीं लिखा है, लेकिन मैं कह रही हूँ कि अगर ये वर्ड भी लिखा है ना तो भी तुमको पढ़ना पड़ेगा। मैं तो कह रही हूँ कि ये केवल अल्पपरासरी विलयन नाम भी लिख दिया होगा तो भी तुम्हें इसकी कहानी जाननी पड़ेगी। तो बात कुछ ऐसी है कि हम तीनों सॉल्यूशन, तीनों विलयन के बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं अल्पपरासरी विलयन से। तो ऐसे विलयन की सांद्रता कोशिका के विलयन की अपेक्षा कैसी होती है, कम होती है। मतलब कोशिका का जो विलयन होता है उसके कंपैरिजन में ये कैसी होती है, कम। ऐसे विलयन में कोशिका को रखने से जल कोशिका के अंदर प्रवेश करेगा, मतलब कोशिका के अंदर ही पानी चला जाएगा और कोशिका क्या होगी, फूल जाएगी। और इस प्रक्रिया को हम अंतः परासरण कहते हैं। Very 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 important, endosmosis के नाम से ये जाना जाता है, जहां पर कोशिका के अंदर जल का जो है विनिमय हो जाएगा। विनिमय मतलब तो क्या एक्सचेंज होता है, तो विनिमय नहीं बोलेंगे, गमन बोलेंगे कि जल जो है वो कोशिका के अंदर चला जाता है और वो जो कोशिका होती है वो फूल जाती है। इस पूरे प्रोसेस को आप अल्पपरासरी विलयन के अंदर लेकर जाओगे, लेकिन नाम क्या दिया है इसके लिए, तो इसे हम अंतः परासरण कहते हैं। बात समझ में आई, हुआ क्लियर कि नहीं हुआ? नेक्स्ट है समपरासरी विलयन। थोड़ा सा क्या इनके नाम डिफिकल्ट है, थोड़ा सा ना इनके नाम थोड़े से डिफिकल्ट है, बाकी ये है ऐसा कुछ नहीं है कि समझ में ही नहीं आएगा, थोड़ा सा कोशिश करनी पड़ेगी। समपरासरी विलयन ये ऐसे विलयन है जिनकी सांद्रता कोशिका द्रव्य की सांद्रता के समान होती है। कोशिका द्रव्य बोले तो ये अभी पढ़ा था हमने, हमने ये डायग्राम बनाया, ये पूरा जो फैला हुआ है ना, मतलब जितने भी कोशिकांग है ये किसमें है भाई, तो ये कोशिका द्रव्य में ही तो है, जो कि जेली नुमा पदार्थ होता है। मैं बताऊं, अगर ये कोशिका द्रव्य में नहीं फैला होगा ना, एक लिक्विड इसमें नहीं होगा, ये सारे इकट्ठा होकर एक प्लेस पे आ जाएंगे। तो इसलिए इसमें क्या पाया जाता है, कोशिका द्रव्य पाया जाता है। तो क्या बोल रहे हैं ये समपरासरी विलयन क्या होता है, तो ये ऐसे विलयन हैं जिनकी सांद्रता, जिसकी सांद्रता जो कोशिका द्रव्य है यानी कि जो साइटोप्लाज्म है उसकी सांद्रता के ही समान ये होती है। जब कोशिका को ऐसे विलयन में रखते हैं तो जल का कोई आदान प्रदान नहीं हो पाता है, मतलब यहाँ पे वाटर जो है वो एक्सचेंज नहीं हो पाएगा, जिसके फलस्वरूप कोशिका के आकार, आकार तथा उसके जीव द्रव्य एवं कोशिका के भार में भी कोई चेंज नहीं हो पाएगा, मतलब पदार्थ ही नहीं आ, आ जा पा रहे हैं। इसी के साथ नेक्स्ट आते हैं और सबसे लास्ट हम इसे पढ़ते हैं, फिर हम कोशिका भित्ति की तरफ चलेंगे। अतिपरासरी विलयन क्या होते हैं, तो ऐसे विलयन की सांद्रता कोशिका द्रव्य की सांद्रता से अधिक होती है। इसके पहले वाली कम थी और ये वाली कैसी होगी, अधिक होगी। अतः कोशिका इस विलयन में रखने से कोशिका के अंदर से जल निकलकर बाहरी विलयन में प्रवेश कर जाता है, जिससे जो कोशिका है वो सिकुड़ जाती है और इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, बहिःपरासरण कहते हैं। क्या कहते हैं, बहिःपरासरण कहते हैं। चलो अब ले लो फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट, फिर कोशिका भित्ति हम पढ़ेंगे।
चलिए भाई, तो हमने बहुत अच्छे से विलयन, परासरण, विसरण सबके बारे में जान लिया है। अब हम करते हैं, अब हम बढ़ते हैं आगे और हम जानते हैं कोशिका भित्ति के बारे में, यानी कि ये सेल वॉल क्या काम करती है, क्योंकि प्लाज्मा मेम्ब्रेन का क्या काम होता है, उसके अंदर विसरण परासरण कैसे होता है, क्योंकि विसरण तो उसमें नहीं होता है, परासरण जरूर होता है, डिफ्यूजन नहीं, ऑस्मोसिस की प्रोसेस होती है। तो ध्यान से सुनना, कोशिका भित्ति पहली बात तो उपस्थित किस में होती है, प्रेजेंट किस में होती है, तो जस्ट अभी हमने डायग्राम ड्रॉ किया था, हमने पादप कोशिका, जंतु कोशिका बनाया तो हमें पता चला कि भाई ये हमारे में तो नहीं पाई जाती। कोशिका भित्ति किस में पाई जाती है, तो ये प्लांट में पाई जाती है, हमारे में नहीं पाई जाती। आउटर मोस्ट लेयर होती है या इनर मोस्ट लेयर होती है, बाह्य परत होती है या आंतरिक परत होती है, तो ध्यान से सुनिएगा, बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा। अगर मैं बात करूं कोशिका भित्ति की, तो पादप कोशिका बेटा हमने कुछ ऐसे बनाई थी, कुछ ऐसे ही ड्रॉ किया था ना, और फिर हमने देखा था कि इसके बाहर यहाँ ये कुछ ऐसे निकला हुआ था, है ना, ये कुछ ऐसे ही था, है ना। और फिर हमने एक बात जानी थी, क्या जाना था, हमें एक बात ये पता चली थी कि इसे हम क्या बोलते हैं, तो सबसे बाहर वाला बेटा जो ये हिस्सा था इसे हमने नाम दे दिया था कोशिका भित्ति। यही थी कोशिका भित्ति जो केवल और केवल प्लांट में पाई जाती है, हमारे में नहीं पाई जाती। कोशिका भित्ति भाई किसकी बनी होती है, सेलुलोज की बनी होती है। कोशिका झिल्ली किसकी बनी होती है, तो ये प्रोटीन और लिपिड की बनी होती है। क्लियर? चलो, तो पादप कोशिका में प्लाज्मा झिल्ली के चारों तरफ क्या बोल रहे हैं कि प्लांट सेल में यानी पादप कोशिका में, देखो लिखा है ना, पादप कोशिका में प्लाज्मा झिल्ली के चारों तरफ, प्लाज्मा झिल्ली कहाँ पर है, ये अंदर के साइड है, इसी के चारों तरफ दृढ़ व क्या बोल रहे हैं, मृत सेलुलोज का बना एक आवरण होता है, इसी को क्या बोलते हैं, कोशिका भित्ति कहते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल ये अपने दिमाग में बैठा लीजिए कि ये जो कोशिका भित्ति है ये किसकी बनी होती है, तो दिमाग में से बैठा लो कि ये सेलुलोज की बनी होती है। किसकी बनी होती है, सेलुलोज की बनी हुई होती है। इसी के साथ मैं आपको ये बता देती हूँ कि ये कैसी होती है, डेड होती है यानी कि मृत होती है। इस बात का और ध्यान रखिएगा कि कोशिका भित्ति कैसी होती है, तो ये होती है डेड यानी कि मृत। कहीं कोई कंफ्यूजन, कहीं कोई समस्या? चलो, यह अपेक्षाकृत एक सुरक्षात्मक परत होती है जो कोशिका को दृढ़ आकार प्रदान करने का काम करती है या आकार प्रदान करती है। हाँ तो सच है ना, ये एक तरीके से सुरक्षा ही तो कर रही है हमारी कोशिका झिल्ली की, हमारे कोशिकांग की, हमारे मतलब पादप के कोशिकांग की रक्षा ही तो कर रही है। साथ ही साथ उसे एक संरचना या मैं कहूँ एक दृढ़ आकार प्रदान करने के लिए भी कौन हेल्प कर रही है, कोशिका भित्ति।
तो अब कोई भी आपसे कभी पूछे कि कोशिका झिल्ली क्या होती है तो आपके पास बहुत सारी चीजें होंगी कहने के लिए। कोई आपसे बोले कि ये, अ, कोशिका भित्ति क्या होती है तो आप बता सकते हो हमारे में नहीं पाई जाती है, प्लांट्स में पाई जाती है, सेलुलोज की बनी हुई होती है। और बता सकते हो कि ये एक दृढ़ आकार प्रदान करती है, कोशिका भित्ति डेड होती है, मृत होती है, ये सब आप बता सकते हो। क्लियर? चलो नेक्स्ट आते हैं इसी के आगे की कोशिका भित्ति के क्या काम होते हैं। भाई ये कार्य क्या करती है, तो कोशिका भित्ति के कार्य निम्न है और वो क्या है, तो कोशिका भित्ति जीवाणुओं, कवकों व पादपों की कोशिकाओं को अल्प परासरी परिस्थितियों में बिना फटे जीवित रहने की क्षमता प्रदान करती है। लो भाई क्या बोल रहे हैं ये लोग कि कोशिका भित्ति जैसे जीवाणु हो गए, है ना, जैसे कि जीवाणु हो गए, कवक हो गए, और जो पादपों की कोशिकाएं होती हैं उनको अल्प परासरी परिस्थितियों में बिना फटे जीवित रहने की क्षमता प्रदान करती हैं। क्योंकि आपको पता ही है कि कोशिका भित्ति कहाँ कहाँ पाई जाती है, तो जीवाणुओं में भी मिल जाएगी, है ना, कवकों में भी मिल जाएगी, पादपों की कोशिकाओं में भी ये मिलती है। डन। अल्प परासरी क्या होता है, तो ये तो गलती से तुम पूछना भी मत, तुम्हारी ऑनलाइन कुटाई कर दूंगी मैं, क्योंकि तुम्हें थोड़ी देर पहले ही मैंने बताया कि अल्प परासरी क्या होता है। सो अल्प परासरी माध्यम में कोशिकाएं परासरण द्वारा जल को ग्रहण कर स्फीति दिशा दशा में आ जाती है तथा कोशिका भित्ति पर ये दबाव डालती है, उस पर प्रेशर डालने का फिर ये काम करती है। सो ये है हमारी सेल, और सेल के भी यहाँ पर कुछ पार्ट्स दिए गए हैं, है ना, जैसे प्राइमरी वॉल होती है, मिडिल होता है, फिर सेकेंडरी वॉल होती है, ऐसे कई सारे आपको इसके भाग भी दिख रहे होंगे। सो कोशिका भित्ति के क्या कार्य होते हैं वो कार्य भी मैंने आपको बता दिए। चलिए नेक्स्ट आते हैं, कोशिका भित्ति की स्फीत या स्फीति कोशिका के विरुद्ध बराबर दबाव डालती है। हाँ जी बिल्कुल सही है, जिससे कोशिका जो है वो फटने से बच जाती है, कोशिका फटती नहीं है, ये भी एक अच्छी बात पता चली। इसी के साथ भित्ति की उपस्थिति के कारण पादप कोशिकाएं जंतु कोशिका की अपेक्षा आसपास के माध्यम के उच्च परिवर्तनों को सहारा, अ, को सहन करने का भी काम करती है, उसे सहन कर सकती है। क्लियर ये चीज? चलिए तो हमने देख लिया कोशिका भित्ति का होना तो भाई अति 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 आवश्यक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये, है ना। चलिए इनमें संकरे छिद्र होते हैं। अगर तुमसे कोई बोले कि कोशिका भित्ति में कोई छिद्र होते हैं, कोई छेद होते हैं, हाँ जी बिल्कुल होते हैं। तो कोशिका भित्ति में एक संकरे छिद्र होते हैं जिनमें क्या होते हैं या जिन्हें क्या कहते हैं हम पिट्स कहते हैं। इन छिद्रों द्वारा कोशिका द्रव्य के अत्यंत महीन तंतु जो कि प्लाज्मोडेस्मेटा हैं और वो कोशिका भित्ति के द्वारा बाहर निकल, निकलते रहते हैं या निकले रहते हैं। पादप कोशिकाएं इन्हीं कोशिका द्रव्य माध्यम के द्वारा एक दूसरे के संपर्क में रहती हैं। पादप कोशिकाएं इन्हीं कोशिका द्रव्य माध्यम के माध्यम, अ, माध्यम के द्वारा ही एक दूसरे के संपर्क में, कनेक्शन में रहती हैं। चलिए नेक्स्ट आते हैं, अब जीव द्रव्य कुंचन ही क्या होता है, अब इसी के बारे में हम जान लेते हैं। अभी हमने क्या जाना, तो अभी हमने जाना कि कोशिका भित्ति क्या होती है, सेल वॉल क्या होती है। अब हम जानने जा रहे हैं कि ये जीव द्रव्य कुंचन क्या होता है। तो सुनो, जीव द्रव्य कुंचन वह प्रक्रिया है जिसमें जल कोशिका से बाहर निकल जाता है। लो भाई, इसमें जल कहाँ से बाहर निकल रहा है, कोशिका से ही बाहर निकल रहा है। तो ये एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसमें जल कोशिका से बाहर निकल जाता है तथा पादप कोशिका की कोशिका झिल्ली, मतलब प्लांट सेल की जो सेल वॉल है वो सिकुड़ कर फिर वो कोशिका भित्ति से अलग हो जाती है। फिर वो कोशिका भित्ति से बेटा क्या होती है, अलग ही हो जाती है। ये तब होता है जब कोशिका को अति परासरी घोल में रखा जाता है। किस घोल में रखा जाता है? अति परासरी घोल में रखा जाता है। तो मेरी बात ध्यान से सुनो, मैंने आपको पहले भी कहा था कि बेटा आपकी एनसीईआरटी में कहीं-कहीं ये घोल से रिलेटेड शब्द भी हैं, विलयन से रिलेटेड वर्ड्स हैं। तो मैंने आपसे कहा था कि उसमें इतना डिटेल में नहीं दिया है, बट यस हमें ये चीज़ पढ़नी पड़ेगी। क्यों पढ़नी पड़ेगी? क्योंकि जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे ना तो हमें कई सारी जगह पर अगर नाम भी आ रहा है, अगर इनका नाम भी आ रहा है तो भी हमें इसको पढ़ना पड़ेगा। ऐसा ना हो कि ये नाम आ जाए और हम बिल्कुल कंफ्यूज ही रहें कि अरे यार ये क्या है, हमें तो इसके बारे में कुछ पता ही नहीं है। ऐसी स्थिति ना हो, ऐसी कोई प्रॉब्लम ना हो, दैट्स वाई हम जो है इसको हर एक चीज़ को पढ़ रहे हैं, कुछ भी हम छोड़ नहीं रहे हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आते हैं। यह कोशिका का सर्वाधिक महत्वपूर्ण भाग होता है। सन 1831 में रॉबर्ट ब्राउन ने इसकी खोज की थी। साइंटिस्ट का नाम याद कर लेना कि इसके बारे में रॉबर्ट ब्राउन ने 1831 में बताया था। प्राय एक देखो साइंटिस्ट क्या करते थे ना, हमारी तरह नहीं थे वो। हम क्या करते हैं, हमें कोई चीज़, अगर हम किसी चीज़ के बारे में सोचते हैं ना कि ये ऐसा होना चाहिए, ये ऐसा होना चाहिए, तो हम केवल उस चीज़ को सोचते हैं लेकिन और सोच के भूल जाते हैं। और जो साइंटिस्ट होते हैं वो ऐसा नहीं करते हैं। हमारे जो साइंटिस्ट होते हैं भाई, वो उस चीज़ के बिल्कुल जड़ तक जाने की कोशिश करते हैं कि अगर ये चीज़ है तो है कैसे। जैसे कोशिका के बारे में ही अगर मैं बात करूँ, भाई पहले थोड़ी पता था कि इतना पूरा बड़ा शरीर कोशिकाओं से मिलकर बना है, कोशिका जैसा ही कुछ होता है उसको कोशिका ही कहेंगे, ऐसा कुछ तो पता ही नहीं था। धीरे धीरे करके जब साइंटिस्ट ने देखा, मतलब साइंटिस्ट का दिमाग अलग ही चलता है, तो उन्होंने किसी कॉर्क में देखा कि अच्छा ये इससे मिलकर बना है, फिर वहाँ से दूसरे, मतलब उनने डेड सेल बताई, फिर दूसरे साइंटिस्ट ने बताया कि अरे डेड नहीं लिविंग होती है। तो मतलब ऐसे करके जब रास्ता खुला ना तो कितने सारे रास्ते खुल गए। ऐसा ही सेम हमारी लाइफ में भी होता है। कई बार हम ऐसी सिचुएशन में आ जाते हैं कि हमें समझ में नहीं आता है कि हमें आगे करना क्या है। अभी तुम बहुत छोटे हो, केवल नाइन्थ क्लास में हो, लेकिन नाइन्थ क्लास में भी अगर मैं बोलूँ तो नाइन्थ हो गया, टेंथ हो गया, एलेवेंथ हो गया, ट्वेल्थ हो गया, कई बार आप ऐसी सिचुएशन में खड़े होंगे कि आपको लगेगा अब सब खत्म, आपके पास कुछ नहीं बचा है, मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा, मैं फेल हो गया हूँ, अब मैं फेल हो गई हूँ, शायद मेरे कम नंबर हैं, अब मेरा फ्यूचर में कुछ नहीं हो पाएगा। बेटा ऐसा कुछ भी नहीं होता है।
मैं आपको बता दूं, ऐसे कई सक्सेसफुल लोग हैं, कई सक्सेसफुल लोग हैं जो स्कूल में अच्छे से पढ़ाई न कर न कर कर भी उन्होंने हिम्मत नहीं हारी। उनको अपने आप पे भरोसा था कि मुझे जो पसंद है मैं वो काम करूंगा और मैं इसमें हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल ही होऊंगा। तो बस उन्होंने अपने ऊपर भरोसा रखा, ट्रस्ट रखा, क्योंकि अभी आप इतने छोटे हो कि जब जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे ना, हर स्टेज पे आपको कोई ना कोई रुकावट देखने को मिलेगी ही मिलेगी। और हम हर बार ये सोचेंगे कि अब चीज़ें ख़त्म, अब कुछ नहीं हो सकता, तो ऐसा नहीं है। अभी बहुत कुछ हो सकता है और बहुत कुछ होना बाकी है। हमें हिम्मत नहीं हारनी है, निराश नहीं होना है। अपने ऊपर अपने माता-पिता होते हैं, उनसे बात करो, टीचर्स होते हैं, हम हैं, हमसे बात करो। दोस्तों, दोस्तों से भी मैं उन्हीं दोस्तों से बोलूँगी जो एक्चुअल में आपको समझते हैं। सबका एक ना एक दोस्त तो ऐसा होता ही है। बस मेरा यही आपसे सजेशन है, क्योंकि जैसे चैप्टर में हर एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, वैसे ही हमारी लाइफ में भी होती है और सब चीज़ का एक सीक्वेंस होता है। ऐसा नहीं हो सकता ना अभी तुम नाइन्थ क्लास में सीधा ट्वेल्थ में जंप कर दो, वो भी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि तुम्हें नाइन्थ के बाद टेंथ में, एलेवेंथ में, ट्वेल्थ में, फिर कॉलेज, ऐसे करके तुम्हें अपने स्टेप बाय स्टेप चलना पड़ेगा, है कि नहीं है? ठीक है, तो बस थोड़ा सा मैंने आपको ये चीज़ें भी यहाँ बताई हैं, ये भी सुनते रहा करो। तो नेक्स्ट आते हैं, प्रायः एक कोशिका में एक ही केंद्रक पाया जाता है। जी हाँ, बिल्कुल सही है, किंतु शैवाल की अगर मैं बात करूँ, शैवाल बोले तो एल्गी की अगर मैं बात करूं, क्लेडोफोरा में एक से ज्यादा न्यूक्लियस यानी कि केंद्रक पाए जाते हैं। यह कोशिका की सभी क्रियाविधियों पर नियंत्रण रखता है, बिल्कुल रखता है, इसलिए इसे कोशिका का नियंत्रण कक्ष भी हम कहते हैं। इसलिए इसे हम क्या कहते हैं, कोशिका का नियंत्रण कक्ष भी कहते हैं। क्लियर? चलो अच्छा, एक चीज और, एक्चुअली यहाँ पर बात किस चीज की चल रही है तो वो भी मैं आपको बता देती हूँ कि यहाँ बेटा बात चल रही है केंद्रक की। वही मैं कहूँ कि कोई चीज़ तो मिसिंग है, तो बस एक छोटी सी चीज़ मिसिंग है, क्योंकि रॉबर्ट ब्राउन ने ही केंद्रक की खोज की थी, है ना। तो बात यहाँ केंद्रक यानी न्यूक्लियस की चल रही है, है ना। यहाँ पर वो जीव द्रव्य कुंचन की कहानी कंप्लीट हो गई और ये हम अब केंद्रक पढ़ रहे हैं। सो केंद्रक की खोज किसने की थी? रॉबर्ट ब्राउन ने की थी। केंद्रक किसी भी कोशिका में, चाहे हमारे शरीर की कोशिका हो चाहे पादप की कोशिका हो, उसमें सबसे सेंटर में बीच में ये पाया जाता है। पादप कोशिका में थोड़ा सा साइड में पाया जाता है, लेकिन ये कोशिका का नियंत्रण कक्ष होता है, जैसा कि यहाँ पर लिखा है। क्यों नियंत्रण कक्ष होता है? क्योंकि पूरे कोशिकांग को या कोशिका को कंट्रोल या नियंत्रित करने का काम ही कौन करता है? केंद्रक करता है। डन, क्लियर। चलो नेक्स्ट आते हैं अब हम आगे केंद्रक की संरचना के बारे में जानते हैं। केंद्रक की बात तो समझ में आ गई ना। और यहाँ से कोई क्वेश्चन उठता है क्या? सुनो, अगर तुम्हें लग रहा है कि मैम यहाँ से कोई क्वेश्चन उठता है, जी हाँ बिल्कुल उठता है, हंड्रेड परसेंट उठता है, बिल्कुल उठता है, हंड्रेड परसेंट उठता है। ठीक है, चलो नेक्स्ट आते हैं।
अब केंद्रक की संरचना, उसके स्ट्रक्चर के बारे में हम जानते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर तुम केंद्रक को ध्यान से देखो तो तुम्हें यहाँ पर न्यूक्लियर पोर्स भी मिलेंगे, उसमें छोटे-छोटे छिद्र भी होते हैं, है ना, जिसे हम केंद्रक छिद्र भी बोल सकते हैं। यहाँ पर कोशिका छिद्र लिखा है, आप उसे केंद्रक छिद्र भी बोल सकते हैं। यही आपको मिल रहा होगा न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। भाई केंद्रक झिल्ली भी होती है, केंद्रक के ठीक चारों तरफ क्या होती है, केंद्रक झिल्ली होती है। ये तुम्हारे केंद्रक के अंदर ही क्या पाया जाता है, केंद्रिका पाई जाती है। और सुनो, तो तुमने क्या देखा कि केंद्रक में क्या होते हैं, न्यूक्लियर पोर्स होते हैं, केंद्रक छिद्र होते हैं। तुमने देखा कि केंद्रक झिल्ली होती है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होता है। इसी के साथ तुम्हें दिख रहे होंगे फाइब्रिल्स दिख रहे होंगे, धागे नुमा एक तुम्हें ये इस तरह से फैला हुआ सा पूरे इस हिस्से में एक स्ट्रक्चर दिख रहा है, जिसे हम क्या बोलते हैं, क्रोमेटिन धागे बोलते हैं। इसी के साथ तुम्हें और भी कई सारी चीजें दिख रही होंगी, ये तो खैर इतना इम्पोर्टेंट मैं नहीं कहूँगी, लेकिन हाँ तुम खुद सोचो कि जो स्ट्रक्चर हम बना रहे थे अभी तक, जैसे अगर मैं तुम्हें बता रही थी कि ये हमारे शरीर की कोशिका है, और फिर मैं तुम्हें बता रही थी कि ये क्या है भाई, केंद्रिका है, और ये क्या है, तो ये है केंद्रक, है ना, ये क्या है, केंद्रक है। तो अब ध्यान से सुनो, केंद्रक और ये केंद्रिका, और बीच वाला जो ये प्लेस बच रहा है उसमें तुम्हें कितनी सारी चीजें मिल गई, और वही तुम्हें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, पोर्स, छिद्र सब मिल गए। बट वो पॉसिबल नहीं है कि बेटा हम सीधे इसमें ये चीज़ बना सकें। जब हम उसे जूम आउट करके पढ़ेंगे, यानी हम उसे माइक्रोस्कोप से देखकर पढ़ेंगे, तो हम उसे अच्छे से समझ सकते हैं। क्लियर? तो चलो हमने देख लिया कि अच्छा इतनी सारी चीज़ें होती हैं, हाँ जी बिल्कुल होती हैं। अब हम एक एक करके इन्हें पढ़ना शुरू करते हैं। सो केंद्रक प्रायः गोलाकार होता है और संरचनात्मक रूप से इसे प्रायः चार प्रमुख भागों में बांटा है या बांटते हैं। जैसे सबसे पहले आपके सामने लिखा है केंद्रक कला, जिसे हम न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कहते हैं। जिसे क्या कहते हैं हम, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कहते हैं। तो केंद्रक के चारों ओर दोहरी कला का आवरण होता है, है ना, दोहरी कला का आवरण होता है, यानी कि डबल मेम्ब्रेन का आवरण होता है, है ना, जिनके मध्य में परिकेंद्र की अवकाश यानी कि पेरी न्यूक्लियर स्पेस होता है। तो हमने एक चीज नोटिस करी, केंद्रक कला न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की अगर हम बात करें तो ये केंद्रक के चारों ओर दोहरी कला का एक आवरण होता है और जिनके मध्य परिकेंद्र की अवकाश यानी कि पेरी न्यूक्लियर स्पेस जो है वो पाया जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आते हैं और समझते हैं इसी में, है ना। कुछ स्थानों पर ये कलाएं अंतःप्राद्रव्यीय जालिका से जुड़ी रहती हैं, जिन पर राइबोसोम्स पाए जाते हैं। जिन पर क्या पाए जाते हैं, राइबोसोम्स पाए जाते हैं या राइबोसोम पाए जाते हैं। इन कलाओं का मुख्य कार्य कोशिका द्रव्य व केंद्रक द्रव्य को पृथक करना होता है।
सो बेसिकली क्या होता है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन काम क्या करती है, तो इसका सबसे मेन काम या मुख्य कार्य ये होता है कि ये कोशिका द्रव्य यानी कोशिका में पाया जाने वाला द्रव्य और केंद्रक में पाया जाने वाला जो द्रव्य है केंद्रक द्रव्य, इनको अलग-अलग करने का काम करती है। केंद्रकीय छिद्र द्वारा इन द्रव्यों के मध्य विभिन्न पदार्थों का आवागमन भी होता है। जैसे सुनो, अगर मैं आपसे बोलूं कि बात कुछ ऐसी है कि हमने इनके बारे में तो जान लिया है ना, अब क्या होता है, जैसे कि ये हमारा केंद्रक है और ये हमारी क्या है, पूरी कोशिका झिल्ली है। अब एक बात हमें पता है कि ये पूरा कौन सा द्रव्य होगा, तो ये होता है भाई कोशिका द्रव्य। कौन सा द्रव्य होता है, तो ये होता है कोशिका द्रव्य। कौन सा द्रव्य होता है, कोशिका द्रव्य होता है, ठीक है। और हमें पता है कि अंदर हमें क्या मिलेगा, केंद्रक के अंदर केंद्रक द्रव्य होता है। अब बात ऐसी है कि अगर मैं तुमसे बोलूं, जैसे यहाँ पर हम कर रहे थे ना, हाँ, तो बेसिकली क्या होता है कि जैसे कोशिका द्रव्य है और अंदर केंद्रक द्रव्य होता है, और तुम्हें बहुत अच्छे से पता है कि जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है यानी कि केंद्रक झिल्ली होती है, वो क्या करती है, उसमें जो पोर्स यानी कि छिद्र होते हैं, उसमें जो केंद्र के छिद्र होते हैं, वो इन पदार्थों को, वो इन द्रव्यों के माध्यम से यानी कि वो इनके माध्यम से कई तरीके के पदार्थों को एक्सचेंज करने में हेल्प करता है। मतलब मैं बोलूँगी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन में पोर्स यानी छिद्र होते हैं, तो वो काम क्या करते हैं, तो कोई भी पदार्थ अगर आना जाना चाहता है वो डिपेंड करेगा कि कौन सा पदार्थ है, तो वो अंदर से बाहर, बाहर से अंदर आसानी से जा सकता है। पॉइंट समझ में आया, पॉइंट क्लियर हुआ? चलो, सो आई थिंक आपको इसकी पूरी कहानी अच्छे से क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट आते हैं अब हम, है ना, अब आते हैं केंद्रक द्रव की तरफ, जिसे हम क्या बोलते हैं, न्यूक्लियोप्लाज्म बोलते हैं। सो मैम ने आपको क्या पढ़ाया कि बेटा ध्यान से सुनना, हम पढ़ रहे हैं अभी केंद्रक यानी न्यूक्लियस के बारे में। न्यूक्लियस के बारे में अगर मैं बात करूं तो इसे कोशिका का नियंत्रण कक्ष कहा जाता है। क्या कहते हैं? कोशिका का नियंत्रण कक्ष कहते हैं। और वहीं मैं आपसे बात करूं तो इसके अंदर कई सारी चीजें होती हैं, जैसे हमने पढ़ा अभी कि इसके अंदर केंद्रक कला पाई जाती है, अब पढ़ेंगे केंद्रक द्रव्य भी पाया जाता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, जिसे हम न्यूक्लियोप्लाज्म बोलते हैं। अब सुनो, केंद्रक के अंदर भरे पारदर्शी, पारदर्शी बोले तो ट्रांसपेरेंट अर्ध तरल प्रोटीन युक्त विशिष्ट माध्यम को ही क्या बोलते हैं, केंद्रक द्रव्य या फिर केंद्रक का रस हम इसे कहते हैं, न्यूक्लियोप्लाज्म कहते हैं। और हिंदी में ये क्या होगा, केंद्रक रस होगा, या आप इसे केंद्रक द्रव्य भी बोलते हो। कैसा होता है, तो केंद्रक के अंदर जो द्रव्य होता है, जो तरल पदार्थ होता है भाई, वो पारदर्शी होता है, वो ट्रांसपेरेंट होता है। यह साल अवस्था में होता है किंतु जेल में परिवर्तित हो जाता है। बाद में किसमें चेंज हो जाता है, जेली फॉर्म में ये चला जाता है, जेलीनुमा पदार्थ बन जाता है।
ठीक है, इसमें केंद्रिका व गुणसूत्र आवश्यकता अनुसार निलंबित अवस्था में पाए जाते हैं। अब वेरी इंपॉर्टेंट, इसमें क्या पाई जाती है? केंद्रिका पाई जाती है और क्या पाए जाते हैं? गुणसूत्र पाए जाते हैं बेटा, जिन्हें इंग्लिश में हम क्या बोलते हैं? तो ये होते हैं क्रोमोसोम्स। क्या होते हैं? क्रोमोसोम्स होते हैं। क्रोमोसोम्स के अंदर क्या पाया जाता है? तो इसके अंदर पाया जाता है डीएनए। बेटा डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है? तो डीएनए का फुल फॉर्म होता है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल, जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जो कई सारी, हम ऐसा बोल सकते हैं कि कुछ ऐसी आदतों का आदान प्रदान होना या चीज़ों का एक्सचेंज करने में ये कौन हेल्प करता है? डीएनए करता है। तो कई सारी वो सूचनाएं जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में पहुंची जाती हैं, हम बोलते हैं ना कि अरे मेरे भाई के अंदर ये जो क्वालिटी है ये ना मेरे पापा की है, और पापा में कहाँ से आई? उनके पापा से आई। तो ये जो चलता आ रहा है उसमें सबसे इम्पोर्टेंट रोल किसका होता है? तो वो डीएनए का होता है। ठीक है, चलिए, तो केंद्रक द्रव्य हो गया, न्यूक्लियोप्लाज्म हो गया, जिसके बारे में इतनी पूरी कहानी हमने डिस्कस कर ली है। अगली कहानी की तरफ आते हैं जिसे हम केंद्रिका यानी कि न्यूक्लियोप्लाज्म कहते हैं। न्यूक्लियोप्लाज्म क्या होता है? तो इसकी खोज फोंटाना ने की थी, वह न्यूक्लियोलस नाम बोमेन नाम के द्वारा दिया था। अब हमने क्या देखा, तो हमने एक चीज़ नोटिस करी कि जो केंद्रिका है इसकी खोज किसने करी थी, तो एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था फोंटाना, लेकिन इसे नाम न्यूक्लियोलस किसने दिया था, तो एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था बोमेन। बोमेन नाम के साइंटिस्ट ने इसे नाम दे दिया था, इसे नाम दिया न्यूक्लियोलस, लेकिन इसको डिस्कवर या खोज फोंटाना नाम के साइंटिस्ट ने की। इसे कैरियोसोम अथवा एंडोसोम के नाम से भी जाना जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट। इसे और किस नाम से जानते हैं, तो कैरियोसोम, और इसे एंडोसोम के नाम से भी जाना जाता है। यह गोल या अंडाकार होती है तथा अंतरावस्था में स्पष्ट दिखती है। हमने क्या देखा कि केंद्रिका या तो गोल होती है या अंडाकार होती है, और यही अंतरावस्था यानी कि इंटरफेस की अगर मैं बात करूं, भाई कोशिका विभाजन जब पढ़ेंगे तो वहां पर ये चीज़ आएगी, पर क्लास नाइन्थ में कोशिका विभाजन में इतना कुछ है ही नहीं। आपकी क्लास नाइन्थ में कोशिका विभाजन में थोड़ा थोड़ा सा दिया गया है, इवन वहाँ ये तक नहीं बताया है कि कोशिका विभाजन cell division तीन तरीके से होता है, वहाँ दो ही तरीके डिस्कस किए हैं, तो उसको भी हम डिटेल में जाकर देखेंगे कि ये कैसा होता है और क्या होता है। तो हमने देखा कि केंद्रिका गोल या फिर कैसी होती है, ओवल शेप में यानी कि अंडाकार होती है तथा अंतरावस्था में स्पष्ट दिखाई देती है। इसी के साथ यह विभाजन के समय, मैंने बोला ही था ना तो ये विभाजन के समय पूर्वावस्था में लुप्त होकर, लुप्त मतलब गायब होकर अत्यावस्था में पुनः बनने का काम करती है। तो हमने केंद्रिका के बारे में जान लिया है। केंद्रिका किसमें उपस्थित होती है, पादप कोशिका में या फिर जंतु कोशिका में? तो ये दोनों में ही पाई जाती है, हमारे में भी और प्लांट में भी। देखो अगर हमारे में केंद्रक है, प्लांट में केंद्रक है, तो ये कंफर्म होगा कि उसमें केंद्रिका होगी ही होगी। अगर हमारे में न्यूक्लियस है, प्लांट में न्यूक्लियस है, तो उसके अंदर न्यूक्लियोलस होगा ही होगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट इसी के अंदर हम जानते हैं प्रायः एक केंद्रक में एक ही केंद्रिका होती है। हाँ जी बिल्कुल ऐसा ही होता है। हम ये नहीं कह सकते हैं कि ये है एक हमारी जंतु कोशिका जिसमें ये है बेटा, क्या है ये, तो इसे हम कहते हैं केंद्रक। और मैम आपको पता है इस केंद्रक के अंदर ना बहुत सारी क्या होती है, केंद्रिका। ना जी ना, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है केंद्रक के अंदर, बल्कि एक ही केंद्रिका पाई जाती है। इनमें राइबोसोम के निर्माण में उपयोग होने वाले सभी अवयव होते हैं। क्या बोल रहे हैं, इसमें राइबोसोम के निर्माण, राइबोसोम के निर्माण में यूज होने वाले, उपयोग होने वाले जितने भी अवयव हैं वो सारे यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं, उपस्थित होते हैं। अर्थात केंद्रक का यह भाग कोशिका में पाए जाने वाले राइबोसोम के निर्माण का प्रमुख स्रोत होता है। अब सुनो, जैसे नेक्स्ट आते हैं इसके बाद गुणसूत्रीय जालक, जिसे हम क्रोमेटिन रेटिकुलम के नाम से भी जानते हैं। अब ये गुणसूत्रीय जालक क्या होता है, उसके पहले मैंने आपको तीन चीजें पढ़ाई हैं। एक केंद्रक कला के बारे में, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के बारे में, फिर मैंने केंद्रक द्रव्य के बारे में पढ़ाया, केंद्रिका के बारे में पढ़ाया, क्योंकि केंद्रक के अंदर ही क्या प्रेजेंट होती है, केंद्रिका होती है। और फिर हमने गुणसूत्रीय जालक अब हम पढ़ने जा रहे हैं। तो केंद्रक द्रव्य में लंबी धागे, धागे नुमा संरचनाओं का जाल पाया जाता है, जिसे गुणसूत्रीय जाल अथवा जालक कहते हैं। तो हमने एक चीज और नोटिस करी कि गुणसूत्रीय जालक क्या होता है, तो हमें पता चला कि केंद्रक द्रव्य में लंबी धागे नुमा संरचना जो है वो पाई जाती है, क्योंकि जो ये होते हैं कुछ इस प्रकार से होते हैं, जिसे हम क्या बोलते हैं, गुणसूत्रीय जाल अथवा जालक कहते हैं। सो क्रोमोसोम्स की अगर मैं बात करूं तो इसके बारे में थोड़ा सा सुनिएगा आपको बहुत अच्छे से। अच्छा, अभी आई थिंक हम वहाँ पहुंचे नहीं है, पहुंचेंगे बिल्कुल, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। एक साइड में लिख रही हूँ प्रोकैरियोटिक और एक साइड में लिख रही हूँ यूकैरियोटिक। प्रोकैरियोटिक और एक साइड क्या लिख रही हूँ मैं, यूकैरियोटिक। ध्यान से सुनना। देखो दोनों में ही क्या पाए जाते हैं, गुणसूत्र यानी कि क्रोमोसोम्स पाए जाते हैं। अभी तो आपको यही नहीं पता होगा कि प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक क्या होते हैं, वो मैं आपको अभी बता दूंगी, है ना। लेकिन सुनो, प्रोकैरियोटिक की अगर मैं बात करूं तो बेटा इसमें भी क्रोमोसोम्स हैं यानी कि गुणसूत्र हैं, है ना। और यूकैरियोटिक में भी क्या पाए जाते हैं, तो इसमें भी गुणसूत्र पाए जाते हैं।
इसमें भी क्या पाए जाते हैं, गुणसूत्र पाए जाते हैं। और इन दोनों की ही अगर मैं बात करूं तो इसमें और इसमें गुणसूत्र कितने कितने होते हैं, तो यहाँ पर होते हैं सिंगल यानी कि एकल, और यहाँ पर कैसे होते हैं, तो यहाँ पर मल्टीपल यानी कि बहुल पाए जाते हैं। क्लियर? यहाँ पर मल्टीपल यानी कि बहुल पाए जाते हैं। तो केंद्रक द्रव्य में लंबी धागेनुमा संरचनाओं का जाल पाया जाता है, जिसे गुणसूत्रीय जाल अथवा जालक कहते हैं। अगर यूकैरियोटिक की बात चल रही है दैट मीन्स उसमें हमारी बात चल रही है, दैट मीन्स उसमें प्लांट्स की बात चल रही है, जिनमें क्रोमोसोम्स कैसे होते हैं, बहुत सारे, मल्टीपल बोले तो बहुत सारे होते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। कोशिका विभाजन के समय यही संघनित होकर गुणसूत्र यानी कि जो क्रोमोसोम्स हैं वो बन जाते हैं और इन पर जीन के रूप में डीएनए पाया जाता है। मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था कि क्रोमोसोम्स के अंदर ही क्या पाए जाते हैं, डीएनए पाए जाते हैं, जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में सूचनाओं के आदान प्रदान में क्या करते हैं, सहायता करते हैं। डीएनए का फुल फॉर्म डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड होता है। कुछ स्थानों पर गुणसूत्रीय जालक अधिक सघन होते हैं यानी डेंस होते हैं, मजबूत होते हैं और गुथे हुए से उलझे हुए से रहते हैं, जिसे विषम गुणसूत्रीय जालक कहते हैं। तथा कुछ स्थानों पर अगर ये कम सघन हैं, थोड़े ढीले हैं, थोड़े ढीले गुथे हुए हैं, तो उसे हम क्या बोलते हैं, तो उसे हम सुगुण सुगुण सूत्रीय क्या बोलते हैं, जालक बोलते हैं। दोनों चीज़ें समझ में आई। फिर से सुनो, हमने क्या जाना कि जो गुणसूत्र होते हैं उसके अंदर डीएनए पाए जाते हैं। कुछ स्थानों पर जो गुणसूत्रीय जालक बनते हैं वो काफ़ी डेंस होते हैं, सघन होते हैं, यानी काफ़ी पास पास होते होंगे। अब पास पास है, ऑब्वियस सी बात है, स्ट्रांग होंगे, मजबूत होंगे और गुथे हुए होंगे, तो उसी को क्या बोलते हैं, विषम गुणसूत्रीय जालक बोलते हैं। और अगर आपसे कुछ बोल रहा है कि कुछ स्थानों पर ये ऐसे भी होते हैं कि थोड़े दूर दूर होते हैं, यानी कि थोड़े से कम सघन होते हैं। अच्छा, कम सघन होंगे, पास में थे तो फिर वो स्ट्रांग हो रहे थे, थोड़े से दूर दूर हैं इसका मतलब थोड़े से लूज होंगे, ढीले होंगे और ढीले गुथे हुए रहते हैं, उसको हम सुगुण सूत्रीय जालक कहते हैं। क्लियर? चलो अब आते हैं गुणसूत्र के बारे में ही जानने। आपके सामने ये गुणसूत्र का ये देख ही पा रहे होंगे, है ना, जानबूझ के इनका यूज़ किया है ताकि आपके दिमाग में सीधे छाप सकें हम, क्या छाप सकें कि हम जो पढ़ रहे हैं, हम मेन हमारा उद्देश्य यही रहता है कि हम जो भी चीज़ें पढ़ा रहे हैं वो क्लास के क्लास में ही आपको याद करवा दें, क्योंकि हमें तो पूरा, मतलब मुझे तो तुम पे पूरा भरोसा है कि तुम घर पे अलग से पढ़ ही लेते होगे, है ना, लेकिन मैं उसके ऊपर ऐसे भरोसा भी नहीं, मतलब ऐसे छोड़ भी नहीं सकती हूँ, क्योंकि तुम लोग पता है क्या करते हो, मोबाइल सामने रखते हो, आजू बाजू कोई ना कोई आ रहा है जा रहा है, कॉपी पेन लेकर बैठते नहीं हो और सेशन तुम पूरा अटेंड करते हो। वो तुम्हारे काम का ही नहीं होगा सेशन जब तुम कॉपी पेन लेकर नहीं बैठोगे। भाई एक बात बताओ, मैं इतनी सारी चीज़ें बीच बीच में बताती हूँ, उसे लिखेगा कौन? तुम ही लोग तो लिखोगे।
और जब तुम वो उसे लिखोगे नहीं, नोट डाउन नहीं करोगे, तो तुम कोई आइंस्टीन थोड़ी ना हो कि एक बार में तुम्हारे दिमाग में छप जाएंगी चीज़ें, नहीं छप सकती हैं। तो चीज़ों को दिमाग में छापने के लिए, समझने के लिए केवल वीडियो ही नहीं देखना है, वीडियो देखने के साथ साथ हमें उसके प्रॉपर नोट्स भी बनाना है, लिखना भी है। मैं चाहती तो मैं ये चीज़ तुम्हें लिखकर भी तो पूरे चैप्टर को पढ़ा सकती थी, लेकिन मैंने ये नहीं किया। मैंने ये क्यों नहीं किया? क्योंकि मुझे पता था कि तुम्हें पूरा रिटर्न फॉर्मेट में चाहिए, बट फिर भी मैं साइड साइड में शॉर्ट नोट्स तुम्हारे लिए बनवाते चलती हूँ। पर तुम्हें शॉर्ट नोट्स बनाना है, लेकिन कब? जब तुम अपने पूरे वो बड़े वाले नोट्स बना लो, ठीक है। गुणसूत्र क्रोमोसोम्स केंद्रक में उपस्थित कुछ धागे के आकार की रचनाएं होती हैं, बस वही क्या कहलाती हैं? गुणसूत्र यानी कि क्रोमोसोम्स। सरल शब्दों में ये केंद्रक में पाए जाने वाले न्यूक्लियोप्रोटीन हैं। अब क्या बोल रहे हैं, कहाँ पाए जाते हैं? तो भाई किस में पाए जाते हैं गुणसूत्र? तो ये हमारे केंद्रक यानी न्यूक्लियस में पाए जाने वाले एक न्यूक्लियोप्रोटीन है, जो कि विभाजन के समय संघनित होकर दंडाकार, दंडाकार या फिर मैं कहूँ सर्पिलाकार या फिर डंबलाकार या फिर तंतुनुमा हो जाते हैं। कोई निश्चित शेप, कोई निश्चित आकार नहीं है, ये थोड़ा बहुत चेंज भी होते रहते हैं, है ना। और इन्हीं के अंदर देखो तुम्हें दिख रहा होगा कि ये डीएनए पाया जाता है। इन्हीं के अंदर क्या पाए जाते हैं? गुणसूत्र में ही डीएनए पाए जाते हैं। तो नेक्स्ट बढ़ते हैं इसी में ही। गुणसूत्र में आनुवांशिक गुण होते हैं जो माता पिता से डीएनए अणु में कोशिका के रूप में अगली संतति में जाते हैं। तो फिर हम डीएनए के बारे में और भी चीजें जानते हैं। डीएनए अणु के में कोशिका के निर्माण व संगठन की सभी आवश्यक सूचनाएं जो हैं वो होती हैं। आपको पता ही है कि अगर आनुवांशिक रूप से हम बात करें तो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जो सूचनाओं का आदान प्रदान होता है वो किसके माध्यम से होता है? डीएनए के माध्यम से होता है। इसलिए डीएनए के क्रियात्मक खंड को इसी के साथ इसे क्या बोलते हैं? जीन भी कहा जाता है। तो सबसे ऊपर क्या होता है भाई? तो सबसे ऊपर होते हैं क्या? केंद्रक। केंद्रक के अंदर होते हैं क्रोमोसोम्स यानी कि गुणसूत्र। गुणसूत्र के अंदर ही क्या पाए जाते हैं? डीएनए। और डीएनए कई सारे खंडों में बटा होता है, तो वो क्रियात्मक खंड ही क्या कहलाते हैं? जीन कहलाते हैं। डन। चलिए नेक्स्ट आते हैं फटाफट से आगे अगली कहानी की तरफ, केंद्रक के कार्य, फंक्शंस ऑफ न्यूक्लियस। केंद्रक के कार्य क्या-क्या होते हैं? तो यह आनुवंशिक गुणों को नियंत्रित करता है। आनुवंशिक गुणों को यानी एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाने वाले जो गुण होते हैं उसे नियंत्रित करने का काम करता है। यह उपापचयी व अन्य जैविक क्रियाओं का नियंत्रण भी करता है। यह कोशिका विभाजन को भी नियंत्रित करता है। यह डीएनए की पुनरावृत्ति व उसका अनुलेखन करने में भी क्या करता है? सहायता करता है। डीएनए रेप्लिकेशन में भी कौन हेल्प करता है? केंद्रक ही करता है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट आते हैं, केंद्रक के आधार पर कोशिकाओं के प्रकार। सो, अब बात आती है कि मैम केंद्रक के आधार पर कोशिकाएं कितने प्रकार की होती हैं। तो बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि अगर मैं आपसे बोलूं कोशिकाओं के बारे में तो एक प्रोकैरियोटिक होती है और एक यूकैरियोटिक होती है, और दोनों में ही डिफरेंस होता है।
प्रोकैरियोटिक में भी, यूकैरियोटिक में भी। तो हम यहाँ पर न्यूक्लियस के बेस पर ही इसे क्लासिफाई करके पढ़ने वाले हैं। तो ध्यान से सुनिएगा कि कुछ जीव जैसे कि हो गए जीवाणु, इनमें अल्प विकसित केंद्रक पाया जाता है, यानी इनमें केंद्रक कैसे होता है भाई, अल्प विकसित होता है। जैसे हमारे में केंद्रक पूर्ण रूप से विकसित होता है ना, वैसे उनमें केंद्रक पूर्ण रूप से विकसित नहीं होता बल्कि अल्प विकसित होता है। अर्थात केंद्र में एक निश्चित संरचना का अभाव होता है तथा उस, उसके प्रमुख अवयव जैसे कि केंद्रक कला हो गया, केंद्रिका हो गया, ये सारी चीजें उसमें अनुपस्थित होती हैं। अब बात यह आती है कि जब बोल रहे हैं जीवाणु में केंद्रक का ही अभाव है, तो केंद्रक में ही तो केंद्रक कला पाई जाती है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, और केंद्रक के अंदर ही केंद्रिका पाई जाती है। तो भैया जब केंद्रक ही ठीक से नहीं बना हुआ है तो केंद्रक कला कहाँ से आ जाएगी, केंद्रिका कहाँ से आ जाएगी, नहीं आ पाएगी। तो उसका क्या होता है यहाँ पर अभाव यानी कि कमी होती है। वास्तविकता में केंद्रक के स्थान पर इनमें नग्न डीएनए पाया जाता है। इसी के साथ केंद्रक की इस प्रकार की संरचना को आरंभिक केंद्रक या न्यूक्लियोइड या फिर जीनोफर के नाम से जाना जाता है, या इसे जीनोफर भी कहते हैं। ऐसे जीव जिनमें केंद्रक कला का अभाव होता है उसे हम पूर्व केंद्रकीय जीव यानी प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स कहते हैं। तो अब आपसे कोई बोले कि चलो भाई जल्दी से खड़े हो जाओ और हमें दो चीज़ों में डिफरेंस करके बताओ, दो चीज़ों में अंतर करके बताओ, एक तो प्रोकैरियोटिक दूसरा यूकैरियोटिक, तो आप डिफरेंस कैसे करोगे, आप अंतर कैसे करोगे कि प्रोकैरियोटिक एक ऐसी कोशिका होती है जहां पर केंद्रक कैसा होता है, अल्प विकसित होता है, उसका अभाव होता है, जिसके कारण उसमें केंद्रक कला नहीं पाई जाती, केंद्रिका भी नहीं पाई जाती है। क्लियर? और वहीं अगर मैं आपसे बोलूं ऐसे जीव क्या कहलाते हैं तो वो प्रोकैरियोटिक कहलाते हैं। और यूकैरियोटिक की अगर मैं बात करूं तो भाई वह सारी चीज़ें आपको मिलेगी। प्रोकैरियोटिक एक प्रिमिटिव सेल होती है जिसमें चीज़ें पता है कैसी होती हैं, कई सारे तरीके से कम कम होती हैं, और यूकैरियोटिक में चीज़ें कैसी होती हैं, ज़्यादा ज़्यादा होती हैं, मतलब हर एक चीज़ रहती है। चलिए और समझते हैं, ऐसे जीव जिनके कोशिका में केंद्रक झिल्ली द्वारा आवृत सुविकसित केंद्रक पाया जाता है। सुविकसित बोले तो भाई पूर्ण रूप से विकसित, अच्छी तरह से विकसित या फिर अच्छी तरह से डेवलप न्यूक्लियस अगर मिलता है तो उसी को हम सुकेंद्रकीय जीव यानी यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स कहते हैं। इसी के साथ इन कोशिकाओं को यूकैरियोटिक को पुनः दो भागों में, जैसे कि इनको पादप व जंतु कोशिकाओं में डिवाइड किया गया है, और भी कई सारी इसमें चीजें आती हैं। लेकिन अगर मैं बोलूं कि प्रोकैरियोटिक में क्या-क्या आता है तो जैसे बैक्टीरिया आ जाते हैं, ब्लू ग्रीन एल्गी आ जाती है यानी जीवाणु आ जाते हैं, नील हरित शैवाल आती है। और वही मैं आपसे बोलूं यूकैरियोटिक में क्या आता है तो आप क्या बोलेंगे कि इसमें आते हैं जैसे प्लांट्स हो गया, जैसे एनिमल्स हो गए, ये सब। अब बात आती है कि मैम हमें कॉन्सेप्ट तो क्लियर हो गया, हमें कहानी तो अच्छे से समझ में आ गई, लेकिन क्या हम एक चार्ट के फॉर्म में इसे समझ सकते हैं? हाँ जी बिल्कुल समझ सकते हैं। तो ध्यान से देखिएगा, एक साइड मैंने बनाया है पूर्व केंद्रीय कोशिका को और एक साइड मैंने लिखा है सुकेंद्रकीय कोशिका को। अब दोनों में ही क्या अंतर होता है, तो सबसे पहला अंतर हम केंद्रक के आधार पर देखते हैं। तो ध्यान से सुनिएगा, इसमें केंद्रक अल्प विकसित होता है। पूर्व केंद्रकीय कोशिका एक ऐसी कोशिका होती है जिसमें केंद्रक कैसा होता है, अल्प विकसित होता है, ठीक से विकसित नहीं होता। अर्थात इसमें केंद्रक कला यानी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, केंद्रिका यानी कि न्यूक्लियस आदि कैसे होते हैं, अनुपस्थित होते हैं, वो नहीं पाए जाते हैं। और वहीं आपसे मैं बोलूं सुकेंद्रकीय कोशिका के बारे में, तो इसमें केंद्रक कैसा होता है, अच्छी तरह से विकसित होता है, सुविकसित होता है। अर्थात इसमें केंद्रक कला, गुणसूत्र, केंद्रिका, ये सारी ही चीजें क्या होती हैं, प्रेजेंट यानी कि उपस्थित। क्लियर? चलो नेक्स्ट देखते हैं कोशिकांग। केंद्रक, जैसे पूर्व केंद्रकीय कोशिका की हम बात करें तो इसमें कौन-कौन से कोशिकांग जो हैं वो पाए जाते हैं, और यू केंद्रकीय में यानी कि सुकेंद्रकीय में कौन-कौन से कोशिकांग पाए जाते हैं। तो मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। पूर्व केंद्रकीय कोशिका की अगर मैं बात करूं तो इसमें झिल्ली वाले कोशिकांग नहीं पाए जाते हैं, जिसे माइटोकॉन्ड्रिया जैसे गोल्जी कॉइल जैसे हरित लवक नहीं पाए जाते। वे सारे कोशिकांग जो झिल्ली युक्त होते हैं वो पूर्व केंद्रकीय कोशिका में नहीं पाए जाते। और ये सारी चीजें कहाँ पाई जाती हैं, यू के सुकेंद्रकीय कोशिका यानी यूकैरियोटिक सेल में। इनमें सभी झिल्ली युक्त कोशिकांग जो हैं वो पाए जाते हैं। नेक्स्ट आइएगा, पूर्व पूर्व केंद्रकीय कोशिका में जो राइबोसोम होते हैं भाई वो सेवेंटी एस प्रकार के होते हैं। और वहीं अगर मैं आपसे बोलूं सुकेंद्रकीय कोशिका यानी कि यूकैरियोटिक सेल, तो इसमें राइबोसोम एट्टी एस प्रकार के होते हैं। इसमें क्या होते हैं, एट्टी एस प्रकार का होता है। क्लियर? चलो नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट आते हैं अगली कहानी श्वसन को लेकर। तो श्वसन की अगर मैं बात करूं, इसमें श्वसन कोशिका कला यानी कि जो हमारी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है, सेल मेम्ब्रेन होती है, कोशिका कला मतलब सेल मेम्ब्रेन, तो इसमें श्वसन कोशिका कला की विशेष संरचना मीसोसोम में होता है। ध्यान से सुनिएगा, कोशिका कला का यहाँ पर नाम लिखा है, जिसे बेटा हम क्या बोलते हैं, तो जिसे हम सेल मेम्ब्रेन बोलते हैं। तो हमने देखा कि इसमें श्वसन कोशिका कला सेल मेम्ब्रेन की एक विशेष संरचना होती है मीसोसोम, उसी में इसमें श्वसन होता है। और मैं सुकेंद्रकीय कोशिका की बात करूं तो इसमें श्वसन माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, जिसे हम सूत्रकणिका कहते हैं।
नेक्स्ट आते हैं पूर्व केंद्र की कोशिका में रिक्तिका के बारे में, वैक्यूल्स के बारे में। तो वैक्यूल्स की अगर मैं बात करूं, सो वैक्यूल्स की अगर हम बात करें यानी रिक्तिकाओं की बात करें तो भाई रिक्तिकाएं इसमें कैसी होती हैं? तो पूर्व केंद्र की कोशिकाओं में रिक्तिकाएं अनुपस्थित होती हैं और सुकेंद्रकीय कोशिकाओं में रिक्तिकाएं क्या होती हैं? तो पादप कोशिकाओं में ही ये पाई जाती हैं और जंतु कोशिकाओं में कैसी, जंतु में भी पाई जाती हैं, पादप कोशिकाओं में रिक्तिकाएं थोड़ी सी बड़ी होती हैं और जंतु कोशिकाओं में छोटी-छोटी पाई जाती हैं। तो इनकी पादप कोशिकाओं में रिक्तिकाएं पाई जाती हैं, तो पादप के साथ हम जंतु भी मेंशन कर लेंगे। उसके पीछे रीजन है, कई सारे स्टूडेंट्स को ऐसा लगता है कि हमारे में रिक्तिकाएं नहीं पाई जाती, ना जी ना, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, हमारे में भी ये रिक्तिकाएं पाई जाती हैं। जंतु में बस थोड़ी सी छोटी-छोटी होती है और प्लांट में एक बड़ी रिक्तिका बीच में पाई जाती है। गुणसूत्र की अगर मैं बात करूं तो यस, पूर्व केंद्र की कोशिका में गुणसूत्र एकल यानी कि सिंगल होते हैं और सुकेंद्र की कोशिका में ये बहुल यानी कि मल्टीपल होते हैं। कोशिका विभाजन के बारे में जानते हैं, इसमें विखंडन और मुकुलन द्वारा कोशिका विभाजन होता है और सुकेंद्र की कोशिका में समसूत्री विभाजन व अर्धसूत्री विभाजन होता है। अब बात ध्यान से सुनिएगा, कोशिका विभाजन का होना अति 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 आवश्यक होता है। जैसे अगर मैं आपसे बोलूं कि आपके शरीर में कोशिका का विभाजन होता है तभी तो हमारा पूरा शरीर ऐसे ग्रोथ करता है, वृद्धि करता है। कोशिका का विभाजन नहीं होगा तो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी का विकास भी संभव नहीं हो पाएगा, है ना, एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन डेवलप नहीं हो पाएगी। तो अब बात आती है कि मैम सब में ही होता है क्या, तो ध्यान से सुनो। सबसे पहले मैं प्रजनन की ही बात करती हूँ, है ना, क्योंकि यहाँ विखंडन और मुकुलन लिखा है तो मैं आपको अच्छे से पहले तो यही क्लासीफाई क्लैरिफाई कर देती हूँ कि अगर बात आती है बेटा प्रजनन की यानी कि रिप्रोडक्शन की, तो प्रजनन ना दो प्रकार से होता है। कितने प्रकार से होता है? तो ये जो प्रजनन है भाई वो दो प्रकार से होता है। कितने प्रकार से? दो प्रकार से। और वो कौन-कौन सा होता है? तो एक तो होता है बेटा अलैंगिक प्रजनन। कौन सा प्रजनन? अलैंगिक प्रजनन। और एक होता है लैंगिक प्रजनन। कौन सा प्रजनन? लैंगिक प्रजनन। यानी कि एक होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और एक होता है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। ध्यान से सुनिए, अब मैं अगर तुमसे बोलूं कि जो ये अलैंगिक प्रजनन है भाई और लैंगिक प्रजनन, इन दोनों में क्या अंतर होता है? तो जो अलैंगिक प्रजनन होते हैं उनमें नर और मादा दोनों का ही होना आवश्यक बिल्कुल भी नहीं होता है।
यानी कि इसमें केवल नर भी हो सकता है या फिर केवल मादा भी हो सकती है, या तो केवल मेल होगा या तो केवल फीमेल होगी। हम बोलें कि एक ऐसा प्रजनन होगा जिसमें दोनों ही उपस्थित हो तो ऐसा नहीं होता है। और वहीं अगर मैं आपसे बात करूं किसके बारे में, लैंगिक प्रजनन के बारे में, तो ध्यान से सुनना कि जो लैंगिक प्रजनन होता है उसमें सबका होना आवश्यक है। मतलब इसमें नर का भी होना आवश्यक होता है और मादा का भी होना आवश्यक होता है। तो ये यहाँ से हम कॉपी कर लेते हैं और हम इसको उठा के यहाँ पर पेस्ट कर लेते हैं। क्लियर? चलो एक चीज और, इधर क्रॉस नहीं लगेगा बल्कि इधर लगेगा और राइट। क्यों लगेगा? क्योंकि जो लैंगिक प्रजनन होता है उसमें दोनों ही जरूरी होते हैं। ठीक है, तो अब मेरी बात और ध्यान से सुनो, कहानी केवल यहीं पर समाप्त नहीं होती है। अभी हमने विखंडन लिखा, हमने मुकुलन लिखा और एक साइड हमने लिखा है अर्धसूत्री विभाजन, समसूत्री विभाजन। देखो वो विभाजन अलग कहानी होती है और प्रजनन एक अलग कहानी होती है। हाँ कनेक्शन है, लेकिन अर्धसूत्री समसूत्री दोनों ही इससे रिलेटेड है नहीं, वो मैं आपको अभी थोड़ा थोड़ा सा बताती हूँ। वैसे तो ये हमें कहाँ पढ़ना होगा, कोशिका विभाजन वाले भाग में, पर इस लेवल पे जाकर नहीं पढ़ना है। और आप क्लास नाइन्थ में हो तो आपके में प्रजनन वाला चैप्टर भी नहीं है, बट फिर भी मैं आपको थोड़ा थोड़ा बेसिक के लिए बता देती हूँ, वरना आधे लोगों को लगता है कि मैम ये विखंडन कहाँ से आया, मुकुलन कहाँ से आया, तो बस वो मैं आपको बता रही हूँ कि जो अलैंगिक प्रजनन होता है जिसमें या तो नर होंगे या तो मादा होंगी, है ना। तो ये कैसा प्रजनन होता है जिसमें विखंडन की प्रक्रिया होती है, मुकुलन की प्रक्रिया होती है, खंडन होता है, इसी के साथ साथ बीजांड महासभा संघ होता है, पुनर्जनन होता है। तो ये कुछ ऐसी प्रक्रिया होती है जिनके माध्यम से प्रजनन होता है। तो जहां पर भी बेटा किसकी बात हो सुनो, जहां पर भी बात हो किसकी, विखंडन की, जहां पर भी बात हो खंडन की, विखंडन अलग है, खंडन अलग होता है, मुकुलन अलग होता है, है ना। ध्यान से सुनना, मुकुलन भी कैसा होता है, अलग होता है, और इसी के साथ साथ भाई पुनर्जनन भी अलग होता है, पुनर्जनन भी अलग होता है, और इसी के साथ साथ बीजांड, बीजांड सभा संघ भी कैसा होता है, अलग अलग होता है। ठीक है, एक प्र, एक कायिक प्रवर्धन होता है वो भी अलग होता है। तो अब सुन लो, कहीं पर भी तुम्हें इतने प्यारे प्यारे नाम मिल जाए ना तो समझ जाना कि भाई वहां पर किसकी बात चल रही है, अलैंगिक प्रजनन की बात चल रही है। और लैंगिक प्रजनन में क्या होता है, तो भाई ये दोनों मतलब इसमें नर और मादा का होना बहुत आवश्यक होता है। तो जब भी हम लैंगिक प्रजनन पढ़ते हैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पढ़ते हैं, तो उसमें हम नर जनन तंत्र अलग पढ़ते हैं और हम मादा जनन तंत्र अलग पढ़ते हैं। तो इसमें नर जनन तंत्र के बारे में पढ़ा जाता है और यहाँ पर मादा जनन तंत्र के बारे में पढ़ा जाता है। किसके बारे में? मादा जनन तंत्र के बारे में पढ़ा जाता है। क्लियर? तो हमने एक चीज़ नोटिस करी, प्रजनन के बारे में भी मैम ने आपको बता दिया और मैम ने आपको दोनों तरीके से बता दिया है, थोड़ा थोड़ा सा एक ओवरव्यू दिया है। अब बात आती है विभाजन की, तो उसे भी थोड़ा सा यहाँ पर मैं बता देती हूँ, है ना। तो अगर मैं बात करूँ भाई कोशिका विभाजन, ध्यान से सुनना, आपकी एनसीईआरटी में थोड़ा सा ही है, लेकिन मैं फिर भी आपको बताती हूँ कि ये तीन तरीके का होता है, ठीक है ना। ये जो कोशिका विभाजन है वो तीन तरीके का होता है, एक असूत्री विभाजन, एक अर्धसूत्री विभाजन और एक समसूत्री विभाजन। हमारे शरीर में कौन सा होता है? तो समसूत्री, अर्धसूत्री दोनों होता है। हमने क्या किया, इसे दो पार्ट में क्लासिफाई किया है, है ना। पहले तो इसे मैं ऐसे लिख लिया, इसे दो पार्ट में मैं डिवाइड कर देती हूँ। एक साइड क्या लिख दूं, एक साइड लिख देती हूँ समसूत्री विभाजन और एक साइड में लिख देती हूँ अर्धसूत्री विभाजन, है ना। एक तो समसूत्री विभाजन हो जाएगा और एक क्या होगा, अर्धसूत्री विभाजन होगा। समसूत्री विभाजन हमारे शरीर के वृद्धि वाले भागों में होता है, जिसके कारण हमारा बॉडी जो है वो डेवलप करता है, उसका विकास होता है, वो उसकी ग्रोथ होती है, वृद्धि होती है। <coughs> और वहीं अगर मैं अर्धसूत्री विभाजन की बात करूं तो अर्धसूत्री विभाजन हमारी जनन कोशिकाओं में होता है। जनन कोशिकाओं में ये विभाजन होगा तभी जाके एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी का विकास हो पाएगा। क्लियर? तो ये एक छोटी सी कहानी थी। वहाँ विखंडन और मुकुलन क्यों लिखा है, अब देखो ये तो संभव नहीं है कि मैं पूरा विखंडन पूरा मुकुलन पढ़ाऊं, क्योंकि यही पढ़ाने जाऊंगी तो ये दो प्रकार से होता है, एक द्विविखंडन अलग होता है और एक बहुविखंडन अलग होता है, पर हमें उतना नहीं जाना है। आप केवल ये ध्यान रखो कि मैम ने हमारे कॉन्सेप्ट क्लियर कर दिए हैं, तो हमें समझ में आ गया कि पहली बात तो ये विखंडन और मुकुलन एक अलैंगिक प्रजनन होता है, और हमने जान लिया है कि पूर्व केंद्र की कोशिका में एक प्रोकैरियोटिक सेल में यही होता है। और जो हमारे शरीर की हम बात करें, प्लांट्स की बात करें, सुकेंद्र की कोशिका में, उसमें कौन सा कोशिका विभाजन होता है, तो उसमें समसूत्री विभाजन और अर्धसूत्री विभाजन होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आते हैं। और एक चीज और, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमारे शरीर में कोशिका का विभाजन हो। हमारे शरीर में एक कोशिका से दूसरी कोशिका का विभाजन होना भी अति आवश्यक होता है। लेकिन कई सारे स्टूडेंट्स को ऐसा लगता है कि मैम ये थी एक कोशिका और इसके अंदर है एक केंद्रक, है ना मैम, ये थी कोशिका और इसके अंदर क्या है, केंद्रक, और केंद्रक के अंदर ही क्या पाई जाती है, केंद्रिका पाई जाती है। तो मैम जब ये विभाजित होकर दूसरी कोशिका में कन्वर्ट होगा तो इसका आधा हिस्सा वहां चला जाएगा, फिर बचा हुआ हिस्सा फिर विभाजित होगा, फिर बचा हिस्सा फिर विभाजित होगा। तो मैम एक पॉइंट ऐसा भी तो आएगा कि उस कोशिका के पास कुछ बचेगा ही नहीं। ना जी ना, इस प्रकार से बिल्कुल भी कोशिका विभाजन नहीं होता है। ये आपको मैं बिल्कुल एंड में अच्छे से बताऊंगी कि कोशिका विभाजन कैसे होता है। डन। चलो, तो हमने ये पूरी कहानी भी समझ ली है। अब आते हैं नेक्स्ट, कोशिका द्रव्य साइटोप्लाज्म के बारे में हम जानते हैं। ध्यान से सुनना, कोशिका में भरा, हमारी पूरी सेल में भरा हुआ ये एक ऐसा लिक्विड होता है, एक ऐसा द्रव्य होता है जिसमें अन्य कोशिकांग उपस्थित होते हैं, अदर सेल ऑर्गेनल्स होते हैं। जैसे आप ये देख पा रहे हो, ये हमारे शरीर की क्या है, कोशिका है, है ना। अगर मैं बात करूं तो आप ये देख पा रहे हो, ये कोशिका का स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, जिसमें आप नोटिस कर रहे हो कि यहाँ तो ई आर भी मिल रहे हैं, यहाँ पर रफ भी है, स्मूथ भी है, ये माइटोकॉन्ड्रिया भी है, ये हमें गोल्जी कॉय भी मिल रहा है, राइबोसोम भी बिखरे हुए हैं। तो हमने एक चीज़ नोटिस करी कि अगर ये हमारे पास कोशिका द्रव्य नहीं होगा, साइटोप्लाज्मिक जेलीनुमा पदार्थ नहीं होगा, तो ये सारे कोशिकांग जो हैं इकट्ठा होकर एक ही प्लेस पे, एक ही स्थान पर आ जाएंगे। तो ऐसा कुछ ना हो, इसी के लिए पूरी कोशिका में ये बिखरा हुआ सा, फैला हुआ सा होता है। तो ध्यान से सुनना, जैसे अगर मैं तुमसे बोलूं ये कुछ ऐसा स्ट्रक्चर है, है ना, और ये क्या है भाई, सुनते चलना, ये क्या है हमारी, तो ये है हमारी केंद्रिका और ये है केंद्रक। आप कोई तुमसे बोले कि जल्दी से बता दो कि जो केंद्र कोशिका द्रव्य होता है यानी साइटोप्लाज्म है वो कहाँ कहाँ पाया जाता है, तो तुम क्या बोलोगे कि मुझे पूरा पता है कि साइटोप्लाज्म कहाँ कहाँ पाया जाता है। जैसे ये पूरे इन हिस्सों में पाया जाता है, जैसे ये पूरे इन हिस्सों में पाया जाता है, ये पूरा कहाँ तक, केंद्रक तक, ये पूरा ऐसा होगा। और ये कहाँ तक बेटा पाया जाता है, तो ये केंद्रक तक पाया जाता है। डन। इसी को हम क्या बोलते हैं, तो यही कोशिका द्रव्य होता है और इसमें कई सारे कोशिकांग जो हैं वो उपस्थित होते हैं, चाहे वो mitochondria, lysosome, Golgi body, ER हो गया, खुरदुरी हो गया, चिकनी हो गया, कोई भी क्यों ना हो, है ना, सब इसमें प्रेजेंट होते हैं। तो कोशिका में भरा वह द्रव्य जिसमें अन्य कोशिकांग उपस्थित होते हैं, वह कई रासायनिक व भौतिक क्रियाएं संपन्न होती हैं, उसी को हम क्या बोलते हैं, साइटोप्लाज्म कोशिका द्रव्य कहते हैं। डन। चलो, तो ये तुम्हें दिख रहा होगा, है ना, जेली के फॉर्म में होता है। कोशिका द्रव्य के अब काम क्या होते हैं, देखो कोई ना कोई काम तो ये करता होगा, वैसे सबसे मेन काम तो मैंने आपको इसका बता ही दिया है। और सुनो, ये कोशिकांगों के मध्य पदार्थों के विनिमय में सहायता करता है।
जितने भी कोशिकांग है, है ना, चाहे वो माइटोकॉन्ड्रिया, लाइसोसोम, गोल्जी बॉडी, जितने भी कोशिकांग है उनके बीच में जो पदार्थ हैं, जो सब्सटेंस है, उनको एक्सचेंज करने में ये क्या करता है, हेल्प करता है। इसी के साथ यह आवश्यक अणु जैसे क्या हो गया, अमीनो एसिड हो गया, अमाइनो एसिड या जिसे हम अमीनो अम्ल कहते हैं, ग्लूकोज हो गया, विटामिन हो गया, आयरन हो गया आदि के लिए भंडार गृह की भांति भी कार्य करता है। इसी के साथ ये कुछ उपापचयी पथों के कार्यस्थल के रूप में कार्य करता है, जैसे हम जिसे क्या बोलते हैं, ग्लाइकोलाइसिस कहते हैं। तो हमें ये चीज़ पता है कि ये जो उपापचयी पथ होते हैं, एक तरीके से रास्ते की यहाँ पर बात चल रही है, उपापचयी बोले तो मेटाबॉलिक की बात चल रही है, तो यह कुछ उपापचयी पथों के कार्यस्थल के रूप में भी कार्य करता है, जिसे हम ग्लाइकोलाइसिस कहते हैं। तो भाई हमें तो कितना कुछ पता चल गया कोशिका द्रव्य के बारे में कि ये जो चिपचिपा पदार्थ है, तरल पदार्थ है, ये तो बहुत सारे काम करता है। और देखते हैं कि ये बाकी और क्या काम करता है या दूसरी चीज़ें, इसके बारे में तो कहानी हो गई है। अब हम आते हैं कोशिका अंगक की तरफ। ध्यान से सुनो, कोशिका के अंगों को तो हम पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, बट उसके पहले जितने हमारे सेल से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पार्ट्स थे वो मैं आपको बहुत अच्छे से बता चुकी हूँ। क्लियर? मतलब जो मेन मेन पार्ट्स थे, है ना, जो एक कोशिका में होने ही चाहिए, वैसे होने तो ये सब भी चाहिए, लेकिन सबसे पहले जो हमें पढ़ना होता है, चाहे वो हमारा केंद्रक था, चाहे वो हमारी कोशिका झिल्ली थी, चाहे वो कोशिका भित्ति थी, एक्स वाई जेड जितनी चीज़ें उसके अंदर भी हमने पढ़ी, वो पूरा पार्ट होता है कवर कंप्लीट। अब हम यहाँ से कोशिका अंगक के बारे में, सेल ऑर्गेनेल्स के बारे में पढ़ना स्टार्ट करते हैं। ठीक है, चलो। तो जैसे कि आप ये स्ट्रक्चर देख रहे होंगे और आपको पता चल रहा होगा कि अरे यार इसमें तो कितनी सारी चीज़ें, लेकिन मैम ये माइटोकॉन्ड्रिया क्या काम करता है, मैम ये गोल्जी कॉय क्या काम करता है, ईआर का क्या काम होता है, ये सब आपके माइंड में चल रहा होगा। तो बस थोड़ी देर में आपको ये कहानी भी अच्छे से क्लियर हो जाएगी। तो ध्यान से सुनना, बड़ी तथा जटिल कोशिकाओं जिसमें बहुकोशिकीय जीव की कोशिकाएं शामिल होती हैं को जीवित रहने हेतु अनेक उपापचय क्रियाओं की आवश्यकता होती है। बिल्कुल सही कहा है, बड़ी बोल रहे हैं और जटिल कोशिकाएं बोल रहे हैं, मतलब कॉम्प्लेक्स सेल की बात चल रही है जिसमें बहुकोशिकीय जीवों की कोशिकाएं शामिल होती हैं, यानी हमारी कोशिकाएं शामिल होती हैं। बहुकोशिकीय जीव मतलब हम ही तो होते हैं। भाई देखो, आपको बहुत अच्छे से पता है, मैम ने अभी स्टार्टिंग में बताया था कि कोशिका में ही अगर हम बात करें तो एक कोशिकीय जीव अलग होते हैं, बहुकोशिकीय जीव अलग होते हैं। यूनिसेलुलर, मल्टीसेलुलर दोनों ही कैसे होते हैं, अलग अलग होते हैं। यूनिसेलुलर में जितने भी आ, कोई भी स्ट्रक्चर अगर होता है या जो जीव होता है वो केवल एक सिंगल सेल से मिलकर बना होता है। वहीं मल्टीसेलुलर की मैं बात करूं तो उसमें जो जीव होते हैं वो बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं। तो हमने जाना बड़ी तथा जटिल कोशिकाओं जिसमें बहुकोशिकीय जीवों की कोशिकाएं शामिल हैं को जीवित रहने हेतु अनेक उपापचयी क्रियाओं की आवश्यकता होती है, ठीक है ना। इन विभिन्न प्रकार की उपापचयी क्रियाओं को समुचित रूप से अलग-अलग संपन्न करने के लिए कोशिकाएं झिल्ली युक्त छोटी-छोटी संरचनाओं यानी कि अंगक का उपयोग करती हैं। समझ रहे हो? और यह यूकैरियोटिक कोशिकाओं का विशेष गुण है जो इन्हें प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं से अलग रखता है। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर मैं बहुकोशिकीय जीव या हमारी बात करूं या प्लांट्स की बात करूं, इतनी सारी एक्टिविटीज़ उसमें होती हैं, उसमें पाचन शामिल है, श्वसन शामिल है, उत्सर्जन शामिल है, बहुत सारी चीज़ें शामिल होती हैं। तो इन विभिन्न प्रकार की उपापचयी क्रियाओं को समुचित रूप से अलग-अलग, मतलब अलग-अलग ही संपन्न करने के लिए कोशिकाएं झिल्ली युक्त छोटी-छोटी संरचनाओं में यानी कि अंगों में बटी होती हैं और उसका हम उपयोग करके सारे काम आसानी से करते हैं। अच्छा एक बात बताओ, तुमसे कभी कोई ये बोल सकता है क्या कि जो तुम्हारा हार्ट है, एक काम करते हैं आज इससे ये बोलते हैं कि ये रेस्पिरेशन में हेल्प करेगा, ये श्वसन में हेल्प करेगा? हम नहीं बोल सकते हैं ये चीज़, क्योंकि हार्ट का काम पंप करने का है और ये हमारे पूरे बॉडी में ब्लड को पहुंचाने का काम करता है। वहीं मैं तुमसे बोलूं कि किडनी का या उत्सर्जन तंत्र की बात चल रही है तो वो तुम्हारे यूरिया को फिल्टर करने का काम करता है। तो हमारे शरीर में जितने भी अंग हैं उन सब का अपना अलग-अलग काम होता है, लेकिन वो सारे अपने अलग-अलग काम को किसकी हेल्प से करते हैं, किसकी सहायता से करते हैं, तो वो कोशिकाओं की सहायता से करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आते हैं। जीव द्रव्य प्रोटोप्लाज्म के बारे में हम पढ़ना शुरू करते हैं, क्योंकि एक कंफ्यूजन होती है कि मैम कोशिका द्रव्य और जीव द्रव्य एक ही होते हैं क्या? ना जी ना, बिल्कुल भी नहीं है ऐसा। और जो आपसे बोले तो बोल देना ना, बिल्कुल भी ऐसा नहीं होता है। हमें magnet brains Hindi medium channel पर पढ़ाया गया है, मैम ने पढ़ाया है कि जीव द्रव्य अलग होते हैं, कोशिका द्रव्य अलग होते हैं। ठीक है, चलिए, तो यह एक कोशिका का तरल सजीव भाग होता है जो कोशिका द्रव्य व केंद्रक द्रव्य से मिलकर बना होता है। कौन से द्रव्य से मिलकर बना होता है? तो भाई आप साइटोप्लाज्म को भी ऐड कर दो और केंद्रक द्रव्य को भी ऐड कर दो, तो अगर हम दोनों को ऐड कर देंगे तो फिर क्या बन जाएगा? प्रोटोप्लाज्म बन जाएगा, यानी कि जीव द्रव्य बनेगा। अब आपको पता है कि केंद्रक के अंदर जो द्रव्य पाया जाता है उसी को तो हम केंद्रक द्रव्य कहते हैं, न्यूक्लियोप्लाज्म कहते हैं। और वहीं अगर मैं बात करूं कोशिका द्रव्य क्या होता है, तो जो पूरी कोशिका में पाया जाता है, जब हम इन दोनों को मिला देंगे ना तो भाई फिर वहां पर क्या बनता है? जीव द्रव्य, यानी कि फिर बनता है प्रोटोप्लाज्म। पॉइंट क्लियर हुआ? चलिए नेक्स्ट आते हैं।
अंतःप्राद्रव्यीय जालिका। तो हमने प्रोटोप्लाज्म को थोड़ा सा अलग कर कर पढ़ा। अब हम एक एक करके सभी कोशिकांग को जो अति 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 महत्वपूर्ण है, जो हमारे शरीर में जितनी सारी क्रियाएं चल रही हैं उन सबके लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। क्यों? क्योंकि अगर मैं तुमसे ये बोलूं कि जैसे कोशिका है, कोशिका में कई सारी कोशिकाएं होती हैं भाई, मतलब हमारे शरीर में अरबों की संख्या में होती हैं। और अगर मैं आपसे ये बोलूं कि हर एक कोशिका में अंतःपराद्रव्यीय जालिका नहीं है तो क्या काम अच्छे से चल पाएगा? नहीं चल पाएगा। इसका होना अति आवश्यक है, माइटोकॉन्ड्रिया का होना आवश्यक है, लाइसोसोम का, राइबोसोम, सबका अपना काम होता है, समझ रहे हो? लेकिन मैम क्या काम होता है इसका, तो एक एक करके हम पढ़ते हैं। सबसे पहले हम अंतःपराद्रव्यीय जालिका के बारे में, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बारे में जानते हैं। सो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, पहली बात तो ये कुछ ऐसा दिखाई देता है। यह कोशिका द्रव्य में फैली नलिकाओं एवं थैलीनुमा संरचनाओं का एक जटिल जाल होता है। ये काफी ज्यादा कैसा होता है, कॉम्प्लेक्स होता है, जो केंद्रक कला से कोशिका झिल्ली तक फैली रहती है। मतलब कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से कहाँ तक, सेल मेम्ब्रेन तक फैला हुआ सा ये रहता है। ये रहा भाई तुम्हारा केंद्रक, अंदर के साइड ये केंद्रक है और ये यहाँ से ऐसा है और ये फिर फैला हुआ सा अनियमित आकार में होता है, इर्रेगुलर शेप में ये होता है। क्लियर? एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था पोर्टर, इन्होंने ही इसे यह नाम दिया था अंतःपराद्रव्यीय जालिका। और यह पूर्व केंद्र की कोशिका व स्तनियों के आरबीसीज में नहीं पाए जाते हैं, इसका मतलब ये यूकैरियोटिक में, हमारे में, प्लांट्स में पाए जाते हैं। क्लियर? चलो, सो आई थिंक अब आपको लेना चाहिए इसका स्क्रीनशॉट ताकि हम आगे बढ़ सकें। चलिए भाई, तो स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब हम बढ़ते हैं आगे और इसकी कहानी को समझते हैं। अंतःप्राद्रव्यीय जालिका क्या होती है बेटा, ये तो तुमने अच्छे से जान लिया है ना। एक बार और देख लो कि केंद्रक होता है, केंद्रक के अंदर ही क्या पाई जाती है, केंद्रिका पाई जाती है। और इसी के साथ मैं आपको बता देती हूँ कि इसके चारों तरफ इस तरह से फैले हुए से ईआर पाए जाते हैं, जिनमें आधे हिस्से में आपको क्या मिलते हैं, राइबोसोम मिलते हैं। क्या मिलते हैं, राइबोसोम मिलते हैं। जिन आधे हिस्से पे ये राइबोसोम मिलते हैं उसे हम रफ ईआर बोलते हैं, यानी कि उसे हम खुरदुरा ईआर कहते हैं। ये क्या होगा, खुरदुरा ईआर या खुरदुरी अंतःपराद्रव्यीय जालिका। जिस आधे हिस्से पे वो छोटे-छोटे डॉट्स नहीं होते हैं उसे हम चिकनी अंतःपराद्रव्य जालिका कहते हैं। सुनो, तो अंतःपराद्रव्यीय जालिका की संरचना के बारे में हम देख रहे थे। ये संरचनाएं वसा एवं प्रोटीन की दोहरी कला से बनी होती हैं एवं आकृति के आधार पर निम्न तीन प्रकार की होती हैं। कितने प्रकार की होती हैं? तीन प्रकार की होती है। जैसे एक होती है सिस्टर्नी। क्या होती है ये सिस्टर्नी? तो यह थैलीनुमा लंबी व चपटी शाखा विहीन नलिकाएं होती हैं जो केंद्रक के चारों ओर समांतर रूप से व्यवस्थित होती हैं, समांतर रूप में व्यवस्थित होती हैं और इन्हीं पर राइबोसोम पाए जाते हैं। किस पर? सिस्टर्नी पर ही पाए जाते हैं, है ना। तो इसी में ही और समझते हैं हम पुट्टिका के बारे में। पुट्टिका क्या होती है? तो यह अंडाकार थैलियां होती हैं और नलिकाएं यानी कि ट्यूबल्स क्या होते हैं कि केंद्रक के पास व्यवस्थित होकर सिस्टर्नी व पुट्टिकाओं को जोड़कर जालक का यानी कि जाल का निर्माण करती है। उपरोक्त संरचनाओं के ऊपर राइबोसोम की उपस्थिति या फिर उसकी अनुपस्थिति के आधार पर ही अंतःप्राद्रव्य जालिका को दो प्रकार से जो है वो बांटा गया है, या मैं कहूँ अंतःप्राद्रव्य जालिका निम्न दो प्रकार की फिर ये होती है। और वो कौन कौन सी होती है? तो बेटा एक होती है खुरदुरी यानी कि रफ, और एक होती है चिकनी यानी कि स्मूथ। खुरदुरी और एक होती है क्या? चिकनी। क्लियर? चलिए नेक्स्ट देते देखते हैं इसी के आगे। इसी के आगे देखिएगा, सबसे पहले हम एक एक करके पढ़ के समझते हैं कि खुरदुरी और चिकनी में क्या अंतर होता है। सो, जिस हिस्से में वो राइबोसोम मिल जाते हैं वो खुरदुरी कहलाती है। लेकिन मैम ये काम क्या करती है? तो पहले तो सुनो, राइबोसोम की उपस्थिति के कारण ही ये खुरदुरी या कड़िकामय दिखती है, है ना। जिस हिस्से में ये छोटे छोटे से डॉट्स मिल रहे हैं तो वही आपका रफ वाला पार्ट होगा, और जिस हिस्से में ये नहीं मिल रहे हैं वो आपका बेटा कौन सा होगा? तो वो होगा स्मूथ वाला भाग। ठीक है, तो हमने क्या देखा, खुरदुरी या कड़िकामय अंतःप्राद्रव्यीय जालिका को। अब देखो ये काम क्या करती है, तो ये प्रोटीन संश्लेषण में भाग लेती है। किस में? प्रोटीन के संश्लेषण में भाग लेने का ये काम करती है। चिकनी अंतःप्राद्रव्यीय जालिका क्या काम करती है? तो ये राइबोसोम की अनुपस्थिति के कारण ये चिकनी होती है, मतलब इसमें राइबोसोम नहीं पाए जाते हैं, इसलिए ये स्मूथ चिकनी होती है। ये मुख्यतः वसा व ग्लाइकोजन के संश्लेषण में सहायक होती है। किसके संश्लेषण में सहायक होती है? वसा व ग्लाइकोजन के संश्लेषण में सहायक होती है। पॉइंट क्लियर हुआ, बात समझ में आई? चलो इसी में और देखिएगा अंतःप्राद्रव्यीय जालिका के कार्य क्या होते हैं, इसके काम क्या होते हैं। तो इसके कई सारे काम होते हैं। मेन काम तो मैंने आपको बता दिए कि ये क्या काम करती है, पर और भी कई काम हैं। जैसे ये कोशिका के अंतः कंकाल की भांति कार्य करती है तथा कोशिका के अंदर आकार को भी ये नियत बनाए रखने का काम करती है, ये नियत बनाए रखती है। ये कोशिका को प्रत्यास्थ या फिर मैं कह सकती हूँ लचीली बनाती है। ये कला जीवात जनन यानी मेम्ब्रेन, यानी कि जैसे अगर हम बात करें ना, क्या होता है कि हमें कई बार ऐसा लगता है कि खुरदुरी और चिकनी के आधार पर ही हम इसे क्लासीफाई कर सकते हैं, लेकिन नहीं, ईआर के इन दोनों को मिलाकर कई सारे काम होते हैं, तो वो हम अभी पढ़ रहे हैं। तो यह कला जीवात जनन द्वारा केंद्रक कला यानी कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के पुनः निर्माण में भी हेल्प करती है। नेक्स्ट आइएगा इसी के साथ खुरदुरी।
खुरदुरी अंतःप्राद्रव्यीय जालिका की अगर मैं बात करूं, ये प्रोटीन संश्लेषण हेतु स्थल प्रदान करती है। चिकनी अंतःप्राद्रव्यीय जालिका ग्लाइकोजन एवं वसा का संग्रह करती है। इसी के साथ यह कोशिका द्रव्य तथा केंद्रक के मध्य पदार्थ जो होते हैं विशेष रूप से प्रोटीन के परिवहन के लिए नलिका के रूप में काम करती है, यानी कि ये उसके ट्रांसपोर्टेशन के रूप में सहायक होती है, जो कि नलिका के रूप में इसका स्ट्रक्चर होता है। अंतःप्राद्रव्यीय जालिका कैसी होती है, तो ये एक अनिश्चित आकार की होती है। चलिए भाई, तो आपको ये पूरी कहानी अच्छे से समझ में आ गई होगी, है ना। और लास्ट वाला पॉइंट पे मैंने आपको फिर से सुन लीजिए कि ये कोशिका द्रव्य तथा केंद्रक के मध्य पदार्थों, यानी कि उसमें भी विशेष रूप से किसको, प्रोटीन के परिवहन के लिए नलिका के रूप में काम करती है। हाँ हाँ यार, ये बात तो एक, मतलब ये तो कंफर्म है कि अगर ईआर की बात करें तो वो नलिका जैसा उसका स्ट्रक्चर तो है, है ना। ट्यूबल्स स्ट्रक्चर वो कहलाएगा। इसी के साथ अनियमित आकार का होता है, उसका कोई निश्चित आकार बिल्कुल भी नहीं होता है, ठीक है। चलिए आगे आते हैं। ये कोशिका की जीव, जैव रासायनिक क्रियाओं के लिए कोशिका द्रव्यीय ढांचे का भी कार्य करती है। इसी के साथ साथ कशेरुकी की यकृत में चिकनी अंतःप्राद्रव्य जालिका विष तथा दवा के निराविषीकरण करने में भी महत्वपूर्ण भूमिका ये निभाती है। क्लियर? चलिए अब आते हैं नेक्स्ट गोल्जी उपकरण के बारे में जानने के लिए। आपके माइंड में अगर ये चल रहा हो कि मैम इतना सारा हमें पढ़ना पड़ेगा, मत पढ़ना तुम इतना सारा, मैं तुम्हें बता देती हूँ मेन इंपॉर्टेंट क्या क्या है। तो मेन इंपॉर्टेंट ये है कि तुम पहले तो इसके बारे में थोड़ा सा जान लेना और इसके पार्ट्स देख लेना, इसी के साथ तुम इसके भाग देख लेना, बस यहाँ तक का, बाकी ये तो थोड़ा थोड़ा सा इनके बारे में बस बताया है, ठीक है। गोल्जी उपकरण के बारे में आते हैं। गोल्जी उपकरण मतलब गोल्जी कॉय जो होती है या जो गोल्जी उपकरण होता है, इसका क्या काम होता है। उच्च पादपों व जंतुओं में अंतःप्राद्रव्यीय जालिका से ही जुड़ी हुई महीन कड़िका है, कड़हीन या चिकनी नलिका का एक गुच्छा पाया जाता है। इसी को हम गोल्जी कॉय या फिर हम इसे क्या बोलते हैं, गोल्जी संकुलन या फिर गोल्जी संकुल या फिर ये लिपोकॉन्ड्रिया या हम इसे डिक्टियोसोम जो कि किस में होते हैं, पादप में, ये कहते हैं। इसकी खोज कैमिलो गोल्जी ने की थी। क्या नाम था उनका? कैमिलो गोल्जी था, और उन्होंने अपने ही नाम पर इसका नामकरण किया था, इसका नाम दिया था। यह पूर्व केंद्रकीय कोशिकाओं परिपक्व चालनी नलिका व आरबीसी में कैसी होती है, अनुपस्थित होती है। पूर्व केंद्रकीय कोशिका का मतलब समझ गए ना? पूर्व केंद्रकीय कोशिकाओं का मतलब किससे है? प्रोकैरियोटिक सेल्स से है, उनमें ये नहीं पाई जाती हैं। इसी के साथ साथ परिपक्व चालनी नलिका की अगर मैं बात करूं या आरबीसीज में भी ये कैसी होती हैं, अनुपस्थित होती हैं। अब गोल्जी उपकरण का स्ट्रक्चर या मैं कहूँ उसकी संरचना कैसी होती है, तो सुनो, इसमें भी तीन प्रकार की संरचनाएं होती हैं। एक होती है सिस्टर्नी, एक होती है पुट्टिकाएं और एक होती है रिक्तिकाएं। एक के ऊपर एक व्यवस्थित चार से दस खोखली बेलनाकार नलिका ही सिस्टर्नी कहलाती है। तो ये जो एक के ऊपर एक खोखली जो है और इस तरीके से जो ये फैली हुई हैं लगभग कितनी होंगी, तो 4 से 10 खोखली बेलनाकार नलिकाएं ही क्या कहलाती हैं, सिस्टर्नी कहलाती हैं। पुट्टिकाएं क्या होती हैं, तो सिस्टर्नी के किनारों से टूटकर बनी गोलाकार थैलेनुमा संरचना ही पुट्टिकाएं कहलाती हैं। ये इसी से जो टूटकर बनी हुई होती है ना, है ना, ये इसी से ही साइड में जो टूटकर अलग से ये बनी हुई होती हैं, इन्हीं को ही हम क्या बोलते हैं, तो ये पुट्टिकाएं होती हैं। रिक्तिकाएं वैक्यूल्स क्या होती हैं, तो यह भी सिस्टर्नी से बनी होती है, किंतु चौड़ी थैलेनुमा संरचनाएं ये होती हैं, जिसे हम क्या बोलते हैं, रिक्तिकाएं कहते हैं। चलिए नेक्स्ट आते हैं इसी के साथ, इसका काम क्या होता है, तो स्रावी कोशिकाओं में, स्रावी कोशिकाएं मतलब जो बेसिकली सेक्रेशन का काम करती हैं, स्रावण करने का काम करती हैं किसी भी चीज़ का, तो स्रावी कोशिकाओं में विकरों का ये स्रावण करती हैं, यानी कि एंजाइम्स का स्रावण करती हैं। शुक्राणु के अग्रपिंडक, शुक्राणु बोले तो स्पर्म, तो स्पर्म की अगर मैं बात करूं, ध्यान से सुनना, तो हम बनाने जा रहे हैं इसका ये स्ट्रक्चर, क्लियर। तो हमने देखा कि ये कुछ भाई ऐसी ही होती है, ये यहाँ से ऐसी होती है और पीछे जाकर भाई ये पुच्छी जैसी कुछ हो जाती है। तो जो शुक्राणु होते हैं यानी कि जो स्पर्म है उसका आगे ही क्या पाया जाता है, एक्रोसोम पाए जाते हैं। तो शुक्राणु के अग्रपिंडक यानी कि एक्रोसोम का ये निर्माण करता है। हार्मोन्स हो गए, गोंद हो गया, रेजिन हो गया, इनके स्रावण में भी कौन सहायता करता है, गोल्जी कॉय करता है। नेक्स्ट आते हैं लयनकाय की तरफ, जिसे हम क्या बोलते हैं, तो लयनकाय को हम लाइसोसोम बोलते हैं। एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम क्या था, सी डी डुबे, इन्होंने ही 1955 में इसे डिस्कवर किया था। तो यह सुकेंद्रकीय कोशिकाओं में यानी कि यूकैरियोटिक सेल्स में ही प्रयोग, प्रमुखता पाया जाता है। सन 1955 में सी डी डुबे ने इसकी खोज की थी, जिसके लिए 1974 में इन्हें क्या मिल गया था भाई, नोबेल प्राइज भी मिला था। तो हमने जाना कि सी डी डुबे नाम के एक साइंटिस्ट थे, 1955 में इन्होंने हमें लयनकाय के बारे में बताया कि लाइसोसोम जैसा भी कुछ होता है, है ना। और इन्होंने ही इस डिस्कवरी के कारण ही, इनकी इस डिस्कवरी के कारण इन्हें क्या मिला था, 1974 में नोबेल प्राइज, नोबेल पुरस्कार भी मिला। ध्यान से देखो, लाइसोसोम इसमें इस तरह से बिखरा हुआ सा, फैला हुआ सा रहता है। ये आपको जो स्ट्रक्चर दिख रहा है ये हमारे शरीर की कोशिका का दिख रहा है, ठीक है। चलिए अब लाइसोसोम के बारे में ही हम जानते हैं। हमने ये तो जान लिया कि ये कैसा दिखाई देता है और ये कैसा बनता है, ये भी मैंने आपको बनाना सिखा दिया है। अब हम एक एक करके इसके काम के बारे में जानते हैं। जैसे आपने कई बार नाम सुना होगा कि लाइसोसोम को पाचन थैली के नाम से जाना जाता है। लाइसोसोम को आत्महत्या थैली के नाम से जाना जाता है। लेकिन मैम हम इसे सुसाइडल बैग बोल क्यों रहे हैं, हम इसे डाइजेस्टिव बैग क्यों बोल रहे हैं? क्या ये हमारे पाचन में हेल्प करता है, क्या ये सुसाइड कर लेता है क्या? तो ध्यान से सुनो, लाइसोसोम अंतःकोशिकीय पाचक तंत्र के रूप में कार्य करते हैं, इसीलिए हम इसे क्या बोलते हैं, पाचन थैली कहते हैं। वे कोशिका में प्रवेश करने वाले किसी भी बाहरी पदार्थ को नष्ट कर देते हैं, जैसे कि जीवाणु हो गया, है ना, और विषाणु हो गया। अगर ये हमारी कोशिका में प्रवेश करने की कोशिश करेगा, जैसे वायरस, बैक्टीरिया बहुत छोटे-छोटे होते हैं, बट इन केस अगर वो किसी सेल में जाने की कोशिश करेंगे तो ये उसे क्या करता है, डिस्ट्रॉय करने का काम करता है, वहीं नष्ट करने का काम करता है। इसी के साथ इस प्रकार वे जीवाणुओं से कोशिकाओं की सुरक्षा भी करते हैं। लाइसोसोम बैक्टीरिया से हमारी सेल को प्रोटेक्ट करके रखने का काम भी करते हैं। लाइसोसोम टूटे फूटे और फिर कमजोर कोशिकीय अंगकों को भी पचाकर दूर कर लेते हैं। ऐसा कोई कोशिकांग जो ठीक से काम नहीं कर पा रहा है या फिर किसी कारण टूट फूट गया है, तो ये उनको लाइसोसोम क्या कर लेते हैं, डाइजेस्ट कर लेते हैं और उनके नए प्रतिस्थापनों के लिए एक प्लेस भी बना देते हैं, जगह भी बनाने का काम करते हैं। क्लियर? तो इसे पाचन थैली के नाम से भी जाना जाता है। इसी के साथ इस प्रकार इस प्रकार वे कोशिका मलबे को दूर करते हैं। अतः लाइसोसोम एक प्रकार से कोशिका का कचरा निपटारी तंत्र, क्या बोलते हैं इसे हम, कचरा निपटारी तंत्र बनाते हैं। कोशिका संरचना के टूटते समय टूटते समय जब कोशिका क्षतिग्रस्त हो जाती है यानी डैमेज हो जाती है तो लाइसोसोम फट सकता है और एंजाइम अपने निजी कोशिकाओं को खा जाते हैं या फिर वो नष्ट कर देते हैं। इसीलिए क्या होता है कि लाइसोसोम उस कोशिका को क्या कर लेता है, मार देता है, खत्म कर लेता है, इसलिए इसे आत्मघाती थैली के नाम से जाना जाता है। आप सुनो, तीन नाम मैंने आपको इनके बताए हैं। हमने तीन नाम क्या-क्या देखे हैं, तो एक तो हम इसे पाचन थैली के नाम से जानते हैं क्योंकि ये कई सारे कोशिकांग जो मान लीजिए कि डैमेज हो गए हैं या ठीक से जो काम नहीं कर रहे हैं या मैं कहूँ जो वीक हो गए हैं, ये उनको क्या कर लेता है, डाइजेस्ट कर लेता है। ऐसा कोई बैक्टीरिया, ऐसा कोई वायरस जो कोशिका में घुसने की कोशिश करेगा, ये उसे वहीं पर मारने का काम करता है। इसी के साथ ये क्या करते हैं, तो जो चीज़ें जिन्हें डाइजेस्ट कर ली है, जिन्हें पचा लिया है, खा लिया है, उनको क्या करना, उनको समेट कर रखने का काम या कोशिका मलबे को ये दूर करके रखने का काम करते हैं। इसलिए लाइसोसोम को कोशिका का कचरा निपटारी तंत्र भी कहा जाता है। और कई ऐसी चीज़ें जो कोशिका के अंदर पाई जाती हैं, डैमेज हो जाती हैं, खराब हो जाती हैं, उनका यूज़ नहीं रह पाता है, तो ऐसी चीज़ों को ये क्या करता है, पूरी तरह से खत्म कर देता है, इसलिए इसे सुसाइडल बैग के नाम से भी जानते हैं। जैसे यहाँ लिखा है ना, कोशिका संरचना के टूटते समय कई बार ऐसा होता है कि जो कोशिका है भाई वो डैमेज हो जाती है, तो लाइसोसोम फिर वहाँ फट जाता है, इसलिए इसे एटम बॉम्ब के नाम से भी जानते हैं। और एंजाइम अपने निजी कोशिकाओं को खा जाते हैं, तो ये क्या होते हैं फिर अपने आप को नष्ट कर लेते हैं, इसलिए इन्हें हम आत्मघाती थैली कहते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया की तरफ आते हैं, बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, है ना। नेक्स्ट आते हैं हम माइटोकॉन्ड्रिया की तरफ कि ये माइटोकॉन्ड्रिया यानी कि सूत्रकणिका क्या होता है। तो मैं आपको सिंपल इजी वे में थोड़ा सा इसके बारे में बताती हूँ, हिंदी में ही लिख दें भाई, हिंदी मीडियम है आप लोग। सूत्रकणिका है ना, इंग्लिश में इसे हम माइटोकॉन्ड्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया। चलो, तो हमने देखा सूत्रकणिका के बारे में। सबसे पहला क्वेश्चन तो आपके पेपर में यही पूछा जाता है कि भाई इसकी खोज किसने की थी, कौन से ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने माइटोकॉन्ड्रिया की खोज की थी। तो आप क्या बोलेंगे, हमें पता है, और उनका नाम है कोलिकर। कोलिकर नाम के साइंटिस्ट ऐसे ऐसे थे जिन्होंने माइटोकॉन्ड्रिया की क्या की थी, खोज की थी। ठीक है, फिर एक और साइंटिस्ट थे जिनका नाम था अल्टमैन। क्या नाम था? अल्टमैन। अल्टमैन की अगर मैं बात करूं तो इन्होंने ही नाम दिया था इसे बायोप्लास्ट। क्या नाम दिया था? तो अल्टमैन ने इसे, अल्टमैन ने इसे नाम दिया था बायोप्लास्ट। क्या नाम दिया था? बायोप्लास्ट नाम दिया था। और वहीं अगर मैं आपसे बात करूं, एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था कार्ल बेंडा। क्या नाम था? कार्ल बेंडा। उन्होंने इसे क्या नाम दिया था? तो इन्होंने फिर वहां पर नाम दिया था भाई माइटोकॉन्ड्रिया। क्या नाम दिया था? माइटोकॉन्ड्रिया नाम दिया था। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो यहीं पर माइको माइटोकॉन्ड्रिया जो है वो नाम पड़ा। और साइंटिस्ट कौन थे? कार्ल बेंडा जी थे जिन्होंने ये नाम दिया। तो तीन साइंटिस्ट हमने देख लिए हैं। मेनली ये तीन साइंटिस्ट के नाम जो हैं पूछे जाते हैं। कोलिकर ने खोज कर दी थी, अल्टमैन ने बायोप्लास्ट नाम दिया और बेंडा जी ने माइटोकॉन्ड्रिया ही नाम दे दिया। अब बात आती है सूत्रकणिका को लेकर कि सूत्रकणिका को किस नाम से और जाना जाता है, तो इसे कोशिका का ऊर्जा गृह कहते हैं। क्या बोलते हैं? तो इसे कोशिका का, इसे कोशिका का ऊर्जा गृह कहते हैं। कौन सा ग्रह कहते हैं? तो कोशिका का ऊर्जा गृह इसे हम कहते हैं। चलिए, तो कोशिका का ऊर्जा गृह कहते हैं। पर सुनो, ये जो ऊर्जा होती है ना, ये किस रूप में, किस फॉर्म में स्टोर होती है, यानी कि संचित रहती है, तो ये एटीपी के फॉर्म में स्टोर रहती है, यानी कि संचित रहती है। जहां एटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो इसका फुल फॉर्म होता है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। क्या होता है?
एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट ये होता है, फॉस्फेट ये होता है। Clear? Very important. Adenosine triphosphate ये एटीपी क्या है? तो ध्यान रखना कि भाई ये होती है एनर्जी करेंसी। ये क्या होती है? तो ये एनर्जी करेंसी होती है। तो हमने एक चीज नोटिस करी, हमने क्या नोटिस करा कि माइटोकॉन्ड्रिया को यानी सूत्रकणिका को कोशिका का ऊर्जा गृह कहा जाता है और ये जो ऊर्जा है वो एटीपी के फॉर्म में स्टोर होती है। एटीपी का फुल फॉर्म एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट होता है और ये एटीपी एनर्जी करेंसी होती है, हिंदी में जिसे हम बेटा ऊर्जा मुद्रा कहते हैं, हिंदी में जिसे हम ऊर्जा मुद्रा कहते हैं। क्या मेरा पॉइंट क्लियर हुआ? क्या मेरी बात समझ में आई? चलो चलिए ध्यान से देखते हैं। तो जो मैंने आपको कहानी बताई है, है ना, कुछ यही कहानी आपको यहाँ पर मिलेगी, पर वो मैंने थोड़ा शॉर्ट में बताया। शॉर्ट में मतलब कम शब्दों में मैंने आपको पूरा एक्सप्लेन कर दिया। सुनो, माइटोकॉन्ड्रिया ग्रीक भाषा के दो शब्द अर्थात माइटो जिसे हम धागा या सूत्र कहते हैं, या इसी के साथ कॉन्ड्रिया जिसे हम कणिका कहते हैं, तो ये इन दोनों से मिलकर बना होता है। अर्थात ये कणिका में धागे नुमा संरचना होती है, इसलिए इसे हम सूत्र कणिका भी कहते हैं। कोलिकर की अगर मैं बात करूं तो कोलिकर ने सर्वप्रथम सूत्र कणिका को ही खोजा था। कोलिकर नाम के साइंटिस्ट ने क्या किया था, तो इन्होंने सबसे पहले सूत्र कणिका को खोजा था, डिस्कवर किया था। फ्लेमिंग ने फाइला, फ्लेमिंग फ्लेमिंग की अगर मैं बात करूं तो फ्लेमिंग ने इसे फाइला व ऑल्टमैन की अगर हम बात करें तो इन्होंने इसे बायोप्लास्ट नाम दिया था। क्या नाम दिया था? तो इन्होंने इसे बायोप्लास्ट नाम दिया था। नेक्स्ट आते हैं इसी के साथ बेंडा जी ने इसे क्या नाम दे दिया था? माइटोकॉन्ड्रिया यानी कि सूत्रकणिका। भाई अलग अलग साइंटिस्ट है, याद रखना। माइटोकॉन्ड्रिया कोशिकीय श्वसन के स्थान होते हैं, बिल्कुल सही। और वे कोशिका में उपस्थित कार्बोहाइड्रेट्स एवं जो फैट होता है या मैं कहूँ लिपिड है, इसको कार्बन डाइऑक्साइड और जलवाष्प में ऑक्सीकृत करने के लिए वायु से आणविक ऑक्सीजन उपयोग करते हैं। ऑक्सीजन ऊर्जा निर्मुक्त करता है, जिसका एक अंश एटीपी जिसे हम एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट कहते हैं के निर्माण में प्रयुक्त होता है। क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया ऊर्जा धनी यौगिक का संश्लेषण करता है तो वे कोशिका के बिजली घर भी कहे जाते हैं। एटीपी में संचित ऊर्जा कोशिका द्वारा ही प्रयोग की जाती है। क्लियर? तो ये माइटोकॉन्ड्रिया तुम्हें दिख ही रहा होगा। यहाँ पर भी माइटोकॉन्ड्रिया दिख रहा है, जिसके कई सारे क्या होते हैं, भाग होते हैं, जैसे क्रिस्टी होता है, जैसे बाह्य झिल्ली होती है, जैसे एटीपी सिंथेस होता है, है ना, जैसे मैट्रिक्स होते हैं, राइबोसोम के कण ग्रेन्यूल्स जिसे हम बोलते हैं, और इसका अपना खुद का डीएनए भी पाया जाता है, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी मिलेगा आपको, वो भी मिलेगा आपको, ध्यान से सुनना इसी के बारे में। इसकी बाहरी कला कैसी होती है? सपाट होती है, चपटी होती है, तथा दोनों कलाओं के मध्य एक रिक्त स्थान ब्लैंक ब्लैंक स्पेस पाया जाता है, उसको हम क्या बोलते हैं?
अंतरकलावकाश यानी कि इंटर मेम्ब्रेन स्पेस कहते हैं। इसमें तरल एक लिक्विड भरा होता है, तो माइटोकॉन्ड्रिया के केंद्र में आधार द्रव्य भरा होता है। क्लियर? चल अब आप थोड़ा सा स्ट्रक्चर के बारे में जानिएगा। हालांकि मैंने अभी आपको नाम बताया, लेकिन फिर से देखो, नाम बताया लेकिन फिर से देखो कि इसमें पहली बात तो डबल मेम्ब्रेन होती है। एक होती है इनर मेम्ब्रेन जो कि कहाँ गई, आंतरिक झिल्ली हो जाएगी, और एक होती है आउटर मेम्ब्रेन जिसे हम बाह्य झिल्ली कहते हैं। आंतरिक झिल्ली और क्या होती है, बाह्य झिल्ली होती है। ये वाला भाग क्या है भाई, इसे हम क्रिस्टी कहते हैं। इसी के साथ इसका खुद का क्या पाया जाता है, ये धागे नुमा जो स्ट्रक्चर दिख रहा है वो डीएनए है। इस ये इसमें क्या होते हैं, मैट्रिक्स भी होते हैं, और एक छोटा सा ये वाला हिस्सा आपको स्पेस दिख रहा होगा, स्थान दिख रहा होगा, जिसे हम इंटर मेम्ब्रेन स्पेस कहते हैं। ठीक है, और इनमें क्या पाए जाते हैं, राइबोसोम भी पाए जाते हैं। इनके पास इनके खुद के राइबोसोम भी होते हैं। चलिए समझिएगा, इसकी आंतरिक कला कई वलनों द्वारा उभरों व गर्तों का निर्माण करती है, जिन्हें हम क्या कहते हैं, क्रिस्टी कहते हैं। जिन्हें हम क्या कहते हैं, क्रिस्टी कहते हैं। क्रिस्टी के अंदर के अवकाश को आंतरक्रिस्टी अवकाश कहते हैं। और आधार द्रव्य में कणिकाएं, तंतुक, प्रोटीन, वसा, वृत्ताकार नग्न क्या होता है, डीएनए होता है। और ध्यान रखना कि इसमें डीएनए कैसा होता है, वृत्ताकार होता है, एवं 70S राइबोसोम ये सब पाए जाते हैं। राइबोसोम भी दो प्रकार के होते हैं, दो नहीं बोलेंगे, राइबोसोम में आपने ये दो नाम देखे होंगे, एक 70S होता है और एक 80S होता है। क्लियर? अब इसमें कौन सा पाया जाता है बेटा, तो इसमें पाया जाता है 70S। माइटोकॉन्ड्रिया में यही श्वसन संबंधित अभिक्रियाएं संपन्न होती हैं। क्लियर? ठीक है, अब ध्यान से सुनो, माइटोकॉन्ड्रिया एक अद्भुत अंगक है। क्यों है भाई ये अद्भुत, ऐसा क्या अनोखा काम इसने किया है? क्योंकि इसमें उसका अपना डीएनए होता है और राइबोसोम होता है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये कोशिका का एक ऐसा अंगक है, यानी कि ये एक ऐसा अंग है जिसमें उसका खुद का क्या होता है, डीएनए होता है, जिससे माइटोकॉन्ड्रिया अपना कुछ प्रोटीन स्वयं ही निर्मित करते हैं। अतः इसे अर्ध स्वायत्त कोशिकांग भी कहते हैं, यानी सेमी ऑटोनोमस सेल ऑर्गन भी कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट आते हैं लवक यानी प्लास्टिड्स की तरफ। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, आपकी एनसीईआरटी में दो ही तरीके के दिए हैं, बट एक्चुअल में ये तीन प्रकार के होते हैं, तो हम अच्छे से ही पढ़ते हैं, पूरा डिटेल में चलकर पढ़ते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल लवक या कवक की बात करूं, लवक कवक अलग होते हैं भाई, लवक यानी कि प्लास्टिड्स की अगर मैं बात करूं तो इसकी खोज हैकेल नाम के एक साइंटिस्ट ने की थी। क्या नाम था उनका? तो उनका नाम था हैकेल। लवक अधिकांश पादप कोशिकाओं में पाए जाते हैं और जंतु कोशिकाओं में अनुपस्थित होते हैं। हाँ जी, बिल्कुल सही है। ये प्रमुख रूप से किसमें पाए जाते हैं? प्लांट सेल्स में पाए जाते हैं, हमारे में नहीं पाए जाते। जंतुओं में कैसे होते हैं भाई? एब्सेंट होते हैं। तो हमें एक बात पता चली कि एनिमल्स में ये कैसे होंगे? एब्सेंट, और प्लांट्स में कैसे होंगे? बिल्कुल प्रेजेंट। लेकिन मैम क्यों ये प्लास्टिड्स यानी कि लवक ये हमारे में क्यों नहीं पाए जाते हैं? तो ये हमारे में इसलिए नहीं पाए जाते हैं क्योंकि हमारे बॉडी में जो फूड होता है हम सनलाइट की हेल्प से नहीं बनाते हैं। हम कैसे बनाते हैं? तो हमें जो हम तो जो खाना है उसको खाते हैं और वो हमारे बॉडी में डाइजेस्ट होता है। प्लांट्स में ऐसा नहीं होता है। प्लांट्स अपना फूड खुद बनाते हैं, सनलाइट के हेल्प से बनाते हैं, सूर्य के प्रकाश से बनाते हैं। होता है कि नहीं होता? बिल्कुल ऐसा ही होता है। तो हमने जाना कि जो लवक यानी प्लास्टिड्स होते हैं वो प्लांट्स में, हमारे में नहीं होंगे। माइटोकॉन्ड्रिया की भांति लवकों के भी उनके अपने जीनोम अर्थात जिसे हम डीएनए कहते हैं वो पाए जाते हैं और राइबोसोम भी होते हैं। लो भाई, जिसे माइटोकॉन्ड्रिया का अपना खुद का डीएनए और राइबोसोम था, वैसे ही किसका होता है? वैसे ही ऐसा कौन सा कोशिकांग है और तो आप क्या बोलोगे कि वो है लवक, जो आपको दिखाई दे ही रहा होगा। हालांकि ये जो लवक हैं वो तीन प्रकार के होते हैं, वो भी मैं आपको अभी बताऊंगी। माइटोकॉन्ड्रिया की तरह लवक में भी अपना डीएनए तथा 70S राइबोसोम जो है उपस्थित होते हैं। राइबोसोम में भी कौन सा राइबोसोम होगा? 70S राइबोसोम होता है। अतः ये अर्ध स्वायत्तकारी यानी सेमी ऑटोनोमस ऑर्गन होते हैं, जैसा हमने कहाँ पढ़ा था बेटा? माइटोकॉन्ड्रिया में पढ़ा था। इसी के साथ जो स्वतः जनन करने में भी क्या होते हैं? सक्षम होते हैं। ये स्वतः ही जनन कर लेते हैं, रिप्रोडक्शन करते हैं। ठीक है, चलिए ध्यान से सुनिएगा। अगर आपसे कोई बोले कि लवक कितने प्रकार के होते हैं तो बता देना कि ये जो प्लास्टिड्स होते हैं, लवक होते हैं भाई, वो तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं? तो एक होता है क्लोरोप्लास्ट, एक होता है क्रोमोप्लास्ट और एक होता है ल्यूकोप्लास्ट, यानी कि अवर्णी लवक, वर्णी लवक और ये कैसे होते हैं? हरित लवक होते हैं। तो तीन कौन कौन से हैं? तो हम क्या बोलेंगे, तीन कौन कौन से होंगे? तो एक होगा भाई वर्णी लवक। कौन सा लवक? वर्णी लवक। एक होगा अवर्णी लवक। कौन सा लवक? अवर्णी लवक। और सबसे लास्ट में फिर हम एक क्या पढ़ेंगे? हरित लवक को पढ़ेंगे। तो ये तीन प्रकार के होते हैं, जिनमें से एक प्लांट के लिए अति वाला सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हरित लवक होता है। चलिए फटाफट से आगे बढ़ते हैं। अब हम रंग के आधार पर लवक निम्नलिखित तीन प्रकार के होते हैं और भाई वो तीन प्रकार कौन से हैं? सबसे पहले है क्लोरोप्लास्ट यानी कि हरित लवक। भाई ये कुछ ऐसा दिखाई देता है जिसके इतने सारे ये क्या होते हैं, भाग होते हैं। स्ट्रोमा होता है, इसी के साथ साथ ग्रेनम होता है और ये इतने सारे भाग होते हैं। डबल मेम्ब्रेन होती है, इनर अलग आउटर अलग, दोहरी झिल्ली होती है, बाह्य अलग आंतरिक अलग और बीच में स्थान भी होता है। तो ये सब हम किस में देख रहे हैं, हरित लवक में देख रहे हैं। अब होता यह है कि ये हरे रंग का लवक होता है, भाई नाम ही उसका हरित लवक है तो हरा रंग तो होगा ही होगा ना। तो हरित लवक हरे रंग का लवक है। यह पादपों के हरे रंग का कारण होता है। प्लांट में जो ग्रीन कलर होता है उसका कारण ही ये होता है। इसी लवक के कारण हरे पादप यानी ग्रीन प्लांट्स स्वपोषी उत्पादक होते हैं व धरती पर उनका जीवन संभव हो पाता है। उदाहरण के लिए हरे पादप एवं हरी शैवाल इसमें आती हैं। हरे पादप यानी ग्रीन प्लांट्स और हरित शैवाल लिखा है यहाँ पर, तो एल्गीज भी इसमें आते हैं। इसका कार्य क्या होता है? तो हाँ जी बिल्कुल सही कि ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में भाग लेते हैं। ये सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया द्वारा भोजन, भोजन में भी कार्बनिक पदार्थ व ऑक्सीजन बनाने में सहायक होते हैं। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया एक ऐसी क्रिया होती है जहां पर सनलाइट की हेल्प से, सूर्य के प्रकाश से प्लांट अपना फूड यानी कि भोजन, अपना खाना बनाते हैं। पौधे के किस हिस्से में बनाते हैं? तो वो बनाते हैं लीव्स यानी कि पत्तियों में। किस में बनाते हैं? लीव्स यानी कि पत्तियों में बनाते हैं। किसमें? पत्ती में बनाते हैं। क्लियर? चलिए तो और समझते हैं, है ना। तो हमने अभी किसके बारे में जाना? हरित लवक के बारे में जाना है। सुनो, प्रत्येक हरित लवक माइटोकॉन्ड्रिया की तरह चारों ओर से दोहरी एकक झिल्ली द्वारा घिरा होता है। दो स्पष्ट भाग दर्शा, दर्शित करता है और वो कौन-कौन से होते हैं? तो एक तो होता है ग्रेना, है ना, और एक होता है स्ट्रोमा। अब ग्रेना स्ट्रोमा क्या होते हैं? तो ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो। जो झिल्ली से घिरे हुए, किससे घिरे हुए? जो झिल्ली से घिरे हुए पर्णहरित यानी क्लोरोफिल के अणुओं द्वारा चपटे चक्रिक थैलियों के क्रमबद्ध ढेर होते हैं, उसी को वे पर्णहरित की प्रमुख कार्य, प्रकार्यक इकाई कहलाती हैं। सो ग्रेना की अगर हम बात करें, इसमें आपको ये दिख नहीं रहा है, लेकिन यहाँ पर हमें ये दिख रहा था कि ये जो इतने सारे ये होते हैं, ये सारे ही क्या कहलाते हैं? ग्रेनम कहलाते हैं। ठीक है, ग्रेनम या ग्रेना जिसे हम कहते हैं। स्ट्रोमा क्या होते हैं? तो जो समांगी मैट्रिक्स जिसमें ग्रेना अंतःस्थापित होते हैं यानी कि एम्बेडेड होते हैं। स्ट्रोमा में विविध प्रकार के प्रकाश संश्लेषक एंजाइम, स्टार्च, कण हो गए, डीएनए हो गए, राइबोसोम, ये सब पाए जाते हैं। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? चलो, तो हमने दोनों के बारे में जाना।
अब आते हैं अवर्णी लवक। हमने देखा हरित लवक कैसे होते हैं, तो पहली बात तो कि ये पाए जाते हैं लीव्स यानी पत्तियों में, हरे पौधों में, हरित शैवाल में। इसी के साथ साथ ये ग्रीन कलर के होते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया, क्रिया में सहायक होते हैं। अब आते हैं अवर्णी लवक, जिसे हम ल्यूकोप्लास्ट कहते हैं। ये कलरलेस होते हैं, रंगहीन होते हैं और इनका काम क्या होता है तो हाइब्रो कार्बोहाइड्रेट्स जिसमें भी स्टार्च हो गया, वसा यानी फैट्स हो गए तथा प्रोटीन के रूप में भोजन को स्टोर करके रखने का काम करते हैं। और वहीं वर्णी लवक, देखो अवर्णी तो कलरलेस हो गए हैं, ये रंगहीन हो गए हैं, लेकिन वर्णी लवक कैसे होते हैं, ये रंगीन होते हैं, है ना, लेकिन हरे रंग को छोड़कर, हरे रंग को छोड़कर, ग्रीन कलर को छोड़कर। अब इनका काम क्या होता है, परागण पॉलिनेशन हेतु कीट पतंगों को आकर्षित करने के लिए ये फूलों को विविध प्रकार के रंग प्रदान करने का काम करते हैं। तो आप अपने दिमाग में बैठा लो, हरित लवक ग्रीन कलर, अवर्णी लवक कलरलेस हो गए। और ये कैसे होते हैं वर्णी लवक, तो ये कलर वाले होते हैं। अवर्णी लवक पौधे के उन भागों में पाए जाते हैं जहां सनलाइट या सूर्य का प्रकाश नहीं पहुंच पाता है। ओके, चलिए आते हैं नेक्स्ट रसधानियां या रिक्तिका की तरफ, जिसे हम वैक्यूल्स बोलते हैं। सबसे पहली बात कि वैक्यूल्स दोनों में होते हैं, प्लांट में भी होते हैं, एनिमल्स में भी होते हैं। दोनों में अंतर क्या होता है तो बेटा प्लांट्स में ये होते हैं बड़े, एक बड़े आकार का वैक्यूल होता है, वहीं हमारे में वैक्यूल्स छोटे छोटे बहुत सारे पाए जाते हैं। तो रसधानियां ठोस अथवा तरल पदार्थों के संग्राहक थैलियां होती हैं। जंतु कोशिका में रसधानियां बहुत बड़ी होती, बहुत छोटी होती हैं तथा पादप कोशिका में बहुत बड़ी होती हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही। और ये छोटी कैसी कहाँ कहाँ पर होती हैं, हमारे में, और बड़ी कहाँ पर होती हैं, पादप कोशिका प्लांट सेल में होती हैं। इसी के साथ पादपों में ही पाई जाने वाली ये संरचना एकल कला से बनी हुई होती है, जिसे हम बेटा क्या बोलते हैं, टोनोप्लास्ट। व इसमें भरे द्रव्य को हम सेल सेप यानी कि कोशिका रस के नाम से जानते हैं। ये विभिन्न खाद्य पदार्थों एवं जल का संग्रहण करती है, अतः इसे कोशिका का प्राकृतिक भंडार गृह के नाम से भी जा, जाना जाता है, क्योंकि ये स्टोरेज में हेल्प करती है, इसलिए इसे हम नेचुरल स्टोर हाउस भी कहते हैं। क्या बोलते हैं, नेचुरल स्टोर हाउस भी हम इसे कहते हैं। चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए भाई, तो स्क्रीनशॉट तो ले लिया होगा, फटाफट से अब हम आगे बढ़ते हैं। ये दिख रहा होगा आपको वैक्यूल। मैंने पहले ही कहा था कि प्लांट में बीच में एक बड़ा सा होता है, और वहीं अगर हम हमारे कोशिका की बात करेंगे तो इसमें कैसे होते हैं, ये छोटे छोटे से होते हैं, है ना। जानबूझ के इस इमेज का यूज़ किया है ताकि आपको समझ में आ जाए। रिक्तिका के काम क्या होते हैं तो ध्यान से सुनो। कोशिका की स्फीति को ये बनाए रखता है, वसा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, जल आदि को संग्रहित करके रखता है, यानी उसको स्टोर करके रखता है। संग्रहण मतलब क्या होता है भाई, तो संग्रहण मतलब होता है उसको स्टोर करके रखना।
क्लियर? तो वर्ण को पिग, जो पिगमेंट्स होते हैं उनको भी स्टोर करके रखता है। संकुचन द्वारा परासरण, उत्सर्जन आदि को नियंत्रित करता है। परासरण मतलब ऑस्मोसिस के प्रोसेस जो हमने स्टार्टिंग में पढ़ी थी, है ना, जब मैंने आपको प्लाज्मा झिल्ली पढ़ाई थी तो बताया था। तो संकुचन यानी कॉन्ट्रैक्शन द्वारा जो ऑस्मोसिस होता है, उत्सर्जन आदि को ये नियंत्रित करता है। अपशिष्ट व अनावश्यक पदार्थों को भी संग्रहित करके रखने का ये काम करता है। और इसके बाहर जो परत होती है वो टोनोप्लास्ट कहलाती है और इसके अंदर जो द्रव्य भरा होता है उसे हम सेल सेप कहते हैं। क्लियर? चलिए नेक्स्ट आते हैं तारक काय, जिसे हम सेंट्रोसोम्स कहते हैं। सबसे पहले तो ये केवल जंतु कोशिकाओं में ही पाए जाते हैं, है ना। देखो एक चीज़ और कि हमारा जो ये वन शॉट रिवीजन है हमें बहुत बड़ा नहीं बनाना है, तो मैं जितना डिटेल में जाकर पढ़ा सकती थी और जितना जल्दी चीज़ ज़्यादा चीज़ों को कवर कर सकती थी मैंने सब किया। आपने कई सारी जगह देखा होगा वन शॉट एक घंटे में ओवर हो जाता है, दो घंटे में ओवर हो जाता है। बेटा मुझे नहीं पता वो कैसे होता है, लेकिन आप कंटेंट बहुत अच्छे से समझ रहे होंगे कि हमने जितना भी पढ़ा है कितना डेप्थ में, कितना डिटेल में जाकर हमने चीज़ों को डिस्कस किया है। समझ रहे हो ना? वो जानबूझ के किया है चीज़ों को डिटेल में डिस्कस करना, क्योंकि मुझे कुछ छोड़ना नहीं था। तो ये किसी भी झिल्ली द्वारा परिबद्ध नहीं होता है, परंतु दो कणिका समान तारक केंद्रों की ये बनी होती है। तारक केंद्र खोखली है ना, खोखली तथा बेलनाकार संरचनाएं होती हैं। भाई ये कैसी होती हैं? खोखली होती हैं और बेलनाकार संरचनाएं होती हैं जो सूक्ष्म नलिकाओं की, छोटी छोटी नलिकाओं की बनी हुई होती हैं। देखो ये बेलनाकार तो है, है ना, और अंदर से कैसा है भाई, खोखला भी होता है। पादप कोशिकाओं में ध्रुवीय टोपियों तारक केंद्र को केंद्रों का कार्य करती हैं। ध्यान से सुनिएगा। अब इसके फंक्शंस क्या होते हैं? तारक काय जंतु कोशिकाओं में कोशिका विभाजन के दौरान तारक काय जंतु कोशिकाओं के ध्रुवों की ओर चले जाते हैं और स्पिंडल के निर्माण में ये भाग लेते हैं। पादप कोशिकाओं में स्पिंडल निर्माण के लिए ध्रुवीय टोपियां कोशिका विभाजन में भाग लेती हैं। हमने क्या देखा कि ये पाए तो जंतु जंतु कोशिकाओं में जाते हैं, लेकिन जंतु कोशिकाओं में ये स्पिंडल निर्माण में भाग ले रहे हैं, लेकिन प्लांट में क्या होता होगा, तो पादप कोशिकाओं में स्पिंडल निर्माण के लिए जो ध्रुवीय टोपियां हैं वो कोशिका विभाजन में भाग लेती हैं। क्लियर? तो प्रत्येक कोशिका इस प्रकार विशिष्ट रीति से उसकी कला और कोशिकांगकों के संगठन के कारण अपनी विशेष संरचना प्राप्त कर लेती है और फिर कार्य करती है। क्लियर? चलिए और सुनिएगा। फलतः इसी के बारे में बात करें, फलतः प्रत्येक प्रकार की कोशिका मूलभूत प्रकार्यों जैसे श्वसन, पोषण प्राप्त करने, बेकार पदार्थों का निपटारा करना, नए प्रोटीनों को बनाना इत्यादि को करने के लिए कई सारी कोशिकाओं की सहायता करती है। कोशिका जीवित जीवों यानी कि सजीवों की मूल संरचनात्मक इकाई है। ये जीवन की मूलभूत या आधारी प्रकार इकाई भी होती है।
यह निष्कर्ष कोशिका सिद्धांत का प्रमुख बिंदु भी बनाता है। मतलब ये कुछ ऐसे पॉइंट्स थे जो मतलब इतने इजी थे कि हमने इतना पढ़ लिया है कि आपको एक एक बार में समझ में आ जाए। चलिए अब सबसे लास्ट वाले हम हमारे टॉपिक की तरफ चलते हैं और ये है बिल्कुल लास्ट वाला सेक्शन जिसे हम क्या बोलते हैं, कोशिका विभाजन, cell division कहते हैं। cell division होना हमारे लिए अति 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 आवश्यक होता है, लेकिन ये भी कई प्रकार से होता है। सबसे पहले तो आप इधर ध्यान से देखिएगा कि ये जो कोशिका विभाजन हो रहा है, पहले तो ये समझ लो कि मान लो कि अगर एक कोशिका है, उसके अंदर क्या है भाई, केंद्रक है ना, और केंद्रक के अंदर क्या पाई जाती है, केंद्रिका। लेकिन अभी हम किसकी बात कर रहे हैं, केवल केंद्रक की। तो अगर आप ध्यान से देखो, अगर ये विभाजित होकर दो भागों में बटेगी ना भाई, तो हमेशा ध्यान रखना कि ये कुछ ऐसे अलग होती है कि हूबहू अपनी ही जैसे अलग होती है। जैसे सुनो, इसने केंद्रक को भी अलग किया, इसने केंद्र कोशिका द्रव्य को भी अलग किया और फिर जाके उसने एक अपना स्ट्रक्चर निकाला है। निकाला है कि नहीं निकाला है? देखो ये इसने हूबहू वही आकार दिख रहा है। हमने देखा कि इसने सबसे पहले केंद्रक निकाला, फिर उसी के साथ इसने कोशिका द्रव्य निकाला और फिर ये पूरी तरह से उससे अलग हो गई, कोशिका विभाजन हो गया। तो यस, ऐसे ही होता है कोशिका विभाजन, ये कुछ इस तरीके से अलग होते हैं। ठीक है, चलो तो जीवों में पुरानी मृत व क्षतिग्रस्त कोशिकाओं का प्रतिस्थापन होकर वृद्धि के लिए नई कोशिकाओं का निर्माण होता है और लैंगिक प्रजनन हेतु युग्मक का भी निर्माण होता है। युग्मक की अगर मैं बात करूं तो युग्मक बनते हैं नर और मादा से मिलकर। नर में पुरुषों की अगर मैं बात करूं तो उसमें शुक्राणु का, स्पर्म का होना इंपॉर्टेंट होता है, वहीं महिलाओं में अंडाणु यानी ओवम का होना इंपॉर्टेंट होता है। पूर्ववर्ती कोशिकाओं से नई कोशिका बनने की प्रक्रिया ही कोशिका विभाजन कहलाती है और ये विभाजन दो प्रकार का होता है। तो जिनमें से हम पढ़ने जा रहे हैं समसूत्री विभाजन, और वो दो कौन-कौन से होते हैं तो मैं यहाँ लिखकर बता देती हूँ बेटा। एक होता है समसूत्री विभाजन, कौन सा विभाजन? समसूत्री विभाजन, और एक होता है भाई अर्धसूत्री विभाजन। कौन सा विभाजन? अर्धसूत्री विभाजन। तो हमने जाना कि एक होगा समसूत्री विभाजन और एक होगा अर्धसूत्री विभाजन। समसूत्री कोशिका विभाजन क्या होता है? तो ये जीवों में वृद्धि व ऊतकों की मरम्मत में सहायता करते हैं या सहायक होते हैं। इस विभाजन प्रक्रिया में प्रत्येक कोशिका यानी कि जो मातृ कोशिका होती है भाई वो विभाजित हो जाती है और वो विभाजित होकर दो समरूप संतति कोशिकाओं, अपने ही समरूप संतति कोशिकाओं का निर्माण करती है। संतति कोशिकाओं में कोशिका के समान ही गुणसूत्रों की संख्या होती है। तो हमने देखा कि बिल्कुल ये समरूप ही कोशिका का यहाँ निर्माण हुआ है, कुछ इस तरीके से निर्माण हुआ है।
और हमने देखा कि कोशिका के समान ही इसमें गुणसूत्रों की भी संख्या है, है ना। चलिए ध्यान से देखिएगा, आपके एनसीईआरटी में ये कुछ इस प्रकार से दिया था कि यहाँ पर ये मातृ कोशिका है जिनके अंदर है गुणसूत्र जो डिवाइड होकर संतति कोशिकाओं में कुछ इस तरीके से बन गए। जितने गुणसूत्र इसमें थे उतने ही गुणसूत्र संतति कोशिकाओं में भी पाए जाएंगे। क्लियर? चलिए, अर्धसूत्री कोशिका विभाजन क्या होता है? तो अर्धसूत्री कोशिका विभाजन की प्रक्रिया, एक चीज और, समसूत्री कोशिका विभाजन जो होगा ना वो हमारे शरीर की वृद्धि के लिए होगा, मतलब उन भागों में होगा जिनके कारण हमारे शरीर की क्या हो सके, वृद्धि हो सके। क्लियर? और अर्धसूत्री कोशिका विभाजन की जो प्रक्रिया है वो जीवों की जनन कोशिकाओं में अथवा ऊतकों की विशेष कोशिकाएं विभाजित होकर ये गैमेट्स का यानी युग्मक का निर्माण करती हैं। निषेचन के पश्चात ये संतति का निर्माण भी करते हैं। इस प्रक्रिया के विभाजन में कोशिका विभाजित होकर दो की जगह चार नई संतति कोशिकाओं का निर्माण करती है, कुछ इस प्रकार से। यहाँ पर ये क्या है भाई, मातृ कोशिका है। यहाँ पर क्या है, ये मातृ कोशिका है जो इस प्रकार से अर्धसूत्री विभाजन एक हुआ और फिर ये इस तरह से विभाजित हुई तो यहाँ अर्धसूत्री विभाजन दो हुआ और इस प्रकार से यहाँ संतति कोशिकाएं बनती हैं। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखेंगे, अर्धसूत्रण की प्रक्रिया दो अवस्थाओं में होती है। हाँ जी, ये कितनी अवस्था में होती है? तो ये दो अवस्था में होती है, जैसे अर्धसूत्रण वन और अर्धसूत्रण टू। अर्धसूत्रण वन और टू में अंतर क्या होता है? तो अर्धसूत्रण वन में जनन कोशिका दो संतति कोशिकाओं में विभाजित हो जाती है, जिसमें मातृ कोशिका की तुलना में गुणसूत्रों की संख्या आधी रह जाती है। और अर्धसूत्रण टू में क्या होता है? तो समसूत्री विभाजन के समान ही इसमें भी विभाजन होता है। समसूत्री के विभाजन की तरह भी अर्धसूत्रण दो की ये प्रक्रिया होती है। तो ध्यान से देखिएगा, है ना, कुछ इस प्रकार से ये विभाजन आपको यहाँ शो हो रहा होगा, दिख रहा होगा, है ना। तो कुछ ये ऐसे आगे बढ़ती हैं, इंटरफेस होगा और इंटरफेस में ये मियोसिस वन दिख रहा है आपको, और फिर ये आपको क्या दिखाई दे रहा है, मियोसिस सेकंड दिखाई दे रहा है। अर्धसूत्री वन और अर्धसूत्री टू में ऐसा होता है। ठीक है, चलो, सो आई थिंक आप लोगों को कहानी अच्छे से क्लियर हो गई होगी, है ना, और पूरी बात अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब बात ध्यान से सुनिएगा, कोशिका विभाजन क्लास नाइन्थ के हिसाब से उतना नहीं है जितना होना चाहिए, तो जितना था उससे ज़्यादा ही हमने पढ़ा है। आपके एनसीईआरटी में बहुत थोड़ा-थोड़ा सा ही इसके बारे में लिखा है, क्योंकि कोशिका विभाजन तीन प्रकार से होता है और उनके अंदर भी बहुत सारी अवस्थाएं, स्टेजेस होती हैं, बट जितना था हमने उससे एडवांस लेवल में जाकर ही पढ़ा। सो बात कुछ ऐसी है कि मैं आशा करती हूँ कि ये जितना भी मैंने आपको वन शॉट रिवीजन में ये चैप्टर पढ़ाया है जीवन की मौलिक इकाई, वो अच्छे से समझ में आ गया होगा, अच्छे से क्लियर हो गया होगा।
जाने के पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहती हूँ कि आप सभी जैसे ये वन शॉट रिवीजन देख रहे हैं, वैसे ही और भी कई सारे चैप्टर्स के वन शॉट रिवीजन अपलोड हो चुके हैं और कई सारे आने भी वाले हैं। तो आप हमारी क्लासेस कहाँ कहाँ देख सकते हैं, आप हमसे वाईटी पर तो बेटा जुड़ ही सकते हो, इसी के साथ साथ एप्लीकेशन पर भी जुड़ सकते हो और वेबसाइट के थ्रू भी आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं, जुड़ सकते हैं। आपको Magnet Brains Hindi medium channel पर किसी भी क्लास को देखने के लिए एक भी रुपये का पेमेंट करने की आवश्यकता नहीं है, ना ही कोई पैकेज परचेस करने की आवश्यकता है, क्योंकि हम आप सभी के लिए बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट सारी चीज़ें प्रोवाइड करा रहे हैं। सेशन आपको बहुत अच्छा लगा हो तो अभी तक अगर आपने लाइक नहीं किया है तो भाई जल्दी से लाइक कर देना, शेयर नहीं किया है तो शेयर कर देना, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इसी के साथ साथ भाई कुछ अदर प्लेटफॉर्म्स भी हैं जहां पर आप हमसे जुड़ सकते हैं, Magnet Brains से जुड़ सकते हैं, जैसे Facebook, Instagram, Twitter, Telegram. Clear? चलिए इसी के साथ मैं आपको बता दूं, ई नोट्स और ई बुक की अगर मैं बात करूं तो आप लोग उसके लिए भी काफ़ी ज़्यादा मैसेजेस करते हैं कि मैम कहाँ मिलेंगे हमें ई नोट्स या ई बुक। तो बेटा उसकी जो लिंक है ना वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, वहाँ पर जाकर आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। अब बात आती है कि मैम आपने जो ये इतना कुछ पढ़ाया है इसकी पीडीएफ कहाँ मिलेगी। तो बेटा ध्यान से सुनना, इसकी जो पीडीएफ है वो आपको अलग से नहीं मिलेगी, आपको ये पूरा सेशन अटेंड करना होगा। आप स्क्रीनशॉट्स लेकर पीडीएफ जो है वहाँ पर खुद से बना सकते हैं, या इसी के साथ साथ आप प्रॉपर अपने खुद के नोट्स भी बना सकते हैं। सो सेशन कैसा लगा है, क्योंकि इतने देर तक पढ़ाना और हर एक चीज़ को क्लियर करना, तो जहाँ तक मुझे लगता है आपको पूरी ही बात बहुत ही अच्छे से समझ में आ गई होगी, है ना। तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि सेशन आपको कैसे लगा, सारे डाउट्स आपके क्लियर हो गए हैं, और आपके उन दोस्तों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना जो एक्चुअल में फ्री में पढ़ना चाहते हैं। फाइनेंशियल बैकग्राउंड इतना अच्छा नहीं है कि वो खुद से जो है वो मतलब थोड़ा भी पेमेंट कर पाएँ कहीं पर, तो हम आपसे एक भी रुपये नहीं ले रहे हैं, बस हम आपसे ये कह रहे हैं कि हम फ्री में पढ़ा रहे हैं, आप फ्री में पढ़ो, है ना। तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। Thank you class.